इसी मुद्दे पर शाजिया निसार का नमस्कार आप देख़ें रिपाब्लिक भारत और मैं हूँ आपके साथ शाजिया निसार ग्यान वापी मस्जिद के मामले पर कल भी सुनवाई हुई आज भी सुनवाई हो रही है काल तो जच ने ये तक कह दिया था कि अगर जरूरत पड़ेगी तो मैं भी जाओंगा मौईना करने के लिए इस बड़ी ख़बर पर हमारी नजर बनी रहेगी सीधैरों करूंगी मैं मेरी सायोगी शिखा शर्मा का नमस्कार मैं हूँ आपके साथ शिखा शर्मा और लगातार लगातार बड़ी ख़बर पर नजर अबरी बड़ी हुई है ग्यार बापी मस्जिद पर सुनवाई अभी चल रही है अनुपमा मारे साथ जूड़ी हो रही है पर सब्सक्राइब आपको तस्वीर दिखाते हैं जहां पर सुनवाई चल रही है इंतजार इस बात कर जा रहे है कि आखिर कब जो है खताम हो कब जो है फैसला सुनाया जाए क्योंकि यह फैसला जो है आज का बहुत महत्पूर्ण है दो फैसले जो है आज होने है सबसे पहला फैसला यह कि कमिश्वरेट को बदला जाएगा या नहीं बदला जाएगा दूसरा फैसला यह कि सर्वे को लेकर जो है क्या तारीक दी जाएगी क्या सर्वे को लेकर आज कोई नहीं तारीक दी जा सकती है यह सबसे बड़ी खबर इस वत क्या आपको बता रहे ह कि आखिर कोट की तरफ से क्या कुछ फैसला किया गया लेकर जब सुनवाई चल रही है अंदर तीकी बहस जो एंदर चल रही है एक तरफ मुस्लिम पक्ष जो है लगातार ये बात कह रहा है कि देखिया हम बैरिगेटिंग के अंदर नहीं जाने देंगे क्योंकि कोट के फैसल क्या साक्षा मौझूद है तो इस तरीके के विए अतिकी नोगजोग जो है वो अंदर चल रही है अलकि इंतुजार इस बात का किया ज़्यारा कि कब जो है ये सुनवाई खतम हो पर जो है ये सुनवाई खतम होगी और उसके बाद को फैसला सुनाया जाएका और सबसे बड कुछ पाइशन को बदल लिया जाता है ऐसे में छे तारिक को जो सर्वेय ऊथा क्या मानने ठाओ उसकी मानी जाएगी या नहीं मानी जाएगी कूट जरूर पाँऑच गंट का सर्वेय को था सूर्यास्त के बाद सर्वेय नहीं हुई थी और देखे मैं तस्वीर आपको लगातार दिखा रहें एक बार फिर से मैं आपको तस्वीर दिखा रहें मुझे लगता कि शायद आप कुछी देर बाद जो है सुनवाई खतम हो जाएगी क्योंकि काफी देर से जो है बिल्कुल अनुपमा काफी देर से सुनवाई इंतजार है कि कुछी देर में ये सुनवाई खतम हो और कम से कम ये तारीक का सामने उम्मीद आए कि कब हो सकता है आगे का सरवे जो सरवे हुआ है जैसा कि आप खुद बता रहें है सिर्फ 5 गंटे का सरवे हुआ है 3 गंटे की विडियो रिकॉर्डिंग हुई है लेकिन इ आपको याद होगा कि कल भी अमने रिपब्लिक मीडिया नेटवर्क पिष्ट तीन दिरू से लगातार सबूत दिखा रहा है, अलग अलग सबूत चाहे काशी विश्वनात मंदिर के महंत की बात की जाए, सोशल अक्टिविस्ट की बात की जाए, या उन तमाम लोगों की बात की जाए, जहाँ पर नीचे जो है, ग्राउन पर जो है, मंदिर का स्ट्रक्चर साफ तोर पर नजर आ रहे, लेकिन गुंबद उपर जो है, मस्जिद के है, इतना ही नहीं कलाकृतियों की बात करें, जो दिवारों पर कलाकृतिया नजर आ रही है, चाहे उसमें कमल के फूल की बात की जाए, चाहे जिस तरीके से पिलर्स पर सूरज बना हुआ था, उनकी बात की जाए, इतना इनी सूरज चांद, सेशनाक उन सब की तस्वीर है, जिस तरीके से हम लगातार दिखा रहे हैं, और जो डॉक्यमेंट्स की बात लगातार की जो आ रहे है, रेपबलिक मी बेशक अनुपमा वो तस्वीरे हम अपने दर्शुकर को दो दिन से लगातार दिखा रहे हैं और इस बीच इस बीच कल का दिन भी महतोपूर था आज का दिन महतोपूर क्योंकि दोनों ही दिन कोर्ट में सुनवाई इस बीच जज की और से जो टिपड़ी की गई वो भी काफ इस वक्त की बड़ी ख़बर आपको बता रहे हैं कि सुनवाई जो है खता मुझे के शिवम गौड जो हमें नजर आ रहे हैं उनसे हम ज़रूर बाच्वीत करेंगे अब कल तारीक इनके हर अवरोध का जवाब कल आ जाएगा सर्वे के लिए डेटा सकती है और और के लिए रखा गया आर्गुमेंट कंक्लूड हो गया दोनों साइट की मंदिक कल बारा बज़े आएगा कल बारा बज़े के लिए रखा गया है शुरक्षे जी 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 कंफर्म है अर्गुमेंट्स क्या हुए अंदर बेटर की बाते की गई हैं मुस्लिम परक्ष के दुआरा जिनको हमने अच्छे सा अंसर कर दिया है करीब दो गंटे आज और दो गंटे कल की आर्गुमेंट कर नियनने कल आ जाएगा उसमें आपको इस पस्ष्ट हो जाएगा कि अडोगे कंफरेट इक र किदा मात इज्टा मिया आएगा समय से पूरी की जाएगा कि गूरस के लिया जिए की सिस तारिक को कब ओगा पर बारा बज़े के लिए सारी अर्गुमेंट्स कल कंक्लूड होंगी बिल्कुल तो देखे इस वक्ति सबसे बड़ी ख़बर आपको बता रहे जहांपर फैसला जो है वो सुरक्षित रखा जा चुका है कल बारा बज़े जो है फैसला सुनाए जाएगा ये बड़ी खबर इस वक्त के अपने दर्शकों को बता दे जहांपर देखे वकील शिवाम गौर्जुराके सिंग के वकील है उन्होंने साफ तौर पर इस बात को बताया कि देखे कल जो है फैसला सुनाए जाएगा बारा लगातार सुनवाई चलिए तीन दिन लगातार सुनवाई चलने के बात जो है अब ये फैसला लिया गया गया इसे बड़ी जानकारी कि तरफ तरफ से शाफतार पर आदेश दिया गया है कि कल 12 बजे वह फैसला सुनाया जाएगा हलए कि कोट में आज क्या कुछ हुआ है तो देखें बड़ी खबर आपको बता दें कि फैसला सुनक्षित रख लिया गया है अब फैसले में क्या होगा यह देखना होगा गर के अड्वोकेट कमिशनर को पूरा करें और तैकाना खुलवाएं तो देखें साफ तोर पर आप शिवम बौर को सुन रहे तो उन्होंने साफ तोर पर कहा कि हम तो यहीं चाहते हैं कि जो कमिशनर अभी मौजूद है वही कमिशनर जो है कंटीन्यू करें क्योंकि हमें जो है किसी भी तरीके के उनसे कोई दिक्कत नहीं है वो जो है निस्पक्ष जाज परताल कर रहें लेकिन मा मस्जुद समीति जिस तरीके से कच चाती है इतना ही नहीं जो बात कल जज की तरह से कई गई थी वही बात आज एक बार फिर से जज की तरह से कई अब कल बारा बजे इस बात को लेकर फैसला सुनाया जाएगा कि कमिश्मरेट बदले जाएंगे या नहीं बदले जाएंगे और आखिर आगे जो है सर्वे की तारीक क्या होगे तीन दिन आप ये समझे के तीन दिन यानि कि बहुतर घंटे में उसमें लगातार हमने देखा कि रोज जो है तीन तीन घंटे बहस करीबा नो घंटे की बहस के बाद आखिरकार ये बाते जो है दोनों पक्षो की तरफ से पूरी हो पाई हैं और आखिरकार अब कल 12 बजे फैसला सुनाया जाएगा इंतजार कल के दो पैर के 12 बजे होगा क्योंकि देखें कल भी ये कहा तरह से लगतार इस बात की बाची की जो आ रही थी कि आखिर किस तरीके से आज सुलवाई हुई कल का दिन मादपूर इस लिए है क्योंकि कि कल किसी भी समय फैस्दा आ सकता है सुरक्षत रख लिया गया तो देखे हमारे साथ वकील भी जोड़ चुके सर बता है क्या पूट में क्या कुछ हुआ है आज दोनों पक्षों को माननी नियाधीस महोदे ने सुना इस बिशेप हमने अपनी बात को जोड़दार ढंक से रखा और जो नियाधीस महोदे कल 12 बजे फैसले को सरक्षित करते ह बार बजे कल निरड़े देंगे और विपक्षी के दोरा ये बार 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 वाधा उत्पन की जा रही थी कि आप ये जो एड़ोकेट कमिशन की कारवाई है बीवित्तरह के दलील आर्ग्यू करके उसको रोकने की बात की जा रही थी हमने वो तैंक कर दिया है कि नहीं ये घुमाया फिर अजा रहा है इसमे को औरुद की आ जा रहा है को एड़ोकेट कमिशन की कारवाई हो मानी नैलय का आदे सो उसको अरुद कर ना नितांत ये सरारत पूर्ण कत्या है और एड़ोकेट के कमिशन की कारवाई सुचार रूप से संचाली था यह सबसे बड़ा सवाल था पिछली बार भी हमने देखा तो सर्वे टीम जब कही थी बारिगेटिंग क्रॉस नहीं कर पाई थी इससे संपूर्ण कारवाई संपूर्ण हो सके जग जो है वो खुच जाय सर्वे की टीम ने संदे हमने माननी नैदीज महोदे से कहे हैं कि आप अपनी गर्मा में उपस्तिती से इस कारिये का संपाधन कराएं और गजज ने इस पर क्या जवाब दिया साथ यह उनके वीवे का ने बिवादों में से है करोडों हिंदूओं की आस्था का विशय है और ऐसे विशय पर इतने संबेदन सील विशय पर राम जन भूमी का इतना वड़ा मुद्दा था आपको मालूम होगा वो उस मुद्दे के बेनात्मत यहार काशी मत्रौा हिद्ध्या का विशय समानंतर हिंदूओं के लिए है आस्था का विशय है यह सांस्कृतिक न्याय की लड़ाई है उस तंदर में इसको हलके में नहीं लिया जा सकता इसलिए माननी न्याय न्याय भी कदम उठा रहा है हम भी अपने एक एक विशयों को धारदार डंग से मानी न्याय के समक्ष रख रहे ह एक और सवाल मेरा आकरी सवाल यह क्योंकि कोट क्या जब भी बैरिगेटिंग क्रॉस करने की बात की जा रहे थी जैसे कि आप लोग जानकारी दे रहे थे कि मस्यद समीती विरोध करे थी वो कह रहे थे कोट के फैसले में ऐसा कुछ नहीं लिखा है तो क्या कोट इस बार ज दिरिश्य देवी देवताओं का भी हमने उलेक किया उस संदर में अस्पश्ट आदेस की अपिक्षा कर रहे हैं अपने दिवारों पर कलाकृतिया देखी चाहे कमल के फूल की बात करें स्वास्ते के क्या उसका जिकर आप लोगों ने कोट ने संदे हो वो सारे हमारे पटीशन में वो सारी बातें आ गई हैं दिरिश्य देवी देवता गंगा जी गडेश जी पंचमुकी हनुमान सबका उलेक हमने किया है वहां पर सिंगार देवी भगवती सिंगार गरुई जिनका अस्तोवन पुजन तिरान्बे तक निरंतर होता रहा फिर केवल 2005 में आके उसको आउसरों पर यानि कि बासंतिक न पर मौझूद है लेकिन सबसे बड़ी बात यहां पर यह है क्योंकि देखे जिस चीज का जिक्र लगातार किया ज़रा था कि तैखाने का जिक्र तो देखे जो हिंदू पक्ष के वकील है वो साफतार पर यह बात कह रहे है कि बिलकुल सर थोड़ा सा पीछो जाएंगे सर ए और उसका आदेश कल के लिए सुरक्षित का लिया है कल आफ्टर लंच उस पर ओडर आ जाएगा और मैं समझता हूँ फेवर पूर्ण रूप से हिंदू समाज के हित में आएगा कमिशन की कारवाई होगी हाँ एक परसेंट ऐसा भी देख रहा है कि माने ने आयले जैसा कि दोनों पक्षों ने हमने भी पक्षियों ने भी एक ये बात रखिए एठी देदेगा और कमिशनर बदला जाए कि नहीं बदला जाए इस पर भी नेने कर ले लेगा कि अगर अंदर को विडियोग्राफी होगी है तो प्लेसे तो बश्च पैक्ट की अबानना है कोई प्ले से आब वर्षिट निएन्टीए वन के से लागँ होगा च्पर यह तैह ही नहीं है जब होता कि अगरे मेANSजी थे तो पीछे हम पूरे अधिकार की तह आपको हम को रका जाता लेकिन जब काये को पहले नेड़ने तो लेलने दीजे कि ये मंदीर है क्यर्श्च पर बदलीग मुचलिम पक्ष निर्थक दलीलों को रखा है जो कमिशन आदेश के पहले इनको रखना चाहिए था उस समय वो नहीं रख पाए अब उसी गड़े मुर्दे को फिर उभारने का काम कर रहा है हम लोगों का कमिशन आदेश आ चुका है कमिशन लगबक देर दिन हो भी चुका है अब उसके बाद भीच में ब्योधान पैदा कर पुना कमिशन को रोका जाए यह जबकि माननी हाई कोड ने भी सारे पक्ष को सुनते हुए सारे साक्स दलीलों को सुनते हुए उनके उन्होंने मांग किया था कि इस्टे दे दिया जा इसको कमिशन को रोका जा उसको रिजे पक्ष के वकील को आप सुन रहे थे और आपने सुना कि कल तक के लिए फैसला सुरक्षित रख लिया है कोड ने ज्यानवापी मज़ित को लेकर अब नए सबूत भी सामने आने शुरू हो चुके हैं डॉक्टर आरपी सिंग ने रिपाबलिक भारत से एक्स्क्लूसिव बा जो की बताती हैं कि किस तरीके से ये हिंदू आकरतियां हैं कल अकरतियां हैं यहां पर जितनी भी हैं और इन ही सब कल अकरतियां ये सब इस वक्त बैरिकेडिंग के अंदर हैं और अब इन ही जगाओं की आपको फ्रेश फोटोग्रफी करनी हैं और यही अब आप दिमान कर एक करें किस तरीके से ये केस आगे बढ़ रहा है हम शुरुबात करेंगे इस फोटो सो छो आप बता रहे थे किस तरीके से यह एक ऐसी फोटो है जो कि यह चारो और मस्जिद की दिवार है एक ये जो हिंदू पक्ष क्लेम कर रहे हैं कि ये वो एक दिवार है और यहीं आप लोग ने रोख लगा दी थी कि आगे ये जो महरमत का काम चल रहा है ये आगे ना हो वरना तो सब ढग जाएगा सब देरे देरे ढग देते हैं इन लोगों की चाल है ये जो फोटोग्राफ साब के सामने है ये लगबत तीस साल पुराने है लेकिन जो फोटोग्राफ है वही आज भी वहां धाचा मौझूद है इस फोटोग्राफ से और बरतमान धाचे में कोई अंतर नहीं है फोटोग्रा हो चाहे कोर्ट इस फोटोग्राफ को देख ले कोट नहीं ऊहीं बानती है बरतमान में वीडियो गिराफ करा ले फोटोग्राफ करा ले इसी को देखते हुए हम लोगों ने वहां पे जांच कमिशन की मांग किया जांच कमिशन की दूब tooth कर ने कम्षेन तो बैरिकेटिंग के बाद बहुंत साफ कोई चीज दिखती नहीं है, अगर हमने साफ दिखाना है तो बारिकेटिंग कर धड़े अपर जाएंगे, विडियोक्राफी उपर भी होगी, तैखाने में बहुत सारे फरुट रखे banco लोगी है और उसका एक फोटोग्राप हमारे पास यह है यह वो तेखाना ने जिसके अंदर सारे सबूत है और हम लोग कह रहे हैं कि आप तेखाने के अंदर चलने दो तला खोलो और हम उसके भी वीडियोग्राफ ही करेंगे उसके भी सबूत दिखाएंगे और सो परसंट मेरा दावा है इस टैखाने में जो भी आउसेश रखे गए हैं जो भी कलाकृतियां उस पे बनी हुई टूटी फूटी दिखती हैं बरतमान में जो मूल इस्ट्रक्चर खड़ा है उसमें भी वही कलाकृतिया है और बहुत सारे पत्थर हैं अगर पत्थरों को हट जाया जाए तो हमारे वहां टूटे फूटे से उलिंग और तमाम देवी देवताओं के बिग्रह निश्चित रूप से मिलेंगे यदि हिंदू विरोधी सरकारों के कारिकाल में सुरत्षित रही होंगी तो नहीं तो हर सब चीज में मिली भगत करके ये जो है प्रसासन से ह हमारे सारे प्रतीकों को समाप्त करने का प्रयाश किया गया है देखिए अब ये हमारा पस्चिमी द्वार है गर्विगरी के पहले का इसके पहले भी एक मंदब था स्रिंगार मंदब उसके पहले एक डेवड ही होती है मंदिर में प्रवेश करने का तो स्रिंगार मंदब त कि इसके पहले का तूट चुका है और इसमें आप असपस्ट रूप से देख सकते हैं अगर इसको थोड़ा सा क्लोज करके दिखाईए ये जो लट्टू बने हैं ये जो घंटे की आकरिती दिखाई जा रही है ये जो तमाम चिन है तमाल कमल की पंखुडिया उक्वेरी गई ह हैं और बहुत सारे प्रतीक दिखाए गए हैं ये बड़तमान में मौझूद है हमारा कहना यही है का आप वीडियोग्राफिक कराओं मैं किसी सप्ता या सरकार या किसी सिस्टम के खिलाफ नहीं हूँ मैं उन लोगों के खिलाफ हूँ जो इंसाफ की आवाज दबाना चाहते हैं मैं उन लोगों के खिलाफ ठार हूँ और रहूंगा देश में एक बहस चिड़ गए कि आपको एक पक्षे वो कहता है कि भाई आपको जूट परोसा जा रहा है कोई आज या कल से नहीं सदियों से सदियों से भी पहले से सिकंदर और पोरस की रड़ाई याद है आपको दर्शुट मैं आपसे पूछता हूँ आज सिकंदर और पोरस की रड़ाई याद है कि नहीं पूछता है भाई हम सब को पढ़ाया गया कि सिकंदर जीता और पोरस हारा क्या पढ़ाया गया अगर गलत बोल रहा हूं तो बताईए किया ये नहीं पढ़ाया गया हमें सिकंदर और पोरस की रड़ाई में लगराए इस्टॉरियन पोरस जीता था सिकंदर नहीं अलग अलग हिस्टॉरियन अलग अलग फैक्स लेके आते तो आज ये डिबेट है मैं चाहता हूँ मेरे एक गैस आ जाया है बिलकुल बैठ जाया है मैं अगले दो मिनिट में चुलू कर रहा हूँ ये एक असलियत है तो एक पक्ष वो जो ये कहता है कि भाई जूट परोसा जा रहा है एक के बाद एक और दूसरा ये कि आज दूसरा पक्ष ये कहता है कि भाई आज ताज महल का नाम आप कुछ और रखना चाहते है कुत्व मिनार का नाम आप मतलब ताज महल को कुछ और रखना चाहते हैं कुछ और मिनार का नाम कुछ और रखना चाहते है ग्यान वापी मौश का चल रहा है महां मंदिर था तो ये सब जानबूच के हो रहा है और उनका ये कहना है कि बेसिक मुद्दे से बेसिक मुद्दे से ध्यान हटाने के लिए और आये लेकिन जो दूसरा पक्ष है दोनों पक्ष होंगे आज डिबेट होनी चाहिए फैक्स के वो ये कहता है कि भाई सिकंदर और पोरस के लडाई से लेके ताज महल तक कुत्ब मिनार तक फैक्स को अल्ट रखिया ग्यान वापी मौस्क पर क्या हår वो कहते हैं जब वहां से अगर स्वास्तिक आया वहां पे स्वास्तिक बना हुआ है वो कितना पुराना है वो कहते हम से मत पूछो आप अपना फाइंडिंग करा लो कुत्व मिनार के वहां से वो कहते हैं भाई भ्रह्मा विश्णु महेश की मूर्तिया निकल रही है अपने आप चेक करा लीजे कितने साल कितने दशक नहीं कितने सदियों पुरानी है तो दूसरा पक्ष कहता है देखो तुम यह सब कर रहे हो भड़काने के लिगा अगर मैं गलत हूँ तो तुम जाच से क्यों भागते हो जो जूट वो कहते है एक पक्ष कि भाई जो जूट परत दर परत लगाते रहे यह क्या है अगर नीचे बहुत मतलब मैं कहना चाहता हूँ कि अगर आपके पास एक कोई चीज खराब हो गई हो कोई सब उसके ओपर आपके लगाते रहे लगाते रहे लगाते रहे वह यह कहता हूए जूट की इतनी परते हैं कि अंदर असलियत जो है वो किसी को पता है नहीं 10 साल 20 साल 40 साल भई Facts तो भई यह कब पता लगेगा जब सर्च होगी जोना इदर की हुआ उदर की, एक से ना करानियों, दो करानियों, दो से करा लीजें, तीन से करा लीजें, लेकिन जाच से पर्हेस्क की, चाह quatro ग्यान वापी की बात हो, चाह frater की बात हो ताजमहल की बात हो, मुझे पूछिए अरनप तुम्हारे लिए पहले क्या आता है तुम्हारा धर्म या राश्टधर्म और मैं कहूंगा मेरे लिए भारत पहले आता है राश्टधर्म पहले आता है मैं इस देश से एक बार फिर बादा करता हूं कि सच के लिए रिपब्लिक की लड़ाई कभी कभी जोर में हूँ क्योंकि हमारे लिए राश्ट सब्वा परी है रिपब्लिक एखिलाव साजिस रस्रेवाले हमेशा हार पर रहेंगे मैं एक बार जड़ा तस्वीरे दिखाना चाहती हूं मैं एक बार तस्वीरे दिखाना चाहती हूं क्योंकि यह तस्वीरे हमारे पास आई है और हमारी सयोगी अनुपमा ने वहां ग्यान वापी से भेजी है यह तस्वीरे और मैं उनको दिखाऊंगी क्योंकि अब श्रिंगार गॉरी की मांग की जारे रहे अब मैं यह बताए किस तरह से ये जो तस्वीर है ये तेहहाने के अंदर इसमें आप देखिए कलाकृती जो बनी हुई है और हिंदु देवी देवताओं की मूर्तियां उसमें उकेरी गई है तूटे मंदर के अफ्षेश उसमें भरे गए इतिहासकार बताते हैं कि मंदर जब तोड़ा गया उसके अफ्षेश थेखाने में भर दिये गए और तहखा अब इसको खोलने की मांगो रही है जरा आप इदर खड़े हो जाई है अब मुझे बताईए सरवर साब यह भगवान की मूर्तियां अब यह बताईए यह कहरें तहखानों के अंदर यह मूर्तियां उसी के ऊपर अब यह नहीं कहा जा रहा है कि यह मस्जिद हटा दो वो कह रहे हैं बस गोशिंगार गौरी की पूजा का दिकार दे दो यह तस्वीर दिखाईए जरा महेश दूसरी तस्वीर भी दिखा यह ग्यानकूप जहां पूजा होती रही यह वो हिस्सा है अब मैं सिर्फ यह कह रही हूँ जहां पूजा होती रही नियामेत रूप से होती रही अब दूसरी तीसरी भी तस्वीर दिखा दीजे जरा महेश क्योंकि यह तस्वीर हमारे पास है और यह है श्रिंगार गौरी देवी की पूजा का अधिकार मांगा जा रहा है जिनको पूजते रहें अब बताईए ये क्या नहीं है मा का अधिकार नहीं है तो निर्बाद चल रहा था कोई बाधा नहीं तो ये बंद किसे ने कराया ये तो अधिकार की दोरान बंद हुआ जो चीज़े जो चीज़े सोतंत्र भारत में अब जिस पलेसे ऑफ वर्शिप एक्ट का बार बार हवाला दिया जाता है वो 15 गस 1947 की बात होती है उसमें तो मैं कहता हूँ जब 50, 55, 60, 75 और 91 तक आप पहुचा रहे हैं अगर कहीं भी पूजा हो रहा था काशी के ग्या अन्वापी सर्वे विवात पर सुनवाई पूरी कॉट कल दोपहर में सुना आएगा अपना फैसला हिंदूपाक्षी नेकी शाही मस्जिद के तहकाने कि सर्वे की माँ देश्द्रो की धारा पर सुप्रीम कॉट का आदेश कहा देश्द्रो की धारा में दर्च ना हो केस धारा 124 ए पर दोबारा हो विचार मौजूदा आरोपी भी जमानत के लिए दे अर्जी मोहाली हमले का सीसी टीवी फूटेज आया सामने हमले में समाल रॉकेट लॉंच बरामद महिला की सूचना पर पुलिस ने जब्त किया लॉंच मुहाली हमले में गिरफतार निशान सिंग के हरविंदर रिंदा से जुड़े तार रिंदा और निशान सिंग के बातचीत के मिले सबूत आएसा ने पंजाब में तैयार किया लश्ट करे खाल्सा दिली में अतिक्रमन पर फेचरा बुल्डोजर लोधी कॉलिनी घिटोरिनी आरजनगर्ड सिलाफ़ूर समेथ काई इलाकों में हुई कारवाई कुछमीरी गेट पर अतिक्रमन हटाने के अखलाप प्रदश्र राज ठाकरी को मिली जान सिमाने की धमकी उर्दू मेले की चिट्थी में जान सिमाने की धमकी एमिनस नेता बाला नानगाव कर ने महराश की ग्रिमंत्री से की शिकायत नमस्कार आप देख़े हैं रेपाबलिक भारत और मैं हूँ आपके साथ शाजिया निसार ग्यान वापी मस्जित के मावले में आज एक बार फिर से सुनवाई हुई लेकिन फैसले को सुरक्षत लग लिया है इसी खबर पर ज्यादा जानकारी और बाचीत के लिए आप बेट्स के लिए मैं आपको लिये चल रही हूँ मेरी सायोगी शिकाय शर्मा के पास नमस्कार मैं हूँ आपके साथ शिक्षा शर्मा लगातार हमारी नजर ग्यान वापी महमुद्दे पर बनी हुई है आपको बता दें कि फैसला सुरक्षित रख लिया गया है कल बारा बजे फैसला होगा क्या होगा देखना होगा लेकिन बड़ी खबर के लिए सीधे रुख करेंगे मेरी सायोगी निदी का बिल्कुल शिक्षा तमाम जो दलीले हैं तमाम जो बहस है वो कोट में पूरी हो चुकी है आज और अब नजर है कल पर क्योंकि कल कोट की तरह से पैसला आएगा कि अगला सर्वे कब होगा तो इस वक की बड़ी खबर आपको बता रहे हैं कुछ देर पहले अभी कोट की जो कारवाई है वो खत्म हुई उसमें रिजर्व रख लिया गया है कल तक के लिए पैसला कल दो पहर बारहा बजे ग्यान वापी सर्वे को लेकर यानि मजजित के अंदर जाकर जो सर्वे टी की है इस मामले में और अब कल सर्वे कब होगा अगली तारीक कब होगी इस पर कल कोट वारारसी कोट फैसला सुनाएगा बिल्कुल तो बड़ी कबर आपको बता दे क्यान वापी मामले पर कल फैसला आना है आज सुनवाई पूरी हो चुकिए देखे कई चीज़े हैं कि सर् अगर कोट आता है क्यूंकि यह संदे पैसा करने का और है अंडरस क्रेट करने करने का जो इनका पार्टी रौल बार पड़ प्यकर रहे हैं उसको रोकने के लिए जरूरी है किना इस दिचले इस बीच हमारे सा जोड़े हैं हमारे सायोगी वैभाफ मैं सीधा आपको वैभाफ के पास ले चल रही हूँ वैभाफ आज फैसला जो है वो सुरक्षित लख लिया गया है कल पर सब की निगाहें टिकी हुई है क्योंकि कल फैसला आएगा बिलकुल तीन दिन लगातार यहाँ पर बैक टू बैक सीनियर डिविजन कोर्ट पे सुनवाई होती हूँ और सुनवाई के बाद आज तकरीबन तीन घंटे से ज्यादा वक्त के सुनवाई चलती है और अंतिता फैसला सुरक्षित रख लिया जाता है कल का वक्त है 12 वजे का जब स्पूरे प्रक्रण पर सीनियर डिविजन कोर्ट की तरफ से फैसला सुनाया जाएगा अपने विजे सतीश से कहूँगा आप कोर्ट की तस्वीरे दिखाते रहे हो और साथी बड़ा अपडेट ये है कि दोनों पक्षों की तरफ से दलीले रखे गई दोनों पक्षों की तरफ से अपना अपना स्टैंड रखा गया हिंदू पक्ष की तरफ से बिलकुल साफ ये कहना था कि जिस बैरिकेटिंग में जाने से रोका जा रहा है उस बैरिकेटिंग के आगे जाकर उन्हें सर्वे करने की इजाज़त दी जाए और साथी जो यहाँ पर प्रतिवादी आने के मुस्लिम पक्ष है उसका ये बिलकु गया था कि कमिशनरेट जो है वो पक्षिपात कर रहे हैं और पक्षिपात के बीच कमिशनरेट को लेकर ये भी कहा गया कि जिस बैलन्स के बीच ये कहा गया था कि ये सर्वे किया जाएगा वो बैलन्स सर्वे में नजर नहीं आया लेकिन सबसे बड़ी बात यहाँ पर यह पक्षपात किया गया है तो चलिए सराप सर्वे टीम के साथ और वहाँ पर आपकी मुश्तहदी के बीच यह सर्वे किया जाएगा यानि कि आज लंबी जिरह भाइस बीच में एक बाद बड़ी बात कह रहे हैं कि आप सबकी जो निगाएं वो कल पर टिकी है कि आखिर कोट ज रख लिया गया और तमाम दलीले पूरी हो गए तो हिंदू पक्ष के वकीलों का क्या कहना है सुनी जरा और विपक्षी के दौरा ये बार-बार वाधा उत्पन की जा रही थी कि आप ये जो एड़ोकेट कमिशन की कारवाई है बीवित तरह के दलील आर्ग्यू करके उसको रोकने की बात की जा रही थी हमने वो तैंक करियर दिया है कि नहीं ये जो घुमाया फिराय जा रहा है इस विशे को अरुद किया जा रहा है एड़ोकेट कमिशन की कारवाई वो मानी नयले का आदेश उसको अरुद करना नितांत ये सरारत पूर्ण कृत्य है और एड़ोकेट के कमिशन की कारवाई सुचार रूप से संचाली थी अगर इस बार नहीं तारीक दी जाती है तो कोट इस बात को कैसे एश्योर करेगा कि बैरिगेटिंग क्रॉस की जा सके सर्वे टीम के तरफ इस कंट्रोवर्सी को समाप्त करने के लिए वह स्वत्य पदार है और तटस दभाव से इस कारिये को करवाएं जिससे ये संपूर्ण कारवाई संपूर्ण हो सके और वेबाब हम वरिसत लगाता बने हुए हो उनके पास जाना चाहेंगे वेबाब हम सुन रहे थे कि किस तरीके से हिंदू पक्ष की जो वकील है वो तमाम बाते कह रहे थे कोट कमिशनर को लेकर कह रहे थे और यहाँ पर बैरिकेटिंग क्रोस करने को लेकर भी वो बड़ी बात कह रहे थे कि इसको भी रखा गया है तो क्या लग रहा है कल जो फैसला आने वाला है उसमें ये इस चीज़ को भी लेकर हो सकता है क्योंकि देखे निश्पक्ष नहीं है कमिशनर ये आरोब लगातार जा रहा है तो इसको लेकर भी फैसला आ सकता है कि शौता बिलकुले का शब्द का इस्तेमाल किया गया हिंदू पक्ष की तरफ से कि निउट्रेल बिहेवियर जो है वो काईम रखा जाया इस पूरी कारवाई के दौरान और निश्पक्ष कारवाई के लिए ही लगातार इस जो टीम है उसका गठन किया गया कि सर्वे की टीम जो है वो पूरे मस्जित प्रांगल में जाएगी और वहाँ पर सर्वे करेगी और सर्वे करने के बाद रिपोर्ट जो है वो कोड के अंदर पेश करेगी लेकिन सर्वे पूरा नहों सका पहले दिन का सर्वे पूरा होता ह दूसरे दिन जब टीम जाती है तो उसे विरोत का सामना करना पड़ता है दस तारीक वो तारीक थी जब सर्वे टीम को रिपोर्ट सौपना था सर्वे टीम को रिपोर्ट सौपना था लेकिन जब सर्वे ही पूरा ना हुआ तो फिर आखिर जब वो रिपोर्ट कोड के अंदर पहुचेंगे तो कौन से रिपोर्ट सौपेंगे इसको लेकर भी सुनवाई जो हुई हो और उम्मीद यही लगाई जा रही थी कि अब सर्वे को लेकर नई तारीक जो है वो मानने नेलाय की तरफ दी जाएगी आज लंबी जिरह के बीच इस शब्द का जो प्रयोग किया गया है नीट्रल विहेवियर के बीच क्योंकि मुस्लिम पक्ष यानि की प्रतिवादी पक्ष यह लगातार आरोप लगा रहा है कि जो सर्वे टीम वहाँ पर पहुचती है ग्यानवापी परिसर में सर्वे के लिए वो टीम कहीं न कहीं से अब इन तमाम सवालों के बीच बड़ी बात यह है कि जिस टीम को लेकर जिस कमिशनरेट को लेकर यह सवाल चिका उठाए जा रहे है उस कमिशनरेट की क्या बदली की जाएगी क्योंकि मुस्लिम पक्षकी से भी हमने बात चीत की और उसे हमने भी पूछा कि अगर मानिने अलाई यह आदेश देता है कि जिस कमिशनरेट के उपर आप सवाल उठा रहे हैं उनके उपर सवाल उठाना जायज नहीं है और अगली सर्वे की जो तारीख होगी यह सर्वे इसी कमिशनरेट के ही साथ मिलकर टीम जाएगी और सर्वे करेगी ऐसे में इन मुस्लिम पक्षका यह कहना था कि अगर मानिने अलाई यह भी आदेश देता है जेल में बन जो समाजवादी पार्टी कारेकरताओं से अखिलेश यादव ने मुलाकात की है अखिलेश यादव सपा प्रमुक ने मुलाकात की है जो जेल में बन है समाजवादी पार्टी के कारेकरता अलग-अलग अपराधों में उनसे जाकर मिले हैं अखिलेश यादव ये तस्वीरे आप देख रहे हैं समाजवादी पार्टी के कारेकरता जो जेल में समय बंद है वहाँ पर मुलाकात करने पहुचे अखिलेश यादव आजमगर की ये तस्वीरे खे और देखिए अखिलेश यादव अकेले नहीं थे बलकि उनके साथ कई लोग उस समय मौझूद थे जब वो उनकारेकरताओं से मुलाकात उन लोगों से मुलाकात करने पहुचे जो की जेल में बंद थे ये तस्वीरे आजमगर से मैं सुप्रीम कोड को बढ़ाई देता हूँ और सरकार जिस तरीके से जानबूश करके जो आवाज उठा रहा था उन पर ऐसे मुकदमे लगा रही थी मैं सुप्रीम कोड को इसके लिए बढ़ाई देता हूँ सग्यानवाफी का मामला चला था ताजमहल का मामला हुआ ताजमहल को लेके पेटीशन फाइल करी गई अब ताजमहल में एक सांसद है उन्हों ने कहा है जैपूर की कि ये जैपूर के महराजाओं की जमीन पर शाजहान जवरन बना लिया था उसके उनके बस कागज भी है भारती जिल्दाबाटी की सांसा ने जिन्होंने कुमारी उन्होंने ये आरोफ लगा अब क्या हूं तो ने आपको बताया है यहाँ जो जो एवियम को लेकर के उन्होंने जागरुकता दिखाई थी और मुझे याद है कि सबसे पहले बनारस में गाडियों में एवियम जा रही थी और उस समय भी आपतीस बात की थी कि एवियम अगर एक जगे से दूसरी जगे जाती हैं तो वाकाईदा जो पॉलिटिकल पार्टीज हैं उनकी जानकारी में होना चीए और जब इस बात की शिकायत इलेक्शन कमीशन को की गई तो इलेक्शन कमीशन ने उस समय अध अच्छा के साथ जाएंगे और पॉलिटिकल पार्टीज और जो परत्यासी हैं उनकी जानकारी में होना चीए कि एक जगे से दूसरी जगे एवियम जा रही हैं लेक्शन कमीशन के उस समय का अधिकारियों ने जानकारी नहीं दी कारकरताओं नों मौके पर पकड़े और किस तरीके से अनिमताएं हो रही थी किस तरीके से ये लोग अपने मनमानी तरीके से एक जगे से दूसरी जगे ले जा रहे थे राश्थानी दिल्ली में MCD इस समय आक्शन बोड में नजर आ रही है जहांगीर पूरी के बाद से शाहिन बाग, शाहिन बाग की बाद से मंगोल पूरी और राश्थानी दिल्ली के कई इलाके जहां पर MCD का बुल्डोजर पहुचा और ना सर्फ पहुचा बलकि वहाँ पर चला भी इसी पर रेपोर्ट आपके सार्वी रखते हैं ताकि आप समझ सके अब भी इस समय अतिक्रमान को लिकरके क्या स्थिती राश्थानी दिल्ली में बने हुई है एक्शन में MCD अतिक्रमान पर आक्रमान अबैट निर्मान पर चला बुल्डोजर MCD अतिक्रमान के खिलाफ अभियान चला रही है अतिक्रमान पर लगातार आक्रमान कर रही है द्वारका, लोधी रोड, कश्मीरी गेट और आयानगर में अतिक्रमान पर MCD का बुल्डोजर चला है और अबैट निर्मान को धबस्त कर दिया गया ये तस्वीरें द्वारका की है सड़क के किनारे बनियवैद चुकी जोपडिक जो भी सामने आये उस पर बुल्डोजर चलाया गया तो देखें मैं आपको दिखाना चाहूँगी कि यहाँ पर यह जो ड्राइव चल रहा है आप देखें यहाँ पर तमाम जितने बड़े बड़े शोरूम है कंपणियों के उनके पास यह ड्राइव हुआ है यह Hero Company का शोरूम है जिसके पास यह ड्राइव हो रहा है आप देख सकते हैं कि तमाम जितने यहाँ पर बड़े बड़े शोरूम है और उसके पास यह अतिकरमन जो किया गया था उसको लेकर यहाँ पर SDMC का ड्राइव चल रहा है लेकिन सबसे बड़ी और खास बात यह है कि य अहाँ पर कोई भी विरोद नहीं कर रहा है यानि कि हर आदमी जिसके दुकान है यहाँ पर जिसका शोरूम है यहाँ पर वो SDMC की कारवाई को सपोर्ट कर रहा है किसी भी तरीके से कोई बाधा नहीं उत्वन हो रही है यहाँ पर लोधी रोड में भी MCD के टीम ने अतिक्रमान वाले लागों का सर्वे किया था लोगों से अतिक्रमान खटाने का पील की थी लेकिन उसके बावजूद जिसने अतिक्रमान नहीं खटाया वहां बुल्डोजर चलाया गया लोगों ने सडक के किनारे अवयद कबजा कर रखा था जिसे नस्त नाबूद कर दिया गया वह यह वही गली है जहां से यहां के जो लोकल लोग हैं इनमें कहीं न कहीं एक साफ तोर पर डर देखने को मिल रहा है तो कि यह जो गली है यह बाहर निकलते ही जो में रोड आता है उसके बाद जितने भी बड़ी खबर आरे को बता देये, दिल्ली से दिल्ली में ट्रग्स की बड़ी खें बराबद हुई है, 434 करोड की ट्रग्स पकड़ी गई है। और बड़ी खबर आपको बता रहें देश की राजधानी दिली में ड्रक्स की ये बड़ी खेब बरामत की गई है 434 करोड की ड्रक्स बरामत की हैं NCB की बड़ी कारवाई जो नाकोटिक्स विभाग है वो लगातार इस पूरे मसले पर एक के बाद एक कई बड़ी कारवाई कर रहा है और DRI ने आपको बता दे 62 हेरोईन जब्त की है 434 करोड की कुल मिलाकर ड्रक्स पकड़ी गई है तो बड़ी खबर आपको बता दे हमने देखा था कि कुछ दिनों पहले एक बार और NCB ने बड़ी कारवाई की थी जिसमें कई लाक की कई बलकी कई करोडों की ड्रक्स पकड़ी गई थी और ये एक और कारवाई दिल्ली में जहांपर ड्रक्स की एक और बड़ी खेब बरामद हुई है 434 करोड की हिरोईन जब्त की गई है दिल्ली एरपोर्ट पर ये heroin जब्थ की गई है बड़ी ख़वर आपको बता दे। दिल्ली एरपोर्ट पर ये heroin जब्थ की गई है 434 करोर की। ये तस्वीर हम आपको लगातार दिखा रहे हैं रिपाब्लिक भारत पर एक्स्लिूसिव विज्वल्स आप देख रहे हैं ये ताजा ड्रक्स की खेब जो की पकड़ी गई इससे पहले कुछ दिन पहले ये आपको याद होगा शाहीन बाग से ड्रक्स की एक बड़ी खेब प ड्रक्स की पकड़ी गई है चार सु चा Weg س करोड की कीमत बताई जारे है इस ड्रक्स की हेरोइल्स जब्त की गई है ड्य आरी की उरू है ये बड़ा आक्शन था ड्यार लगातार और लगातार आक्शन मोड़ में हैं दूसरी तरफ नार्कोटिक्स कंच्रोल ब्यूरो भी आ आपको दिखा रहे हैं ड्रक्स से भरा हुआ बाग शिंगार गौरी की पूजा एक दिन नहीं पूरे साथ क्या कोट देगा घ्यानवापी में पूजा का धिकार आ गई है फैसले की घड़ी देखिये महा भारत मेरे साथ शामपान बचकर सकता वर्ण मैं इस देश से एक बार फिर वादा करता हूँ कि सच के लिए रिपब्लिक की लगाई कभी कभी जोर में है क्योंकि हमारे लिए राष्ट सर्व परी है रिपब्लिक के खिलाब साजिश रस्मेवाले हमेशा हर्त रहेंगे कि यह तस्वीर है और हमारी सायोगी अनूपमा ने वहां घ्यान वापी से भेजी है और उनको दिखाओंगी क्योंकि अब श्रिंगार गौरी की मांग की जा रही अब मैं ये बताईए किस तरह से ये जो तस्वीर है ये तहखाने के अंदर की तस्वीर है जो इतिहासकार ने हमें दिखाई अनुपमा को दिखाई और वो तस्वीर देखिए वहाँ पर हिंदू देवी देवताओं की मू यह तस्वीर सामने आई है और इसमें आप देखिए कलाकृती जो बनी हुई है और हिंदू देवी देवताओं की मूर्तिया उसमें उकेरी गई है तूटे मंदर के अफशेश उसमें भरे गए इतिहासकार बताते हैं कि मंदर जब तोड़ा गया उसके बाद उसके अफशेश तहखाने में भर दिये गए और तहखाने में मंदर वाली ही कलाकृती है मंदर वाली ही कलाकृती है मैं तस्वीरों पर आऊंगी तहखाने में खंडिच स्वयंभू शिवलिंग है यह तस्वीरे आई हैं मैं तस्वीरों पर जाऊंगी यह तहखाने के अंदर की तस्वीरे ह एदर आजाए इसले चाह रही हूं कि आप आएं क्योंकि इन तस्वीरों पर बात करना चाहते हैं एक बार आएंगे क्योंकि तहखाने में यह जरा देखिए यह ज्यानवापी तहखाना है अब इसको खोलने की मांगो रहे हैं जरा आप इदर खड़े हो जाईए अब मुझे बताईए सरवर साब यह भगवान की मूर्तियां हैं अंदर अब यह बताईए यह कहरें तहखानों दूसरी तस्वीर भी दिखा दीजे यह ज्यानकूप है यह ज्यानकूप जहाँ पूजा होती रही थी पहले से पहले से होती रही जरा अब थोड़ा से इदर हो जाईए सरवर साब क्योंकि आपकी तरस यह और पूजा देखिए पूजारी कर रहे है यह ज्यानकूप का अधिकार मांगा जा रहा है जिनको पूझते रहें अब बताईए ये क्या नहीं है मां का अधिकार नहीं है मैं पहले भी आपके चैनल पर बोला था आज फिर बोल रहा हूं यदि गवरी शिंगार के पूझा को किसी ने रोका और आप करें 1991 तक चल रहा था तो निर्बाद जो चीज़ें स्वतंत्र भारत में अपनी बात करो लिए स्वतंत्र भारत में अब जिस प्लेसेंद ऑफ वर्शिप एक्ट का बार बार हवाला दिया जाता है वो 15 अगर्स तो 1947 की बात होती है उसमें तो मैं कहता हूं जब 50 55 65 75 91 तक आप पहुचा रहे हैं अगर कहीं भी प खिलाफ नहीं हूं मैं उन लोगों के खिलाफ हूं जो इंसाफ की आवाज दबाना चाहते हैं मैं उन लोगों के खिलाफ था और हूँ और रहूंगा देश में एक बहस चिड़ गए कि आपको एक पक्षे वो कहता है कि भाई आपको जूट परोसा जा रहा है कोई आज या कल से नहीं सदियों से सदियों से भी पहले से सिकंदर और पोरस की लड़ाई याद है आपको दर्शो मैं आपसे पूछता हूँ आज सिकंदर और पोरस की लड़ाई याद है कि नहीं पूछता है भाई हम सबको पढ़ाया गया कि सिकंदर जीता और पोरस हारा क्या पढ़ाया गया अगर गलत बोल रहा हूं तो बताई क्या ये नहीं पढ़ाया गया हमें सिकंदर और पोरस की रड़ाई में देट ग्रेट सिकंदर वन और भारत राजस्तान के शहर-शहर साम्पूदाइक जहर इलवाडा में फिर बवाई कई गंभीर सवाई दो समुदायों के रडाई सियासत गर्माई क्या सुलग रहा है राजस्तान देखिए पाच का प्रहार शाम चार बच कर सब्तावर मिनट पर मेरे साथ मुझे पूछिए अरनप तुमारे मिये पहले क्या आता है तुमारा धर्म या राश्तादर्म और मैं कहूंगा मेरे मिये भारत पहले आता है राश्तादर्म पहले आता है सद्गुरु जी ये सब चाहें ग्यानवापी की बात हो चाहें ताजमेल की बात हो चाहें को तुमारा एक पक्ष कहता है भई इतना जूट परोसा गया है कि इतनी परते हैं कि परते हटते हटते भी सदिया लग जाएंगी तो दूसरा कहता है जान बूच के हो रहा है भढ़काने के लिए हो रहा है सद्गरू नमस्कार जी आईश्वरिया आपने अभी जो कारंभिक में सारी बातें कही मुझे लगता है अगर दर्सकोन और अस्रोताओं ने जिसे सुना होगा तो उनके बहुत सारे डाउट्स क्लियर हो गए होंगे और यहां जो भी बिद्वान बैठे हुए हैं चाहे मुस्लिम स्कॉलर हैं चाहे राजनेटिक पार्टी के हैं या सादू हैं वो सब ये इस संबाद में भाग ले रहे हैं बात ग्याद्वाती की हो बात रामंदिर की हो बात कृष्ण जन्व भूमी की हो बात कुतुब मिनार की हो बात ताजमहल की हो या बात टीषजार अंधर मस्थलों की हो जब भारत की बाहर से आए हुए आकरांताओं ने भारत की ऊपर लूट पाट मचाते हुए यहां पर भर्म का परिवर्तन कराते हुए और भारत के मूल संस्कती और मूल आत्मा सनातन संस्कती के मंदिरों को बिध्वन्स करते हुए उनके प्रतीकों को मिठाते हुए, मिठाते हुए यहां के हमारे नालंदा के विस्व बिद्जाले में नालंदा के विस्व बिद्जाले में 90 हजार सी जादा कुस्तकें धर्मसास्त्र जिनको जलाते हुए, क्योंकि ये बात सभी जानते हैं जब बाहर से आकरांता आए तो उनके दिमाद में भी ये बात थी कि अगर हिंदुस्थान को मिटाना है इसके संस्कृति को मिटाना है तो ताथकाली समय में ये लूट पार्ट को हम करी रहे हैं पर इनके प्रतीकों को भी अगर हम मिटाकर चले गए तो प्रतीक विहीन कोई संस्कृति या समाज बहुत जल्दी खड़ा नहीं हो पाता है मैं 30,000 उन प्रतीकों और मंदिरों की बात करता हूं अगर इमानदारी से भारत देश हंदुस्तान के हिंदो मुसल्मान इसाई और सारे मिलकर उनकी जाच करें और जाच करके उन प्रतीकों के आधार पर हम भारतवासी हैं हम हिंदुस्तान के लोग हैं हमारे पूर्वज पांस के साथ पूर्वज पहले लेकिन महराज एक वो जो पक्ष है क्योंकि फिर यहां पर डिबेट शुरू हो जाएगी मैं इसलिए आप से पूछ रहा हूं वो दूसरा पक्ष कहता है कि सद्गुरू कह हैं कि हैं लेकिन ये तो सदियों नहीं मतलब ये तो मैं कहरा हूं सो डेर सो दो सो तीन सो चार्सो पांट सो हजार साल पहले हुआ उसको आज अगर टरन ओवर करोगे यानि अगर उसको बदल रहे कि कोशिश करोगे तो उसमें तो और दिक्कत हो जाएगी उसमें और समाच तूट जाएगा उसमें विभाजन हो जाएगा उसमें हिंदू-मसल्मान के बीच की जो दरार है वो और बड़ी हो जाएगी ये काउंटर आता है वहां से मालाच मेरा बिल्कुल उल्टा मानना है 500-700 वर्फ पहले किये गए जिर्म के खिलाफ अगर हिंदूस्तान के एक एक हिंदो मुसल्मान और इसाई साथ में खड़े होते हैं चाहे 500 वर्फ पुराना हो चाहे 5000 वर्फ पुराने चीज हो हमारी प्रंस्कृति और धर्म के खिलाब जो काम किये गए हैं अन्याई जो किये गए हैं अगर उनके सक्ष में हम एक साथ खड़ा होते हैं तो यह आविन्यूटी बनती है एक साथ बनती है ना कि बिगरती है मैं इस देश से एक बार फिर वादा करता हूँ कि सच के लिए रिपब्लिक की लगाई कभी कभी जोर महीं है क्योंकि हमारे लिए राष्ट सब्वा परी है रिपब्लिक के खिलाब साजिश रसने वाले हमेशा हार्त रहेंगे मैं इक बार जरा तस्वीरे दिखाना चाहती हूँ मैं इक बार तस्वीरे दिखाना चाहती हूँ हाँ हाँ मुझी बुर साब काशी के ग्यानवापी सर्वे विवात पर सुनवाई पूरी कोड कल दो पैर में सुनाएगा अपना फैसला हिंदू पक्षने की शाही मजजित्य तैखाने के सर्वे की मां देश्द्रों की धारा पर सुप्रीम कोट का आदेश का देश्द्रों की धारा में दर्ज नहों केस धार 124 ए पर दोबारा हो विचार मौदूदा आरोपी भी जमानात के लिए देर्जी महाली अमले का CCTV फूटेज आया सामने हमले में इस्तिमाल रोकेट लॉंचर बरामद महिला की सूचना पर पुलिस ने जब्त किया लॉंचर महाली अमले में गरफतार निशान सिंग के हरविंदा रंदा से जुड़े तार रंदा और निशान सिंग के बादशीत के मिले सबूत आया साई ने पंजाब में तैयार किया लश्कर ए खालसा दिली में आतिक्रमट पर फिर चला बुल्टोजा लोधी कॉलोनी घिटोर्नी अरजुनगर सीलमपूर समेथ कई लागों में हुई कारेवाई कश्मीरी केट पर दिल्ली में हचाने के खलाफ प्रदर्शन और दिले एरपोर्च पर ड्रक्स की बड़ी केब जब्च 434 करोड बताई ज़ा रही है ड्रक्स की खीमत युगांडा से दुबाई के रास्ते दिल्ली में हुई तितसकरी नमस्कार पाच को अप रहार देख रहा है आप, मैं हूँ आपके साथ नामे का पादे आज हम बात करने वाले हैं राजस्थान की, बलकि राजस्थान की बात हम इसके पहले भी कई बार कर चुके है क्योंकि लगातार पिशले 40 दिनों में ऐसे मामले सामने आए हैं जिसने राजस्थान सरकार प्रशासन पर सवाल खड़े कर दिये हैं पहले मैं तारीख वार आपको बता देती हूँ कि कब कब क्या क्या हुआ है राजस्थान में फिर हम चर्चा को आगे बढ़ाएंगे दरसल 2 अप्रेल को करॉली में 17 अप्रेल को अलवर में 2 मई को जोधपुर में फिर 4 मई को एक बार फिर भीलवाडा में इसी बीच भरतपुर की तस्वीर भी सामने आती है जहां चाकुबाजी होती है वो मामला बढ़ा नहीं उसका प्रशासन के मुश्थादी की वज़े से और भीलवाडा में एक बार फिर यानि कि 5-6 दिनों के भीतर भीलवाडा में एक बार फिर जो मामला सामने आ रहा है वो सवाल खड़े कर रहा है पुलिस प्रशासन पर कि आखिर हो क्या रहा है दरसल एक शक्स जिसका नम आदर्श है उसको सरेयाम चाकु मार दी जाती है ए सवाल ये है कि वो कॉंग्रेस जिसके सरकार राजस्थान में है वो लगातार कई सवाल खड़े करती है दूसरी जगों पर लेकिन जब अपनी सरकार पर सवाल खड़े होते हैं तो कुछ नहीं कहा जाता है अब सवाल राजस्थान सरकार पर उठ रहे हैं हम सवाल पूछ रह रही है सवाल यह उठ रहा है एक के बाद एक मामले सामने के भीतर राजस्थान में सांपुरदाइक हिंसा बढ़ रही है सांपूरदाइक हिंसा के जहर आखिर कौन घॉल रहा है कौन है जो राजस्थान का महोल खराब कर रहा है कभी अलवर कभी भीलवाडा आखिर जिम्मेदार है कौन करोली जोतपूर लगातार मामले सामने आ रहे हैं कब मिलेगा आदर्श को इंसाफ वो आदर्श जिसको आठ से दस लोगों ने चाकों से गोप कर मौत के घाट उतार दिया पाच्पासावाल ये कि हिंसा की आग मे आखिर राजस्थान जल क्यू रहा है और आपको एक रेपोर्ट दिखाते है कि राजस्थान में भीलवाड़ा में हुआ चाली ले पिछले दिनों क्या हुआ है सरकार दावे क्या कर रही है फिर मेहमानों से परिचा कराएंगे चर्चो को आगे बढ़ाएंगे रिपोर्ट देखे राजस्थान में सामप्रदाइक हिंसा का जहर फिलबाडा में बवाल कई गंभीर सवाल तो पक्षो की लड़ाई सियासत गर्माई आदर्श को इंसाफ कब राजस्थान सामप्रदाइक हिंसा की आग में जल रहा है राजस्थान में सामप्रदाइक हिंसा का जहर घोला जा रहा है राजस्थान के शहरों में दो समुदायों के बीच के लड़ाई अब आम होती जा रही है आखिर क्यों सुलग रहा है राजस्थान राजस्थान का भीलवाणा शहर एक बार फिर हिंसा की आग में जल उठा है वहाँ एक लड़के की चाकू मारकर बेरहमी से सरयाम हत्या कर दी गई जिसका आरोप दूसरे समुदाई के साथ से आथ लोगों पर लगा है बताया गया कि शास्तिर नगर इलाके में आदर्श दापडिया नाम की एक लड़के पर आरोपियों ने मामूली विवाद में हमला कर दिया आदर्श रहम की गोहार लगाता रहा लेकिन आरोपी चाकू से तावर तोड उस पर हमला करते रहे जिससे उसकी मौत हो गई तो सोरी भी मांग लिया ता उसके अंकल भी कह दिया था फिर उनके मन में एसी क्या भावना थी जो उन्होंने आदर्श को इस तरीके से मार दिया आदर्श के मौत के बाद हालात इतने बिगड़ गए कि वहां स्टी एप और आरेसी को तैनात करना पड़ा साथी पूरे इलाके में इंटरनेट सेवा को भी बंद कर दिया गया लेकिन बवाल थमा नहीं एक तरफ जहां आदर्श के परजन एंसाफ और मुआबजे की मांग करते दिखे तो वहीं दूसरी तरफ आदर्श की हत्या के विरोज में हिंदू संगटनों ने बंद का ऐलान कर दिया इस बंद के दोरान जो भी दुकाने खुले दिखी उन्हें वो बंद करवाते दिखे हलाकि प्रश्वासन की तरफ से पूरी साफधानी बढ़ते जाने का दावा किया गया वहीं इस हत्या के बाद पूरे इलाके में अफरत तफरी फैल गई पुलिस प्रश्वासन के हाथ पाउं पूल गए हलात को संभालना मुश्किल हुआ तो पुलिस ने तीन लोगों को हिरासत में लेते हुए जल्द ही आरोपियों के गिरफतारी का दावा कर दिया पुलिस भले ही कुछ भी दावा करें लेकिन भिलवाडा में हिंसा का ये पहला मांगा नहीं है इसी महीने की चार तारीक को सांगा नेर इलाके में दो गुटों के बीच भारी बवाल हुआ था जिसके बाद पूरे इलाके में पुलिस पोर्ट को टैनात करना पड़ा था हालात कुछ संभल पाते उससे पहले हुए एक और घटना ने आग में घी डालने का काम कर दिया अब ऐसे में सवाल उठता है कि आखिर कौन है वो लोग जो राजस्थान में साम्प्रदाइक हिंसा का जहर घोल रहे है आखिर राजस्थान में साम्प्रदाइक हिंसा की घटनाएं क्यों बढ़ रही है आखिर हिंसा की आग में क्यों जल रहे है राजस्थान के शहर विरो रिपोर्ट रिपब्लिक भारत तो दिल्ली में बुल्डोजर चल जाता है तो सड़कों पे नेता उतर आते हैं लेकिन राजस्थान में बुल्डोजर चलता है एक के बाद एक हिंसा होती है लेकिन मजाले कोई एक सवाल पूछ ले हम सवाल पूछ है आज उन सभी लोगों से जो दिल्ली पर तो सवाल खड करते हैं उत्तर प्रदेश पर सवाल खड़े करते हैं लेकिन राजस्थान पर चुपी साथ जाते हैं मेमानों का परिचे गाद दो चर्चा को आगे बढ़ाऊंगी हमारे साथ खास मेमान जुड़ रहे हैं मारे साथ राजीव जेटलिया भरती जंता पार्टी के प्रवक्ता जुड़ रहे हैं हमारे साथ हिंदू धर्म गुरू आचार विक्रमादेत ये जुड़ रहे हैं हमारे साथ खास मदम से पाठीजी स्टूडियो से सीनर जॉर्लिस हमारे साथ जुड़ रहे हैं इसके लावा वरुन पूरोहित हमारे साथ जुड़ रहे हैं कॉंग्रेस के न आखिर भीलवारा में हुआ क्या है एक के बाद एक पास से छे दिन के भीतर दो घटनाएं हो जाती है लेकिन राजस्थान सरकार कुछ नहीं बोल रही है एक तस्वी दिखाते हैं आपको ग्राफिक्स के जरिये कि आखिर राजस्थान में क्या क्या हुआ है खास वर पर भीलवारा में एक शक्स जिसका नाम आदर्श है उसे चाकू घोपकर मौत के घाट उतार दिया जाता है बात ये कि राजस्थान में आखिल भीलवारा में जो हत्या हुई है उस पर सरकार चुपी क्यों साथ रही है शासर रगा इलाके में लड़के की हत्या हो जाती है लेक से 10 लोगों पर हत्या का अरोप है गिरफतारी अभी तक किसी की नहीं हुई है होगे गिरफतारी ये आश्वासन दिया जा रहा है हत्या की बात पूरे इलाके में तनाओ के इस्तिती है हलाकि कर्फियों लगा दिया गया है 24 घंटे के लिए इंटरनेट सेवा बंद हो गई ह तनाओ के इलाके में बड़ी संख्या में पुलिस बल तैनात कर दिया गया है और शांती बनाये रखने की आपी लोगों से पुलिस प्रशासन की ओर से की जा रही है हम लगातार आपको बता रहे है तीन आरोपी गिरफतार कर लिए गए है क्या वो इसमें शामिल थे क्या व प्रशासन पर भी और सरकार पर भी सवाल खड़े कर रही है अब तो कह जीजिए यहां गलती है कमी है सुधार करेंगे इमान लीजिए अनामिका जी गलती हमारी नहीं है हमने बिल्कुल प्रशासन हमारा चुस्त दुरुस्त है मैंने करावली के टाइम भी आपी के चैनल पर कहा था कि 33 जिलों में होगा क्योंकि चुनाव आने वाला है लेकिन सामाजिक समरस्तार सही शुनूता की कमी क्यों हो रही है भीलवड साथ कॉंगरेस की सरकार है इसलिए ऐसा कुछ नहीं है चापू की वादा हुए दुखत गटना है कि केंदर केंडर में आती है उन्होंने जाके मत्य प्रदेश से इनक्वारी करी कि रतलाम से सप्लाई हुई इसमें राहिस्तान का क्या दोश है लेकिन बीलवडा में जो एक हत्या हुई है दुखत है किसी की भी हत्या होना वह इस्ट्रीशीटर्स हो या यह वहाँ का हो जो असली बात है आर्थिक सामाजिक कारण है नावालिक ऐसी सब्सक्राइब करें कितनी हत्या हुई है उत्तर प्रदेश में कितनी हत्या हुई है फिर आम पूछे राजस्तान के भीलवारा में एक नवीवक को मौत के घाट क्यों उतार दिया जाता है कांगरेस बीजेपी की बात करते हो जब सरकार आपके हैं तो सवाल बीजेपी से थोड़ी पूछेंगे तुम्हें मान सकता हूं को आप कहते हैं महंगाई पर सवाल बीजेपी से पूछेंगे क्यों हो रही है करने की क्या हो शकता इस बात को हर बात में राजीव जिए पूछ यह सवाल राजस्थान सरकार क्यों पर वाही कर रही है क्यों पूछ रहे हैं यह सवाल बार बार आप लोग राजीव जी कि इस सब्सक्राइब कर देखा जाता कि उसका धरम क्या है अभी देखिए एक वेक्तिक बच्चे के मिलती हो गई और उसको यह इसनी शीटर करके समबोदित कर रहे हैं वह एक बच्चा अगर भो धरम बदल किया जाए तो उसके तारे गलत बीच मेरे नाम मत आपने कहां भी इसनी शीटर आपने परदेश के अंदर अपने परदेश के अंदर लोग लोग वेवस्ता नहीं समभाल पा रहे हैं और जिसक आपके बीच में कोई नहीं बोल रहा था ना मैं बार बार यह कहते हैं आप लोग तो जानते हैं सभी चैनल पर आचके क्या फॉर्मेट है एक इत करके बोलिए सबकी बात आने चाहिए हमारे पास समय है पूरा बोलिए अपने इसलिए पहले पूछा पिर भी आप बीट में बोल रहे हैं आप जानते हैं ना हम समय दे रहे हैं आप बोली आपने बात कहिए राजीव जी राजीव जी कहिए मैं केवल इतना ही कह रहा हूं देखिए आप कम से कम जले पे नमक मख्षड की एक पारिवार जो इस टाइम बड़ी दुखे दवस्ता से गुजर रहा है माता मना रहा है उसका बच्चा को गया आप उसे शिकर के संबोधित करें बदल दीजिए ना उसका नाम बदल के कम समय करें आपको लगता है कि हमारी जो हमारा दर्द वो जलके बदल दीजिए उसका नाम हिंदू नाम दूसे रखिए ठीक बात है अचारे विक्रमा देते हैं पूरी बात को आप सुन रहे हैं करें धरम जाती में सरक्क्राइब पर मदबाटिये मामले को एक बच्चे के हत्या हुई है हम मानते हैं लेकिन अब धरम में क्यों बाट रहे हैं इस चीज़ को कि एक संपरदाय ने मार दिया एक संपरदाय का बच्चा मारा गया पिछले एक महिने में पांच घटाना यह घट गई लगातार ऐक Keadaan की निदों लोग तुषटिकरान की नीती कियो नहीं कहिए यह घटना हो जाये चोव बलती से मानी जाती है कानून व्यवस्त्ता आपके हात में कानून दिकारी सामाज में आइसी व्यंदार गंदंगा करने वाले लोग उनको पता है हमारे लोग ऊपर बैटे थानेदार हमारा बैटा है तब जाकर और चोड होते हैं गलत बारे लुटेरे सुप्रीम कोर्ट पहुंच जाएंगे आदे घंटे के नदर उनकी जमानत हो जाएगी और तो और कोई पकड़ा भी जाएगा तो घेल मवल करके जिस पकार से एक नहीं है मैंने लिस्ट बना के आज देखी जालातार पीर कादरी आपकी बात सुन रहे हैं बहुत ध्यान से मौ तेके मैडम हर वो सरकार से हम सवाल करेंगे जहां पर घल्त होगा हमने तब्रेश के बहुत सरकार से सवाल किया था बहलु का चína करेंगे और आज भी राजिस्तान सरकार से हम सवाल करें गे क्योंकि आदर्ज भी किसी के आولाद थी किसी का बेटा था तो उसको इस तरीखे से मार दिया जाएगा तो हम उसकी ताहित खती ही नहीं करेंगे हर इनसान की जान जान होती है रहा सवाल कि इसको जैसे के संप्रदाइक ताक के माहौल में इसको तब्दिल जो करने की बात की जा रही है तो पॉलिस की इंफर्मेशन रिपोर्ट आने दीजे कि किस बिना पर इसका खतल हुआ खतल तो गलत है खतल जिस ताइस नहीं की जाएगी जो नेता पैठे है कादरी जी कादरी जी नेता पैठे है तर नेता का सबस्क्राइब जी आ रही हूँ कादरी साहब आपके कह रहे हैं कि जाच होनी चाहिए आकिर हत्या हुई क्यों है हत्या किसी भी कारण से हुई हो हत्या है कानून विवस्ता पर सवाल उठ रहे हैं पूछने चाहिए सवाल क्योंकि राजस्थान में पिछले 40 दिरों में कई मामले सामने आए हैं इस पर सवाल करूँगे आपसे मेहमन लगतार हमारे साजुने इस बीच आदर्ष की मा क्या कह रही है वो रोती भी लगती मा जो अपने बेटे की मौत पर सवाल पूछ रही है लेकिन जवाब नहीं मिल रहा है सुनिये जरा क्या कहा उन्होंने इस बीच पर सब्सक्राइब नहीं मिल रही है मायंग और इसुनिये में बातोगी मायंग तो मायंग को मैंने इस नंतनी घ्रथा है मायंग से पारकान मोग बिंसे कानि मा क्या है तो आदर्ष क्सक्राइब आपने गड़ती नहीं है अँप मामिदो स्कताश है और इसरस तो में वो आदर्ष कहना तर चला गया ठीक है, ठीक है, ठाना के चला गया तो वापस हमने उसे कॉल है तो उसने बोला, मैं आ रहा हूँ, तो थोड़ी दिर बाद आदर्श का महेंग के पास आदर्श का फोन आया था, कि महारा महेंग मेरे को मार जगड़ा हो गया है, तो फटा फटा मामा को लेके, फिर महेंग गय हुआ तो आपको देखरों न, एतनी छोटे से बात पे कारण कोई किसी को इस طो से चरुक्रíem सकता है क्या आज कहा सुनी तो किसी की पड़ोशीग्यु भी हो जाती है तो क्या पड़ोशी एक दूसरे को इस तरह से मारते हैं क्या और क्या उनके घड़ से उनको इस तरह की शिक्षा ही मिलती है क्या कि छोटी सी बात पर भी तुम लोग चिक्कू निकाल लो अदू हिंदू जागन मंच का मेंबर था मुझे क्या पता वह या क्योंकि मुझे तो कभी बताते ही यह बच्चे हैं बड़े अब 19 साल का है वो अपने फैसले खुद लेता है वो तो उसने मुझे बुला था ऐसी कोई बात होगी तो ममी मेरे साथ मेरी टीम वाले हैं आप प्लीज मतलब इतना सोचो मत इस बारे में मैंग नहीं भी यह बात बुली दी मतलब हत्या किसी भी मज़े ऐसी हुई आप हत्या को जस्टिफाई कर देंगे आप मेरे जुमले को छोड़ दी शुरूमे और इस बातां किसी भी चाहब है लैंगे किसा हुई एक चाहब इस लिभी दुड़ करेंगे और ये आदमी को खामूश बता इसको बहुत बोलने क्या दोते बिचार को सबरे बहुत बोलता है यह बिचारा हर जगा उड़ जाएगा, किसी को बोलने ने देगा, बनाई एगा, अरे क्या बोलने ने देगा, क्या बोल किया रहे है, यहां भी हिंदु मुस्वान कर रहे हैं, तो भाई, यह कह रहा हूं कि राजिस्तान गवर्नमेंट को चाहिए, इसके खिलाफ में सखसे के लिए, और मै इसके ही खिलाफ चुकादरी साहब, इसके ही खिलाफ क्यों, मेरा सवाल यह है, रिपब्लिक भारत सवाल यही पूछ रहा लगातार कि 40 दिनों में एक के बाद घटना है सामने आती है, यासमेन फारुकी, एक के बाद एक 40 दिनों में करॉली में घटना सामने आती है, जाता है भीलवाड़ा में हो जाता है भरत्पूर में हो जाता है फिर कहते हैं जाच करेंगे कारवाई करेंगे करॉली की घटना को डेड़ मने से उपर का बख बीद गया है अभी तक मेन आरूपी गिरफ्तार नहीं हुआ है यासमीन वारुकी देखिए इसको इस तरह का रंग देना मैं सही नहीं समझती कोई भी किसी को दुश्मनी में मार देता है और वहां पे सिर्फ दुश्मनी में मारा गया है वहां हिंदू-मुस्थिन की बात करना आग भड़काने जैसा है तिल्कुल गलत हुआ है किसी के बेटे को मारा गया है यह कोई इन जानी नुकसान हुआ है इनसा हम यही तो उम्मीद करते हैं ना इससे जाना कोई गलत है भाई यही तो सवाल हम करते हैं कि जब कबरेश को मारा जाता है तो रंग दिया जाता है जब आदर्श को रमेश को मारा जाता है तो क्यों नहीं सवाल पूछते हैं आप आप बात सुन लीजे पहले पूरी आप सवाल कर दो जवाब पुरा ले लीजे ना कौन के राय के खलत नहीं हुआ बिलकुल किसी की हत्या करना खलत है और किसी को किसी के को मारने का हग किसी नहीं दिया है लेकिन उसको हिंदू-मस्लिम रंग ले ले लिए के हिंदू-मस्लिम के वजासे हो ज़ा दुश्मन नहीं किसी को भी किसी से हो सकती है पशल में हो जाती है मसल्मानों था इतना थमास्चा क्यों cogma उधर थाम थे नहीं कर दूंशली यह जाती है तो मारे औरा प्लम ऑट भू einzige बिल्कों गिरिफ्तारी होना चाहिए जिसने मारा है उमीद करता हूँ कि जो लोग आज ये बात कह रहे हैं वो हर हद्पिया कि इसी लहजे में बात करें इसी तरीके से बात करें कि हम कभी आपके पर उंगली नहीं हुआ है एक चोर जिसको भीड पकड़ के मार देती है आप से कहते हैं कि वो मुसल्मान से केवल इसलिए मार दिया गया आपको ये नज़र नहीं आ है कि घृड ने एक चोर को मारा आपने का एक मुसल्मान को मारा और इसको आप मॉबलिंटिंग का नाम देते हैं इड के मौके के ओपर जब वहां पर पत्थर वाजी उसकी छुरे यहां जबार थी जिस पर देश के आप चर्फा कररें रजस्वान कभी इन लोगों ने उसके उस को फर उंगली नहीं उडाई है नमबर वन पर है देश के अंदर रेक के मामलों में राज तान नमबर वन पर दमीलेंफ जिसकी बाद बार बार करते हैं मुस्लिम और ठलिक इन्हें वालूम हो राज्व्पान पर कहते हैं इनके जो आला नेटा है वे इन तिके राजीव सर आ रही हूँ हर्श्वादन रिपार्टी वरिश्पत्र कर्भी हमारे साथ लगाता है जुणे सर सबसे आखरी में आपके पास आने का मकसद यही है कि आपने सब को सुन लिया सब की बात सुन लिया हर घटना को सामप्रदाइक रंग देने की कोशिश की जात थोड़ा सा तो यह समझ में आना चाहिए कि अखेर हत्या जब हो जाए तो उस वक बात करते वक्त हम थोड़े समवेदन शील दिखें राश्टी टेलिविजन चैनल पर हैं और दुर्भागी से अभी बहस में कुछ लोगों को मैंने बहुत समवेदन हीन तरीके से कहते हो जोधपूर हो भीलवारा हो हर जगह क्यों इस तरह की घटनाएं हो रही कि दो लोग आमने सामने आ जाते हैं दो वर्ग सामने आमने और जो सबसे बड़ी बात है कि अभी तक किसी में भी अपराध के आधार पर बड़ी कारवाई नहीं हो पाई है क्या करोली दंगों का मुख्य आरोपी वो अब तक पूरी तरह से उसको सजा मिल पाई क्या राजस्तान सरकार हाथ पैर मार रही है क्या जोधपूर के जो मुख करना नहीं चाहिए इससे बड़ी बेशर्मी कुछ नहीं होगी कि किसी की हत्या हो जाए और आप वो करें लेकिन जब आप उसके साथ गिनाना शुरू करते हैं तो आप ज्यादा बेशर्म नजर आते हैं जब आप तबरेज पहलू ऐसे धेर सारे नाम लेते हैं तो दरसल आ कादरे साथ इस पर कुछ कह रहे हैं मैं कादरे साथ से जवाब लूगे पर बरुन पूरोईट से सवाल है मेरा कादरे साथ कहिए हमारे पतरकार जी को खुश शरामाना चाहिए इस खिसम की गुफतगू करते हुए एक जिमेदार नागरिक है यहाँ पर बात हिंदू मुसल्मान की नहीं है यहाँ पर बात हो रही है मुडर की और हम यह कह रहे हैं किसी मुडर को आप हिंदू मुसल्मान मत कीजे मुडर तो मुडर है और मुडर गलत है हम किसी भी मुडर की ताइद नहीं कर रहे है राजिस्तान में जो मुर्डर हुआ सरकार उस पर सक्स सक्स एक्षन ले आपसी दुश्मानी के नाते हो या जगड़े के नाते हो किसी भी एतिबार से अगर किसी का खतल होता है तो वो इनसानियत के खिलाफ है मैं ये कह रहा हूँ तबरेस का नाम लिए बैलुका का नाम लिए तो आपको बड़ी तकलीफ हो गई और अभी जेकली साब करे रहे थे के चोर को मार दिया जाएगा चोर को मार दिया जा सकता है तो क्या इलियन पैनल को इस बात की इजादत देता है के चोर को मार दो तो इसी तरीकते खतल गानइढ़तियी करो इतना पूलज़ी आप कहते कहते हैं इतना क्यों कमजोरी है अब कहा एर को आफ जो पत्रकार नीकर अब पर इन इस बहुएस की शुरूआज से ले कर अभी तक आप वही अटके हुए हैं अभी भी आप कतल की पुर्ण आपको अपने पत्रकार बोलने के लिए शरबाना चाहिए आप संप्रताइक ता प्हलाते हैं आप पत्रकार का काम यह नहीं होता आपका काम है अपनी जिम्धारी नहीं निभाँ पारे है कादरी साहब यही सवाल तो बाप पूछ रही है क्यों होता है कि छोटे छोटे बात पेचा को निकल जाती है वही तो उनकी माभी सवाल पूछ रही है है आरे में झिसने नEr स्ट्पीह मिडर कि कि हम उसको निंदा कर रहे हैं हम आप को शचांटी मिले आप यहां पर क्या चलाना है क्या जाना क्यारे कि उगला है आप क्षांटी मिले कि है आप टकी मिले क्या आप रहे हैं कर रहे हैं आप बच्चों को शांती सिखाएं आप शांती सिखाएं आपका काम यहीं सवाल पूछने हो चालिस जुरों में कई घटना सामने आती है करॉली की घटना को महीनों बीच जाते हैं अभी तक मुख्यारों पे गिराफ्तार नहीं किया जाता है जोद्पूर की घटना को लेकर कारेवाई की बात आप कहते हैं मुख्यारों पे अभी पर पकड़ा नहीं गया है करॉली में कारेवाई कोट की आदेश पर की जाने की बात कहती है कि जो लोग इस मामले में शामिल थे उनकी संपत्ती को कुर किया जाएगा मतलब आप सरकार से गोहर नहीं लगाएंगे हर चीज़ के लिए कोट के पास जाएंगे कोट का दर्वाजा कटकटाएंगे वहाँ से नियाई मिलेगा फिर सरकार है क्यों जनता ने चुना क्यों है फिर आपको अने मिका जी आपने कई प्रशन पूछ लिए इसके अलग-अलग पहलो है मैं पहले जैटली साहब ने कहा राइस्तान के क्राइम रेट के बारे में सबसे ज़्यादा कन्विक्शन रेट अगर इंडिया से ज़्यादा है तो राइस्तान में और फाइयार मेंडेटरी है इस दुखत है क्राइम कोई भी हो तो गलत है लेकिन क्राइम हो के हो रहा है अभी अधस जी क्यह हो रही यह हर बात को यह यह आर्थिक और और economic और social value इस पर discussion होना चाहिए कि नावालिक बच्चे चोटे-चोटे बच्चे हर बात पर जगड रहे हैं चाकू निकाल रहे हैं हत्या कर रहे हैं इसके पीछे क्या कारण है इसके चर्चा होनी चाहिए इस में यद प्रकार का क्राइं सोसायिटि कैसे बने स ні Rub game और यां अगलाने की पीजा करें ली exercise चाहिए कि आपका रियक्शन जरूर लोगी लिकिन ये समझना बहुत जरूरी है कि पिछले दिनों आखिर राजस्थान में कब कब कौन कौन सी घटनाई हुई है मेरे साथ वरिश पत्रकार लगातार जुड़े हैं उनको भी देखाते हैं उनका रियक्शन नुगी में कि आखिर राजस्थान में हुआ क्या है कब कब राजस्थान में बवाल कब कब हुआ है ये आपको दिखा देते हैं पहली घटना दो अप्रेल को कराउली में होती है इसी साल लगातार में इस बात का जिक्र नसी लिए कर रहे हैं क्योंकि राजस्थान में एक पैटरन सा बनता जा रहा है और एक तरह की हिंसाएं सामने आ बात कर रहा था और ये बड़ा ठीक के आपने दिखाया और एक बात में बताओं कि राजस्थान का इतिहास नहीं रहा है ये इस सरकार के कारेकाल की नाकामी है और जो कुछ हो रहा है बहुत क्लियर कट पैटरन है आप अगर देखिए तो करौली के बाद जिस तरह का बयान आया जो अशोग गलोत कर रहे हैं कि मुदी जी और शाय जी अपील कर दें मुख्यमंतरी आप हैं अपील वो कर दें तो ठीक हो जाएगा जोधपूर के बाद क्या बयान आया और सबसे बड़ी मुश्किल है कि अगर सरकार डिनायल मूड में है इतनी धेर सारी मुश्किलों जो यहाँ पर जरा कि कि सारे किसी एक मा जिनके आंखों से अशु लगाता निकल रहे हैं वो परेशान हैं रो रही हैं और लगातार देहल रहा होगा सर। मैंने तो अनामेका जी आइस बात का उधारन किया ना भी आपको कि वो खुद ही पूछ रही है ऐसा क्राइम युवाओं में बढ़ कैसे रहा है उस पर चाचा हो नहीं रही है कांगरेस का फेलेर है अरे यूबी में दिल्ली में अगर होता है तो अमिस्या जी फेलेर और नहीं है का जानबूत के राजनेतिक व्यवस्ता करते हैं डिवेट के कि बनाएं अगर हम दोशी हैं तो मानेंगे ग्रह मंतराले को क्या दिक्कत है ग्रह मंतरी जी को कमेटी बनाओना आप परते हो के सिमांग आप तो डिटेंड करते हो प्रिहिंगा गंदी नेंक पूरा इंदूस्तर राहिस्तान में कहीं जा सकते हैं आप ने रोका इली गली कि तस्पीर को नहीं गया करोणी तो हम खुद मौझूद थे जब ता गाड़ी में भरकर लेकर गया थे विद्वी के करता हुआ लग्त पर लेकर करते हैं क्यों पर प्रणी करते हैं में इस बात के लिए है रान हूँ कि कम से कब मैं पहली बात देखरा हूं कि किसी पार वक्ता जो है उसने इमानदारी से इस बात को कबूल तो किया कि हमारे परदेश की अंदर जो डेटा मैं प्रड्यूस कर रहा हूँ दलितों को लेकर के, बलातकार को लेकर हत्याओं को लेकर, वो खुद कह रहे हैं कि ये बात सथ है, कि ऐसा ही है लेकिन वज़ा दिखी, वो जो दूसरी बता रहे है कि हमने F.I.R. मेंडेटरी कर रही है बतला करा F.I.R. मेंडेटरी कर रहे है तो आकड़े सामने आ रहे है तो ये बुरी परिस्तिती से रायस्तान गुदर रहा है किसी परदेश का परवक्ता अगर इस बात को कबूल करता है तो इसको उसकी दाद देनी चाहिए उस परवक्ता की दाद देनी चाहिए दूसरी बात मैंने आप से कहा आश्वादी की खिलाफ़त में जो आखो कभी-कभी हम नहीं रखते हैं परदेश की देखना परवक्ता इस बात को रख रही है जो आपके अपने नेता और परदेश की जनता उसको भी नेकड आइस से देख पा रहे हैं कि क्या मेरे परदेश के अंदर हो रहा है इसके उपर तो चड़का भी नहीं बनती मुद्धा यहां पर केवल इतना है कि पिछले दोर में आप देखिए चाहे वो हिंदू-बुसल्मान की लडाई हो जो आपने देखा कैसे चाकों तो घोपा गया चाहे वो भीलवाले की बात हो भरतपुर की बात हो चाहे राजगान की बात हो हर जगहाँ पर यह सरकार केवल तुष्टी करण की राज़ीती के चाहे आप देखिए राजसाम के अंदर बोला कि जब पूरे देश के अंदर लाउड स्पीकर उतर रहे थे तब अशोक गैलाउट साहब ने का लाउड स्पीकर की आवाद पेट करें और सड़क पर बैठके नमाज बढ़िये और जैपूर जैपूर की तस्वीर तो हमने दिखाई थी कि किस तरह कैसे लाउड स्पीकर को लेकर कई लोगों ने सवाल किया था लेकिन उसके बाद भी सरकार्ण उसके लेकर कोई कदम नहीं उठाए थे आचारिया जी अचारिय विक्रमाज जी आवास पहुच रही आप तक मेरी जैपूर में जब सड़क पर नमाज पढ़ी गई लाउड स्पीकर लगा दिया गया और बाकाइदा मंत्रियों ने ये इंतजाम देखा कि भले शहर अस्तव्यस्त हो जाए लेकिन कहीं भी नमाज पढ़ने में कोई मुश्किल न हो दिल्ली जैपूर हाइवे पूरी तरह से ब्लॉक हो गया मुझे लगता है ये एक संदेश सरकार देती है और जब इस तरह का संदेश देती है कि करोली के बाद शोभाय आत्रा बंद हो जाएगी आप नियम कानून से चलेंगे लेकिन जब नमाज पढ़नी होगी तो आप कहेंगे कि सड़क पर आ जाई लाउड स्पीकर लगा देते हैं सांगानेरी गेट से लेकर बढ़ी चोपल चोटी चोपल सब जब जब जेगे के रास्ते बदल देंगे तो ये असर डालता है अभी कॉंग्रेस के प्रवक्ता पूछ रहे थे न कैसे ये सब होता है ये असर डालता है इस से ज़्यादा कुछ नहीं दिखता कि आप कैसे कोई सरकार किसी के पक्षविया विपक्ष में काम करें। मस्धित अगर पूरी फुल हो जाए तो रोट पर नमास पड़े तो हिंदू उसके लिए अपना आचल रखे उसको धूप ना लगे। ये अपने अख्तेदार के लिए अपनी गर्दियों के लिए ये हिंदू मुस्लिम कर रहे हैं। हर वो काम जो गलत है उसके मुकाली पर चाहिए वो कोई तरे इस बात कर स्वागत होना चाहिए यास्मीन वारू की है क्या हमारे साथ? यास्मीन जी है क्या हमारे साथ? यास्मीन जी हमारे साथ? जी हमारे साथ? लेकिन खुत्व मिनार पर जाकर कोई वेक्ती अगर ओम का अरे बढ़का हो क्या है आप मुझे पता हैं आप के लागे से नहीं निकलनी चाहिए और तो और अभी आपने कल जो व्यवस्ता देकि जी हमारे साथ? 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 अब जब एक की बादे खुलासे हो रहा है तो आईएस पूजा सिंगल को गरफतार कर लिया गया है पूजा सिंगल जिनके पास अकूच संपत्ती है यह वो आईएस हैं जो कम उम्र में आईएस तो बनती हैं लेकिन उसके बाद इनकी अलग-अलग सरकारों में किसी की भी सरका हो जारकंड में इनकी अलग-पैठ है उस सरकार में और हर बार इनका दब-दबा रहता है वही सवाल के आकिर पूजा सिंगल को इतनी पावर दी किसने हमारे से होगी अनूप राची से इस वक्त समासाथ पॉन लाइन पे जुड़ रहे हैं अनूप लगातार खबर पे नज लेकिन अभी तक ऐसी कोई पुख्ता जानकारी अंदर से नहीं आई है अभी पूजा सिंगल अंदर है पुलिस की तैनाती भी अंदर है पुलिस के लोग भी मौजूद है जो इस्तिती लग रहे हैं अब आपको तस्वीरें पर दिखा रहे हैं आप देखें ये तस्वीरें एक तरफ कि तरह से पुझता जोई थी उनके पति जिनका बड़ा अस्पताल है उनसे भी पूझता जोई थी आखिर इतनी संपत्ति आई कहां से नोटों कि गड़्डी बरामद होती है घर से जार्खन मालग लग जगाओं पर उनकी संपत्ति के बारे में जानकारी मिलती है जिस तरह से एक के बाद एक लगातार पूजा सिंगल को लेकर खुलासे हो रहे थे इस बात क्यों मीत थी कि जल्दी पूजा सिंगल को औरिस्ट किया जा सकता है क्योंकि उनसे भी पूछतात में कई मौत्रपूर्ण जानकारियां मिल सकती है पूजा सिंगल जो ये बता सकती है एडिको की क्या जारखन के अलावा और दूसरी जगों पर भी इसी तरह किसे उनकी संपत्ती है अब उन्हें गिरफतार किया गया है खनन सचिव जारखन की पूजा सिंगल को गिरफतार किया गया जानकारे मिलती है कि अकूट संपत्ती है उनके पास यह तस्वीर भी आपको दिखा रहे हैं देखिए वो नोटों की गड़ी है पिछले दिनों हमने आपको और भी तस्वीर दिखाई थी कि किस तरह से उत्तर प्रदेश में एक व्यापारी के कलाफ कारेवाई होती है और जी नोटों की गड़ी मिलती है अकूट संपत्ती पता चलती है पूजा सिंगल को गिरफतार किया गया है अनूप लगातार हमारे साथ जुड़े हैं जी अनूप अभी शेक नहीं पहुचे थे उनके पती अभी शेक जा लेकिन दोपहर कली धाई से तीन बजे के बेच वह भी पहुचे तब से कयास लगाया जा रही थी कि शायद आज गिरफतारी होगी लेकिन अब जो जानकारी मिल रही है कि उनको औरेस्ट कर लिया गया है इसी एड़ कि अभधी भी खत्म होने वाली है और अगर उनको यहां से लेकर जा जाएगा हम कोशिच करेंगे पूछने की बातचीत करने के कोशिच करेंगे बड़ा स्केंडल था उनके पीछे मन्रेगा से जुड़ा था चत्रह में डी सी ती वहां भी स्केंडल हुआ उसके बद पलाम आज उनको सस्पेंड नहीं किया गया यह भी जानकारी है अब पूजा सिंगल को लेकर लगतार अनुपिया जानकारी मिलते रहे कि सरकार किसी भी पार्टी की हो लेकिन पूजा सिंगल का रुतबा कभी भी कम नहीं हुआ है यहां तक की सवाल यह भी पूछे गए कि अखर क पर काभी रहरा आब भी वर्तमान में देखे ऐ, खान सचीव के अलाया वह इंडस्ट्री सेकरटरी भी थी, JSON-डीजी की वो चेरिमें भी थी, अब समझे खान वो विभाग जिसकी वो चेरिमें भी है एजेसम्डीसी के और उसके बाद सेक्रेटरी भी होती है वहीं से यह मामला हमन सुरेंज से भी जुड़ा हुआ देखे आज अगर गाज गिरिया पूजा सिंगल के उपर तो आप कई मामले सामने आएंगे चाहे वो खूंटी का मामला जान मनरेगा से जुड़ा जिस पर ज बड़ी के आरोप लगे थे उसकी भी जांच होगी और इसके अलावाद जो भी अनिमितिताएं हैं जो कैश मिला है उनके पती के सिये से उसे लेकर भी पूस्तास की जाएगी जो जानकारी मिल रही है एटी का दफ्तर है और इसी दफ्तर के अंदर अभी पूजा सिंगल मौ लेने की कोशिश भी एटी करेगी और उसके बाद फिर से पूस्ताज का सलसला शुरू होगा हम आपको तस्वीरे दिखा रहे है एक एक बड़ी ख़बर के रूपे भी हम इसे कह सकते हैं कि पूजा सिंगल को डिटेन कर लिया गया है और देखें एटी दफ्तर के बाहर लगा सकते हैं कि अंदर हल्चल बड़ी हुई है पूजा सिंगल के गरफतारी पुखता हो गई है कि यहां उनको गरफतार किया गया है अब उन्हें जो आगे की प्रोसेस है जो कारवाई है या तो सद्रस पताल ले जाएगा मेडिकल टेस्ट के लिए उसके बाद उन्हें क जलवा उनका रुद्वा हमेशा कायम रहा अब जब पूजा सिंगल को गरफतार कर लिया गया है जिस पूजा सिंगल का जित्र लगातार आप भी करते रहे हैं क्या उसकी बारे में कुछ पता चल पाएगा बिल्कोल ये तो राज अब खुलेगा क्योंकि एडी ने अधिकारिक तोर पर ये नहीं बता है कि पूजा सिंगल ने क्या-क्या जवाब दिये हैं क्या-क्या बाते उन्होंने बताई क्या-क्या राज खुला है लकिन जाहर तोर पर अब तमाम जो एंगल है पुलिटिकल ए एक राज खुलेंगे पूजा सिंगल खुद बताएंगे कि आखिर कौन कौन से लोग है यह संपत्ती अकुद संपत्ती आखिर आई कहां से अभिशेक जा जो यह दावा कर रहे थे के टेश्ट करोड का लोन उनके अस्पताल के उपर में है और अस्पताल की किमत लगबग एक 120 करोड के आसपास में है वो राज भी उगला जाएगा वो भी राज बाहर आएगा कि आखिर यह पैसे आए कहा से क्या गलत तरीके से पूजा सिंगल ने जो पैसे कम है उसका इन्वेस्ट में हुआ जो जमीन खरी दी गई जो फ्लाट कर दे गए उसमें इन्वेस्ट हुआ यह तमाम बातें अब साफ होंगे अनामिका अभिशेक उनके पती को लेकर अनुप कोई जानकारी मिल पा रही है क्योंकि उनके पती को और उनको साथ ने पूस्टाज के लिए बुलाया गया था बिल्कुल आज सुबे मैं आपको बता होने मिका सुबे सवाद दस बजे के आसफास पूजा सिंगल पहुच गई थी बिल्कुल पूजा सिंगल पूजा सिंगल आ गई थी पूस्टाज के लिए लेकिन अभिशेक उनके साथ नहीं था हम यह उमीद करें का अभिशेक को बुलाया जाएगा जानकारी मिल यही थी का अभिशेक को बुलाया जाएगा लेकिन अभिशेक तीन बजे के बाद पहु किसी सब्ता या सरकार या किसी सिस्टिम के खिलाफ नहीं हूँ मैं उन लोगों के खिलाफ हूँ जो इंसाफ की आवाज दबाना चाहते हैं मैं उन लोगों के खिलाफ था और हूँ और रहूंगा कि आपको एक पक्षे वो कहता है कि भाई आपको जूट परोसा जा रहा है कोई आज या कल से नहीं सदियों से सदियों से भी पहले से सिकंदर और पोरस की लड़ाई याद है आपको दर्शुकर मैं आपसे पूछता हूँ आज सिकंदर और पोरस की लड़ाई याद है कि नहीं पूछता है भाई हम सब को पढ़ाया गया कि सिकंदर जीता और पोरस हारा क्या पढ़ाया गया अगर गलत बोल रहा हूं तो बताई क्या यह नहीं पढ़ाया गया हमें सिकंदर और पोरस की रडाई में जिए ग्रेट सिकंदर वन और भारती एसमराठ पोरस हार गए थे लेकिन फैक्स जब निकाले जाते हैं तो उनको काउंटर किया जाता है भाईया पोरस जीता था सिकंदर नहीं अलग अलग हिस्टोरियन अलग अलग फैक्स लेके आते हैं तो आज ये डिबेट है मैं चाहता हूँ मेरे एक गैस आ जाया है बिल्कुल बैट जाया है मैं अगले दो मिनट में चुलू कर रहा हूँ ये एक असलियत है तो एक पक्ष वो जो ये कहता है कि भाई जूट परोसा जा रहा है एक के बाद एक और दूसरा ये कि आज दूसरा पक्ष ये कहता है कि भाई आज ताज महल का नाम आप कुछ और रखना चाहते हैं कुत्व मिनार का नाम आप मतलब ताज महल को कुछ और रखना चाहते हैं कुत्व मिनार का नाम कुछ और रखना चाहते हैं ग्यान वापी मौस्ट का चल रहा है महां मंदिर था तो ये सब जान बूच के हो रहा है और उनका ये कहना है कि बेसिक मुद्दे से ध्यान हटाने के लिए और आए लेकि इन जो दूसरा पक्ष है दोनों पक्ष होंगे आज डिबेट होनी चाहिए फैक्स पे वो ये कहता है कि भाई सिकंदर और पोरस की लड़ाई से लेके ताज महल तक कुतुम मिनार तक फैक्स को और्टर किया रहा है ग्यान वापी मौस्ट के क्या है वो कहते हैं जब वहां से अगर स्वास्तिक आया वहां पे स्वास्तिक बना हु है वो कहते हमसे मत पूछो अब अपना फाइंडिंग करा लो कुतुम मिनार के वहां से वो कहते हैं भाई ब्रह्मा विश्नु महेश की मूर्तिया निकल रही हैं अपने आप चेक करा लिजे कितने साल कितने दशक नहीं कितनी सदियों पुरानी है तो दूसरा पक्ष कहता है देखो तुम यह सब कर रहे हो भड़काने के लिए का तुम यह सब जानबूच के कर रहे हो इसलिए कर रहे हो क्योंकि तुम्हारे पास कोई और में दून लेकिन फिर काउंटर आता है वो कहता है अगर मैं गलत हूँ तो तुम भागते क्यों अगर मैं गलत हूँ तो तुम चीज खराब हो गई है उसके उपर आप कुछ लगाते रहे लगाते रहे लगाते रहे लगाते वो यह कहता है कि जूट की इतनी परते हैं कि अंदर असलियत जो है वो किसी को पता ही नहीं 10 साल 20 साल 40 साल भाई facts तो भाई है कब पता लगेगा जब सर्च होगी न्यूट्रल एजिंसी से करा जो ना इदर की हो ना उदर की एक से ना करानी हो दो से करानी हो दो से करा लीजे तीन से करानी हो तीन से करा लीजे लेकिन जाच से परहेश की चाहें वो ग्यानगापी की बात हो चाहें वो कुतुमिनार की बात हो ताजमेहल की बात हो मैं इस देश से एक बार फिर वादा करता हूँ कि सच के लिए रिपब्लिक की लगाई कभी कभी जोर नहीं हूँ क्योंकि हमारे लिए राष्ट सर्व परी है रिपब्लिक के खिलाफ साजी श्रस्रेवाले हमेशा हर्थ रहेंगे मैं एक बार जरा तस्वीरे दिखाना चाहती हूँ मैं एक बार तस्वीरे दिखाना चाहती हूँ हाँ हाँ मुझे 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 साथ मैं एक बार तस्वीरे दिखाना चाह रही हूँ अंदर की तस्वीर है जो इतिहासकार ने हमें दिखाई अनुपमा को दिखाई और वो तस्वीर देखिए वहाँ पर हिंदू देवी देवताओं की मूर्तियां उके रही है ये तस्वीर सामने आई है और इसमें आप देखिए कलाकृती जो बनी हुई है और हिंदू देवी सेवताओं की मूर्तियां उसमें उकेरी गई, तूटे मंदर के अफशेश उसमें भरे गए, इतिहासकार बताते हैं कि मंदर जब तोड़ा गया, उसके बाद उसके अफशेश ठहखाने में भर दिये गए, और ठहखाने में मंदर वाली ही कलाकृती है, मंदर वाली ही कलाकृत मैं चाहती हूं सरवर्ण साब आप जाए इधर इधर इसले चाह रही हूं कि आप आएं क्योंकि इन तस्वीरों पर हम बात करना चाहते हैं एक बार आएंगे क्योंकि तहखाने में यह जरा देखिए यह ज्यानवापी तहखाना है अब इसको खोलने की मांगो रहे हैं जरा आप इधर खड़े हो जाईए अब मुझे बताईए सरवर्ण साब यह भगवान की मूर्तियां हैं अंदर अब यह बताईए कहरें तहखानों दूसरी तस्वीर भी दिखा दीजे यह ज्यानकूप है यह ज्यानकूप जहाँ पूजा होती रही थी पहले से पहले से होती रही जरा अब थोड़ा से इधर हो जाईए सरवर्ण साब क्योंकि आपकी तस्वीर देखिए पूजारी कर रहे है यह ज्यानकूप जहाँ जिनको पूझते रहें अब बताईए ये क्या नहीं है मां का अधिकार नहीं है मैं पहले भी आपके चैनल पर बोला था आज फिर बोल रहा हूं यदि गवरी शिंगार के पूझा को किसी ने रोका और आप करें 1991 तक चल रहा था तो निर्बाद चल रहा था कोई बाधा नहीं तो ये बंद किसे ने कराया ये तो अजीज खांसा पताएंगे चार की दौरान बंद हुआ यह उपन्द हुआ बाद के जो चीजह जो चीजह सोतंत्र भारत में अपनी बात कर रहा भारत में अब जिस प्लेसे उफ वर्षिप एक्ट का बार बार हवाला दिया जाता है वो 15 तुम्हारा धर्म या राश्टधर्म और मैं कहूंगा और मैं कहूंगा मेरे लिए भारत पहले आता है राश्टधर्म पहले आता है तुम्हारा धर्म पहले आता है आईश्वरिया आपने अभी जो प्रारंभीक में सारी बाते कही मुझे लगता है अगर दर्सकोन और अस्रोताओं ने जिसे सुना होगा तो उनके बहुत सारे डाउट्स क्लियर हो गए होंगे और यहां जो भी बिद्वान बैठे हुए हैं चाहे मुस्लिम स्कॉलर हैं चाहे राजनेटिक पार्टी के हैं या सादू हैं वो सब इस संबाद में भाग ले रहे हैं बात ज्याजवापी की हो बात राम मंदिर की हो बात कृष्ण जन्म भूमी की हो बात कुतुब मिनार की हो बात ताज महल की हो या बात तीस हजार उन्धर मस्थलों की हो जब भारत की बाहर से आये हुए आकरानताओं ने भारत की ऊपर लूट पार्ट मचाते हुए यहां पर भर्म का परिवर्थन कराते हुए और भारत के मूल संस्क्तिन और मूल आत्मा सनातन संस्क्तिन के मंदिरों को बिध्वन्थ करते हुए उनके प्रतीशचों को उनचाहते हुए तब इस नियुक्ट में कि सब्सक्राइब नहीं हुए उन लोगों के खिलाफ हूँ जो इंसाफ की आवाज दबाना चाहते मैं उन लोगों के खिलाफ फार हूँ और रहूंगा सिकंदर और पोरस की लडाई याद है आपको दर्शो मैं आप से पूछता हूँ आज सिकंदर और पोरस की लडाई याद है कि नहीं पूछता है हम सब को पढ़ाया गया कि सिकंदर जीता और पोरस हरा क्या पढ़ाया गया गर गलत बोल रहा हूं तो बताई क्या ये नहीं पढ़ाया गया हमें सिकंदर और पोरस की रड़ाई में लेकिन फैक्स जब निकाले जाते हैं तो उनको काउंटर किया जाता है भाईया पोरस जीता था सिकंदर नहीं अलग-अलग हिस्टोरियन अलग-अलग फैक्स लेके आते तो आज ये डिबेट है मैं चाता हूँ मेरे गैस आ जाया है बिलकुल बैट जाये था मैं अगले दो मिनिट में चुलू कर रहा हूँ ये एक असलियत है तो एक पक्ष वो जो ये कहता है कि भाई जूट परोसा जा रहा है एक के बाद एक श्रिंगार गौरी की पूजा एक दिन नहीं पूरे साथ क्या कोट देगा ज्यानवापी में पूजा का धिकार आ गई है फैसले की घड़ी देखिए महा भारत बेरे साथ शाम पाँज बचकर सत्ता वर्द जारकंट की खनन सचे वाई एस पुजा सिंगल किरफतार आची में 16 गंटों की पूस्ताच के बाद ईडी ने की गिरफतारी पुजा के गड़ से बरावदू लेते 25 करोड कैश काशी के ग्यानवापी सर्वे में बाद पर सुनवाई पूरी कोट कल दुपहर में जुनाएगा अपना फैसला इंदू पक्षने की शाही मस्जिद के देखाने के सर्वे की मांग देश द्रोकी धारा पर सुप्रीम कोट का अडेश खा देश द्रोकी धारा में दर्ज ना हो केस धारा 124 ए पर दुबारा हो विचा करनाल से किरफतार आतंकियों का बड़ा खुलासा का पाकिस्तान से आतंकी रिंडा भेज़ता था विस्पोटा को ट्रक्स दो फरजी गारियों की आरसी भी बरावाद दिली वे अतिक्रमण पर फिर चला बुल्डोजर लोदी कॉलनी घिटोरनी अरजयन गर्ड सी लंपूर समेत का इलाकों में हुई कारवाई जमू कश्मीर में दो जगाओं पर मुट भेड जारी बांदी पोरा में सुरक्षा बलोने कातंकी को किया धेरन अंतनाग में सुरक्षा बलोने आतंकीों को खेरा नमश्कार आपके साथ मैं उस उचरतक उक्रेती आप देख रहे हैं महाभारत और आज महाभारत में बात होगी ज्यानवापी के उस फैसले की जो अब कल आने वाला है कल दोपहर बारा बजे घ्यानवापी विवाद को लेकर फैसला आएगा लेकिन आज महाभारत में मैं सीधे सीधे सवाल पूछ रही हूँ कि घ्यानवापी मंदिर या मस्जिद और यह सवाल इसलिए क्योंकि ज्यानवापी मंदिर या मस्जिद इस सवाल का जवाब आज हम महाभारत में जानने की कोशिश क्यों कर रहे हैं हम आपको ज्यानवापी को लेकर ऐसे सुबूत दिखाएंगे और ऐसी गवाही दिखाएंगे जो चीक-चीक कर कह रही है कि महां मंदिर ही था हिंदू पक्ष 1858 की तस्वीरों को दिखाते हुए दावा कर रहा है कि उस वक्त महां मस्जिद का कोई नाम निशान नहीं था नंदी भग्मान की मूर्ती जिसका मुखादी विश्वेश्वर शिवलिंग की तरफ है सुबूतों के जरिये हिंदू पक्ष दावा कर रहा है कि महां हमेशा से मंदिर था लेकिन विवाद इस बात को लेकर नहीं है आकरांताओं ने मंदिर पर कबजा करके उसकी पहली मंदिर पर मस्जिद बना दिया विवाद इसको लेकर भी नहीं है मंदिर मस्जिद विवाद पर अगर इतिहास के पन्ने पल्टे जाएं तो बहुत ही स्यास सच क्या सामने आ सकता है सवाल ये है और क्या यही वज़ा है कि इस सर्वे को लेकर इतने सवाल उठ रहे हैं क्या इस सच को स्वीकार करने में क्या कुछ लोगों को दिक्कत होगी। सब जानते हैं कि ग्यानवापी का अस्तित्व वहाँ खड़ी मस्जिद से काफी पुराना है। फिर सर्वे को लेकर मुस्लिम पक्षने विरोध क्यों जताया इस पर सवाल उठ रहे हैं। महा भारत में वही सवाल उठाऊं। में सुप्रीम कोट की ही गाइडलाइन्स का उलंगन है। जो 1991 तक होती रही थी उसका फिर से अधिकार देना क्या इतना मुश्किल हो गया कि मामला अब सर्वोच दालक तक चला जाएगा। और क्या सुप्रीम कोट में मामला जाएगा तो देश एक और बड़ा विवाद देखने वाला नहीं है। इसी पर महभारत। पहली गवाही दिखाने जा रहा है। और 1858 की तस्वीरों में मस्जित कहीं नजर नहीं आता। दूसरी गवाही सोहन लाल बर्मा पहले याचिका करता। ग्यानवापी मामले पर पहले याचिका करता सुहन लाल बर्मा का दावा है कि आज भी मस्जित के गुंबद मंदिर की दिवारों पर ही बने है। वो तस्वीरे दिखाते हुए बताते हैं कि मंदिर की अफशेश, मंदिर की दिवारे साफ नजर आती है। आगे सुहन लाल बर्मा का ये भी कहना है कि 1937 में जब पहली बार सुन्वाई हुई थी तो कोट दे केवल तीन लोगों को ही नमाज पढ़ने की इजाज़त दी थी। लेकिन अब कोट के उस फैसले की अवमानना हो रही है। ये मंदिर का हिस्सा है देखिए उपर सफेद वाला जो है ये मस्जिद का हिस्सा जोड़ा गया है। इसी के उपर जोड़ दिया गया है। ये मस्जिद की न्यू नहीं है। न्यायले में निरणे हुआ है कि इस मस्जिद में तीन लोग नमाज पढ़ने का लिकारी होंगे लेकिन आज इतने मस्जिद में नमाज पढ़ते हैं यह माननी न्यायले का घोरतम अपमान है नमाजिक कारकरता आर्पी सिंग ने हमें पुराने मंदिर की कई तस्वीरे दिखाएं वो तस्वीरे भी दिखाएं जिसमें कलाकृतियां साफ नजर आती हैं और यह तस्वीरे अपने आप में ज्यानवापी के मंदिर होने की गवाही दे रही हैं आर्पी सिंग में कहा कि तह इस तहखाने के अंदर चलने दो, ताला खोलो और हम उसकी भी वीडियोग्राफी करेंगे, उसके भी सबूत दिखाएंगे, और 100% मेरा दावा है, इस तहखाने में जो भी औसेस रखे गए हैं, जो भी कलाकृतियां उस पे बनी हुई टूटी-फूटी दिखती हैं, बरतमान में जो मूल स्ट्रक्चर खड़ा है, उसमें भी वही कलाकृतियां है, इंदो पक्ष जहां लगातार सुबूतों के जरिये ग्यानवाफी में मंदिर का दावा कर रहे हैं, वही मुसलिम पक्ष के वकील कह रहे हैं, कि सर्वे को लेकर कोई विरोध नहीं था, वकील का कहना ह ये प्लेस व वर्शिप अक्ट से साफ है, कि हर जगा पर सवाल उठाना सही नहीं। ग्यानवाफी विवाद में सर्वे को लेकर कोट गुरुवार को अपना फैसला सुनाएगी, लेकिन उससे पहले हिंदू पक्ष जहां सुबूतों के जरिये अपना दावा मजबूत बता रही है, वही मुसलिम पक्ष 1991 के प्लेस व वर्शिप आक्ट की दुहाई दे रहा है विवाद में सर्वे को अपने महमारों का परिचे कराऊं, उससे पहले आपको बड़ी ख़बर बता दू कि ज्यानवापी को लेकर हिंदू पक्ष का बड़ा दावा सामने आया है, हिंदू पक्ष का कहना है कि प्लेस वर्शिप आक्ट लागू नहीं होता है ज्यानवापी वो कह रहे है कि अभी तय ही नहीं है कि ज्यानवापी मंदिर है या मस्जिद, बड़ा सवाल, आज बड़ी ख़बर आपको ये बता रही हूँ कि आज कोट का फैसला कल दुपहर 12 बजे आएगा, कोट का फैसला सर्वे को लेकर और कोट कमिश्टर को लेकर आएगा, लेकिन उससे पहले हिंदू पक्ष के वकील कह रहे है कि प्लेस ऑवर्शिप आक्ट यानि कि पूजास्तल अदिनियाम 1991 तो ग्यानवापी पर लागू नहीं होता, क्योंकि ये तय नहीं है कि ग्यानवापी मंदिर है या मस्जिद, जड़ा सुनिए पहले मंदिर है कि मस्जिद है, आपका मस्जिद डिसाइड नहीं हमारा मंदिर डिसाइड नहीं है, कैसे लागू होगा उस पर और लगातार इस विवाद में आप Places of Worship Act देख रहे हैं और इसलिए मैं आपको बता रही हूँ, जो वकील है हिंदू पक्ष के, वो कह रहे है कि Places of Worship Act लागू नहीं होता है, ये Places of Worship Act यानि पूजा स्थल अदिनियाम 1991 में कॉंग्रस सरकार ने इसे बनाया, और ये 1991 मे बाद के धार्मिक स्थलों में बदलाव नहीं होगा, ये कानून ये कहता है, यानि अलाजादी के बाद, 15 अगस 1947 के बाद, किसी भी पूजा स्थल का जो स्वरूप है, वो बदला नहीं जाएगा, धर्म विशेश के पूजा स्थल को दूसरे धर्म में नहीं मिलाया जा सकत ये कहता है, ये कानून, मंदिर मस्जद विवाद को खत्म करने के लिए ये कानून लाए गया था, क्योंकि जब राम जन भूमी विवाद अपने चरम पर था, उस वक्त ये कानून लाए गया था, 1991 में, राम मंदिर अंदोलन के चरम पर ये कानून आया, और इसलिए आज जब इसे ज्यानवापी पर लागू किया जाता है, मैं इसके बारे में इसलिए बता रही हूँ क्योंकि सीधे अब हिंदू पक्ष कह रहा है कि ये तो इस पर लागू ही नहीं होता क्योंकि ये तर नहीं है कि वो मंदिर है या मस्जिद है, मैं वापस अपने महमानों के पास पहले परिचे आपसे करा देती हूँ, मेरे साथ बीजेपी की राश्ट्री प्रवक्ता और सांसा दपराजिता सारंगी जी जुड़ रही है, मेरे साथ जुड़ रही है समाजवादी पार्टी की राश्ट्री प्रवक्ता मनोथ सिंग काका, मेरे साथ यहां स्टूडियो में हिंदू स्कॉलर धरम गुरू स्वामी दिपांकर मेरे साथ जुड़ रहा है राजनेतिक विशलेशक शिवम त्यागी मेरे साथ यहां स्टूडियो में है वकील अजगर खान साब और साथ ही इसलामिक स्कॉलर हाजिक खान साब हमारे साथ स्टूडियो में बहुत-बहुत एक लकील करे प्रसुड और फार क्ली नहीं कुर्षय पार किसी सी एक वरूपागे के बढ fascinate अगर मैं आज इकैने लगूं कि मत्रा का ये मंदिर जो है ये मस्जिद है और मैं उसकी बात है जो भी मेरे दिल में हो मैं कहने लगूँ कि शब ये तो क्या उसके अपर ये कानून लागिन हो नहीं होगा बड़ी बे-बुनियाद बात है जो ये बात कही आ रहे है बड़ी बेबुनियाद बात है कि जो 18 सेप्टेंबर 1991 को यह एक्ट प्लेस आफ वर्शिप एक्ट जो बना किसी भी कौर्मिंट की मौझूद्गी में बड़ा लेकिन पार्लेमिन ने बनाया और सुप्रीम कोर्ट ने उस पर मोह लगाई ऐउधिया के मामली के दर्मियान तो इस ने आप लेसे वर्शिप एक की बात करते रहे हैं लेकिन यहां पर हिंदू पक्ष कह रहा है कि यह तैन नहीं है ज्यान वापी तो मंदिर था उस मंदिर के अवशेष आज भी है हम उसे चुनौती नहीं दे रहे हैं लेकिन उस मंदिर का स्थाइत्व को दर्किनार जिस नमाज होती रही है आप क्या कहेंगे उसको तस्वीरे दिखाए उसमें जो महंत है काशी विश्वनाथ को कह रहे हैं 1858 की तस्वीर देख लिए इसमें तो मस्जिद है ही नहीं यह कह रहे सोला सो से महां पर नमाज हो रही है हम कोरीडोर के उद्गाटन में वारण अस आस्था चाहे वो आपकी हो चाहे वो हमारी हो उसे तै करने का अधिकार अगर जो राम-मंदीर में अधालत देती तो वरतमान अगर अधालत कुछ हस्तक कर रही है तो हमारा खुले हिर्दे से उससे स्वीकार करना बनता धर्म और विज्यान में सिर्फ इतना सा अंतर है विज्यान का आरत में संसार से कह रहा हूं तो उसे जाने तो दीजे अंदर, नक्षे को देखने तो दीजे, वो तो बाद में तय होगा, आपको कोई डर है क्या इसलिए आप नक्षा नहीं देखना जा रहे हैं, आपको हैं यह, क्या आप हिंदुस्तान का कानून को मानते हैं नहीं, संमीधान को मानते हैं नहीं, बिल्कुल मानते हैं किसी का यह Khak है यह Huffां है यहalah को देने आफ गया को मान रहे हैं suck you she noch a और दो मैं आपको जाना है करने ते मेला लग रहा था महाँ पर जो आप इतना मानते हो सुप्रीम कोर्ट को इसके बाद भी अगर हम कौर्ट जाते हैं जो हमारा हक है इसमें गलत काई अगर हम खलत गया है अगर अगरम गलत कहई पहले भी तो कि अ तो यहां मुस्लिम पक्स लोगों को लटकाना बटकाना चाहता है प्लेसे वर्शिप एक्टर ट्रैक्टी नहीं होता है क्योंकि प्लेसे वर्शिप एक्टर सेक्षन चार दो क्या कहता है अगर मान लीजे मैं किसी मस्जिद में जाके मूर्टी रख दूँ तो क्या वो मस्जिद मंदिर हो जाएगी या कोई मंदिर में आके नमाज पढ़ ले तो क्या वो मंदिर मंदिर हो जाएगी एक ही जवाब हो सकता है नहीं हो सकती और इसलिए प्लेसे वर्शिप एक्टर का पर वहाजिस आपने पढ़ें गर्वाजी नहीं पढ़ेंगे वहाजीज पढ़ेंगे जो उनको नहीं दगता है और सवाल यहें देखिए ऐसा नहीं हो सकता है कि नीचे मंदिर हो शिवनिंग हो नहीं हो देविद एवताओं की मूरतिया हो वेस्टन साइपर बहाज रिंगार प्राजिता जी इंतजार कर रहे हैं लेकिन मुझे बताए जा रहा है अनुपमा और वैभाव हमारे साथ बनारस से जुड़े हुए हैं और अगर मैं उनको स्क्रीन पर दिखाओ क्योंकि दोनों पच्छ वहाँ पर अनुपमा के साथ है यह का जा रहा है वहाँ पर आप तो प दिखा रहे हैं कि आखिर किस तरीके से जो है हिंदू पक्ष क्या कह रहा है मुस्लिम पक्ष का क्या कह रहा है लेकिन देखे मिरे साथ और जदा बाच्वीत करने के लिए मुस्लिम जिस तरीके से मुस्लिमों की तरफ से लगातार इस बात का आरोप लगाए जो आ रहा है कि हिंदू पक्षुय खुलकर अपनी बात नहीं रख रहा है इसको लेकर नरेंद्रा नन सुरसुती जी मौजुदे सर्फ सबसे पहले ये समझाए कि जिस तरीके से विवाद पूरा उत्पन हुआ इसको लेकर कई तरीके की बाते सामने आ रहे हैं इस पर आप क्या कहेंगे वैसे कासी का आधार अवलंबन गंगा और विसुनाथ से है औरंग जेब ने 500 साल पहले विसुनाथ को तोड़ कर नश्ट किया था आज भी उसके अंदर तहखाने में लगभग 50 से ज़्यादा मूर्तियां है दच्छन तरफ नंदी है और जिसको ग्यान बापी मतलब कुंड जिसमें लोग अशनान कर गंगा से पहले ग्यान बापी में अशनान करते थे मजण करते थे जिसकी उनकी चित्वित्ति सुध पवित्र निर्मल होती थी और पश्च्छम तरफ एक अंधे को भी अगर अहां से ठटोला जाए तो यह प्रमानित होता है कि यह मंदिर था मंदिर है और भविश्य में मंदिर रहेगा शेंगार गवरी आज भी पश्च्छिम में है जिसको लेकर यह पूरा विवाद चल रहा है आजाद भारत में सुतंद भारत में इसे 29,000 मस्जिदें हैं जो मंदिर थे जिसको कई तरह के साच प्रमान कई लोगों के पुस्तकें इस बात का प्रमान है और इसलाम का आधार 1400 साल है और सनातन धर्म का आधार अगर देखा जाए तो अर्वो वर्ष का इतिहास है पुरान है वेद है एश्मतिया है और किसी भी मस्जिद को खोजो भारत ही नहीं पाकिस्तान हो चाहे अबगानिस्तान हो इरान इराक मक्का वहां भी अगर खोदाई करोगे तो हिंदू प्रतीक चिन नहीं मिलेंगे ठीक है यह जो बात अनुपमा के साथ महंत वहां पर हैं और वो कह रहे हैं कि अगर आप देखेंगे तो आपको वहां पर हिंदू चिन नहीं दिखेंगे मैं मैं कि करके वो सुबूत दिवारों पर भी जो वहां पर उके रहे हुएं यहां पर अपने अपने सूडियो में दिखाने के कोशिश करूगी कि वहां पर क्या गभाई दे रहें लेकिन एक बार मैं अपराजिता जी के पास चली जाओ अपराज जादी और मनोच जी को ले लिजे स्क्रीन पर मनोच जी ये प्लेसेज और वर्शिप एक्ट को लेकर सीधे चुनाती जो विश्णु जी कह रहे हैं विश्णु जी कह रहे हैं कि पहले टाय होगा कि क्या था वहाँ पर विश्णु जी के ही पक्ष को बहुत जादा एक पक्ष के बातों को तरजीह न दिया जाए सभी का सुना जाए और विश्णूजी जैसे और जितने भी लोग हैं जो इस तरह के विबात खड़ा करना चाह रहे हैं उसके बुनियाद में ये है कि आज भारत में पत्रकारिता की हालात 142 से 150 नंबर रैंकिंग बैस्विक रैंकिंग पे आ गई आज रुपया 77 एक डालर के मुकाबले 77 रुपया 33 पैसा हो गया जो प्रदान मंत्री हमेशा ये बयान देते थे कि रुपय का गिरना देश की स्थाख का गिरना है तो आज क्या हालात है आज हमारी भुखमरी में हालात ये है कि हमारे देश की भुखमरी में हालात मैं पर आप ये ये आपका मैं बनारस का रहने वाला हूं मैं मैं बनारस चंदावली का रहने वाला हूं आप जो टापिक देश के लोगों की है उस पर डिबेट नहीं कर सकता तो सर आप आपके उपर था सर आप बना कर देते आने से सर मैंने आपको बज़बूर तो नहीं किया था आपके आने के लिए आज बात ग्यान-बाफी पर हो रही है आप फिर anime के डहेते हैं सर आप से कि ग्यान-बाफी पर क्या आपके बोले क्यों कि 1999 में जब पूजाक अधिकार चीना गया तो आप ही की सरकार थी, तो अधिकार तो चीन लिया लेकिन वापस दिलाने के नाप पर आपको महगाई आदाती और बाकी मुद्धिया आते, अच्छी बात है, अच्छी बात है, लेकिन जो आपकी सरकार में अधिकार चीन लिया, उस पर कुछ तम आपको तथ्यों का नालेज होना चाहिए आपको हमसे पुरो के कई वक्ताओं ने कहा आपने पढ़ा है क्या उपासना अधनियम 1991 पर पढ़ा है कि नहीं उसमें अश्पस्ट लिखा है उपासना अधनियम 1991 बना कि खया को चूड करके देश्में जितने भी धार्मिक अस्थल है उनिस साथालीस के बाद जो जिसके स्थिति रही वही रहेगी उस पर कोई लिगद इसनियम उनियम रही है कि यहां पर कॉई नखिर गिराने की बातों और एंच से लोगों कौन सा धार्मिक चल गिराने की बात कर कर दो कि आपको टॉपिक बता कर आमंत्रित करते हैं कोई बात नहीं आपको कर सकते हैं आपकी मर्जी है सर मैं तो आमंत्रित कर रही हूं आपको दूसरी बात सर यह जहर फेलाने वाली जो बाते करते ना सच से कब तक भागेंगे मनोजी सच से कब तक भागेंगे कब तक भागेंगे यह बता दीजिए सुचरिता जी मैं पूछना चाहता हूं अभी इन्हों ने टिपड़ी की कि आपने क्या पढ़ाए कि नहीं पढ़ाए पहली बात तो मेरा स्ट्रॉंग अब्जेक्शन है कि आप एक महिला पदकार उपर इस तरह को अब्जेक्शन नहीं कर सकते हैं दूसरी बात अगर इन्हों ने पढ़ा है तो इनसे पूछिए सेक्शन फॉर सपक्रास टू में रेलिजेस करेक्टर वर्ट तहां यूजद है पूछे जरा इनसे और रेलिजेस करेक्टर का मतलब क्या होता है पूछिए इनसे पूछिए इनसे आप जी आई है वापस तु यहां पर नहीं बोलना चाहते हैं तो देखते रहे हैं तो देखते हैं एक सकंद अपर आजी आई कि नहीं वापस में जाओंगी मैं इक बार मनोजी मनोजी देखिए मैं आपसे सिर्फ एक चीज़ कहना चाहती हूं एक तो मनोजी मेरी सर दर्ख्वास्त है आपसे एक बात की यहां पर ना एक कोई मनोज जी हार राजनेतिक रैली नहीं है के एक तरफ से सिर्फ भाशन चलेगा मैं सिर्फ अनुरोध कर रही हूँ आपसे आप बोलिए लेकिन सवाल सुनकर भी बोलिए दूसरी बात आप हर बार आते हैं एंकर पर सवाल उठाते हैं मैं सिर्फ बोल रही हूं आप से अच्छा नहीं लगता सर शोबा नहीं देता आपको मैं भी आप पर कई सवाल उटा सकती हूं व्यक्तिगाट रूप से उठाउंगी नहीं क्योंकि वो मेरे संसकार नहीं है सवाल कुछ और है सवाल कुछ और है मैं एक बार सुबूत भी दिखाना चाहते हूं लेकिन यह जो बात बोल रहे हैं कि भई यह पहले यह कैरेक्टर नहीं है यह कल्चर जब उस राजनेतिक बहस उस पर जिंदा रखना चाहते हैं लेकिन जो असली स्वरूप उस मंदिर का था 1858 की बात कौन करेगा मैं यह कह रही हूं कोई पूजा स्थल को बदलने की बात नहीं कर रहा है महाँ पर लेकिन जो अधिकार मांगा गया उस अधिकार को हम वापस मांगने की तो बात कर सकते हैं बहुत सहज और सरल शब्दों में यह बात कहा रहा हूं कि आदालत द्वारा आये गए आदेश का विरोध सही है पर श्रिंगार गोरी की पूजा का अधिकार मांगने की मांग करना गलत है एक चोटी सी बात बाजू में वकील साब ह हम लोगने कोई विरोध तो नहीं किया ठीक वैसे जो अदालत करेगी लोग सर मुझे एक बात कहते से फिर आप अपनी का ऐब मुझे ही रहा थाक। सियासिक्तलम हैं यह नहीं मानें में तो सब्सक्राइब से आप सबको मेरा नमस्कार मैं लगातार आप सबको सुन रही हूं और कुछ वक्त दे कुछ बाते रखना चाहूंगे सबसे पहली बात कि यह जो मामला है ग्यान व्यापी मामला यह विचारा धीन है यह कोट में विचारा धीन है और कल तक सर्वे पर फैसला आ जाएगा हम सब को थोड़ी अपेक्षा करनी चाहिए थोड़ा सायम बरतना चाहिए मैं दूसरी बात कहना चाहूंगी कि जो प्लेस कि लिए मन्धिर है या मस्जिद इसी का पता नहीं है पहली बात तो इसलिए धर्मस्थल किस तरह का है यह पता नहीं है हम अभड नहीं है तो प्लेस अफ वर्षिप टैक्ट नाइंटीन-टीव अपलिकेबल है या नहीं इस पर एक प्रश्नुचिन लगा हुआ है पहली ब कॉंग्रेस की तुष्टी करन की राजविती का अदबुत नमूना है 1991 में हुआ 18-9-1991 कॉंग्रेस की सरकार थी जब इसे लाया गया और मुसल्मान समाज के प्रती जो इनका जो मैं कहूं soft हिड़दे है इसका एक बहुत बड़ा ही नमूना है तुष्टी करन की राजविती का नमूना है इसे मानना होगा ये बहुत कठोर शब्ड है मैं जानती हूँ बहुत लगों को अच्छा नहीं लगा होगा लेकिन मैं कहने के लिए बात दे होती हूँ और इसे चालेंज किया गया है सुप्रीम कोट में और यह विचाराधी ने तीसरी बात में कहना चाहूँ दी हमारे जो मुसल्मान भाई बहन है उन्हें क्या कष्ट हो रहा है अगर यहां सर्वे और विडियोग्राफी हो जाए तो कष्ट क्या है बार-बार यही सवाल पूछ रहे है क्या यह तुष्टि करण नहीं है इस लोगों से उत्तर जरूर आप लें कि अगर पारदर्शिता के साथ हम सब के समख्ष खड़े हो सकते हैं तो हमें डर क्या विडियोग्राफी हो सर्वे हो हम विरोध क्यों करें बताईए क्यों विरोध है आज़िता जरूर नहीं है मैडम नमबर एक बात यह के इस मुल्ग की आजादी में हिंदुस्तान के हिंदू और मुसल्मानों का बराबर काके आप उस देश की आजादी में कहीं शरीक नहीं थे इसलिए कांग्रेस पार्टी हिंदू युदू मुसल्मान से किसाहिस अपको लेका चलती है आप हिंदूओं के मुसल्मानों के खिलाब नफरत लगते हैं वो एक अंदर की भामदा है नमबर दो भारत में तर्कों से बात चलेगी तो तर्क नहीं चलेंगे जब भारत का सम्मिदान और भारत का कानून और भारत की सरकार और भारत का सुप्रिम कोट अगर कोई कोची कोट में चल लए है उस कोट के अंदर मुसल्मान भी गए और हिंदू पश्कार भी गए मैं यह पूछ रहा हूँ के और अजेप आज से पुचार सो पांच सो सार पहले गए अप्ता मजड में नमाज होती रही यह कुछ नहीं होता था यह कैसी अंदी आस्ता है अंदा नहीं वरी है यह सबदे है आजेख़ान साफ मैं एक चीज़ आप से पूछ रही हूँ सीधा सवाल उक पर अच्वाद है अब मैं एक बार सवाल पूछूंगी कोट में मैटर पहले से चल ला आथा उसका मामगा कोट में चलना आठा इख है हाजिक खान साब अपराजिता जी एक पर इखे दूजरी खूट कमिशनर जो कोट कमिशनर है एके मिश्रा उनको लेकर कई सवाल उठा गए है आपको एक और पॉइंट पर आना चाहती हूं तस्वीरों पर आना चाहती हूं एक बार मैं दिखाना चाहती हूं कोट कमिश्णर एक एमिश्रा उनसे भी हमारी सेहोगी अनुपमा ने आज बात कि और उन्होंने बड़ी बाते रखी है अब वो क्या कह रहे हैं उनको लेकर भ पत्ती जताई है अब वो कह रहे हैं कि 6 माई को समय की कमी की चलते उन्होंने सर्वे नहीं किया ये वो बता रहे है कि क्या हुआ 6 और 7 माई को सर्वे होना था उन्होंने का सर्वे पूरा हुआ तो सच सामने आ जाएगा अभी पूरा नहीं हुआ है तो सच खुद सामने आ जाक्षियों को देखे यह वो कह रहा है यानि कि कोट न्यायाले और जो जज है वो खुद चले जाएं और महा पर सर्वे हो रहा है नहीं हो रहा है साक्ष क्या है वो खुद देख लें अब उन साक्षों पर मैं बात करना चाहती हूँ, क्योंकि वो जो साक्ष सामने आये हैं, एक एक करके पहली तस्वीर में 1858 वाली तस्वीर जरा लगाईए, जिसके उपर महंत बात कर रहे हैं, मैं उस तस्वीर पर आना चाहती हूँ, ये तस्वीर जरा देख लीजे एक बार ये 1858 की तस्वीर है और ये काशी विश्वनात के महंत कहते है कि इस तस्वीर में जरा इसे हटाईये क्योंकि तस्वीर छुप रही है पीछे, इसमें सीधे-सीधे दिखरा है वो कहा है कि इसमें सिर्क मंदिर है इसमें कई मस्जिद ही नहीं है अब मैं अजगर खान साब आपसे एक बार अनौत करूँगी एक बार शिवम जरा आप दोनों इधर आ जाएए मैं एक बार चाहूँगी कि तस्वीर के पास आए और वहाँ पर हम बात करेंगे क्योंकि ये जरूरी है दिखाना कि ये तस्वीर जो है अब अजगर खान साब मुझे जरा बता दीजे इस तस्वीर में 1858 की तस्वीर है और ये महंत साब मैं अब तो कैमरे को फेस करके खड़े होंगे ये जरा बताएए वो कह रहे हैं कि इसमें तो मस्जिद है नहीं इस तस्वीर में सिर्फ मंदिर नजर आता है ये तस्वीरे काची विशुनात के महंत ने दी है अब ये सुबूत तो सामने आएंगे न अजगर खान साब अगर इस तरह का विवाद उठाएगा बताएए ये इस तस्वीर की बात अभी कुछ कहीं नहीं जा सकती मैं पहला सवाल मेरा खुद का ये है जो ही पर देखे आप कहते हैं घंटी बनिये ये कुछ और फूल बने है कमल का फूल बना है क्या दुनिया की किसी किताब में ये है कि जैस दिवार पर कमल का फूल बना होगा या घंटी बनी होगी है तो वो मंदीर होगा अगर कहीं ये शुबत है चिरु पेली बात ये है जब है कि हिदुत तुम्हे आइडल वर्षिप है मूर्ती पूजा है मानते हैं आप इस बात को मूर्ती ये इसलाम में आइडल वर्षिप नहीं है मूटी नहीं है अगर अपनी बात बतारा उन वस्तलिजे ना अब इसमें आपको कहा दिखाई दे रहा है अगर आपको नजर आ रही है तो बता दीजे। सब्सक्राइब एक सब्सक्राइब तक हागिया सोफिया एक लगातार म्यूजियम रहा और चर्च रहा अब उसको उठाकर जो मस्जिद बना दिया आपने अब लोगों कहना यह है कि यह जो पत्थर है जिन पर यह चिंद बने हैं वह उन्होंने मंदिर को डिमालिश करें तो मंदिर के पत्थर मस्जिद पर लगा दिए सिरुम ने कि किया कप किया कंब तक हो जागा है नहीं होगी कल आप सुनेंके तो ओँनेगे आगे बोली हाँ वो क्या घरीब आप जिए व्रीब अपनाने के लिए वक्त नीथा क्या एक दिनलना एक से एक से इक से एक से एक स्कार्व ऑफ करना होता है उसके तर्मिस खलो पर भी अबना दो उसमें के किताबे पढ़िए अश्कर खाना चाहिए पढ़ाएं पढ़ा हैं अपनी बारी का इंतजार कर रहे हैं अपनी बारी का इंतजार कर रहे हैं एक मिनिट अब मैं दूसरा सुबूत दिखाईए महेश मैं स्री यह कह रही हूँ सौामी दिखाईए महहा पर इतिहास का रहे हैं और जो महा पर इतिहास के म Antwort के पन्ने पलटकर अगर एक पूजा का धिकार मketर मांगा जा रहा है सिर्व ये कहकर कि भई हम तो यहां सालों पूजा करते रहे तो वो क्या कलत है स्वामी दिपंकर मैं आप से पहले भी मेंशन कर चुका हूँ मगर इतिहास अगर जो आप फ्लेश बेक में इतिहास में जाते हैं तो बहुत से इतिहास लिखे जाते हैं और सुचारी तब बहुत से इतिहास लिखवाए जाते हैं मगर अगर इन दिवारों को कोई छुए जैसे कि शंक्राचारे जी ने कहा तो छुने वाला प्रज्य चक्षु भी बता देगा कि ये दिवार कैसी है अब जैसे हाजी खान साब ने कहा घंटी कलश कमल अगर कहीं और दिवारों पर उकेरे जाते हैं तो खान साब बताएं और जो नहीं उकेरे जाते हैं तो कम से कम विरोध ना करें देखे बात यह कि और जैप के बारे में जिसके बारे में बार बार यह कहा जाता है कि नहीं तो एक ऐसा हिंदुस्तान का बाश्चा गुजरा है ना तो जब से हिंदुस्तान बनाएं और जब तक हिंदुस्तान तोड़ कर तोड़ कर अपने खजाने भर लिए और पैसे की ज़रूरत की तरुपया नहीं लगाया यह वह बाश्याइग जो टोपी बुनकर रोटी का फ़र देटा नहीं लगाया क्योंकि दूसरों के अकरांता ने तोड़ क्वाइश कारों को मैंने पड़ा है और इन बाइश आज में बढ़ा ये बी liny exposed पीसा तोरी तोड़े तौरे तौर दी तमाँ तरगा भी आप तुलो ना उजे पांच मस्जिद कोई तोड़ी पटाई कउन सी तोड़ी उसके गबनें ने जो जनता का पैसा मज्जित के अंदर गार दिया और उस मस्जित को ने इतिहास में धर डरजनों मंदिर दर्जे को यह तोड़ है पसकार था अप से बोल रहे हुं मतलब आपि इतियास बते हैं बाकि कोई नहीं पड़ता और इंक यसी बाद ने कर रहे हैं को सी मंदिर बनाए उसने बताएं एक का नाम बताएं यह उप 100 नाम थे अफे नाम यह एक का नाम, एक का नाम, नाम है तमाम क्या होता है आप बहुत देर से बोलो ना, एक व्यक्ति जिसने हिंदूों को कमचेकम सवामन दनेव जब तक भी कटेव जाते जब तक अब बीच में चलाएंगा, एक व्यक्ति जिसने देश की महिलाओं का बलाचार किया हो, लोगों को कन्वेट करायों, आप भी उसी का नतीजा है, आप पलाचार को कर वात करते हैं चिसने पड़नात को का शिफना थी विष्वनात मतुरत लेकर कम मंदे बीचान यहां पार आप में यहां सिर्फ में मुझे लगता है तत्यों के साथ नहीं हाजी खान साथ भात होगी इतिहास मुझे जब बात कर रहे है ऀतिसाइस के भवे असमें पिछ कोल में बचिए कि वह एक प्रिय मेंativोर से वह करते लिए न जुनी तो लिए मुए उस लिए एकर खेंडू राज धाकी स्टो टोलके मंदर जांगा की раз यहां पर जो पूरी पहस है वो कैसे पलट गई है अब यहां हाजिक खान साब कह रहे हैं कि और अक्रांता नहीं तोड़ा यह इतिहास ही गलत है यानि हम इतने सालों से गलत ही इतिहास पड़ रहे हैं अप्राजिता जी तरक नहीं कुदर करने साब का गुन बखान कर रहे हैं अश्चरे चकित हैं हम और जेव जैसा कुरूर साशक हमें नहीं मिला और यह कह रहे हैं कि और जेव तोपी बुनके खाते थे और इस यह बहुत अच्छे थे मनित दाख देनी होगी ऐसी बुद्दी की और मैं आपसे जाती हूं जिस तरह के आपने सबूत दिखाए मंदिर होने के सबूत दिखाए मैं रिपब्लिक चरल को बहुत धन्यवाद देना चाहूंगी और इन सबूतों को देखने के बाद मुझे ऐसा प्रतीत हो रहा है कि सर्वे धंग से हो जाए भगबान से बस यही प्रार्पना है कि सर्वे धंग से हो जाए और अब पता चल रहा है अब लग रहा है जूट नहीं होना तरह सच्छों नहीं तो यह मुझे आज दिखते दिया मैं मैं तो असगर थान साब इस बात से एक सेट वोड़ के मनने नहीं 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 देए अब हाजिक खान साब इस तरह से बढ मैं आप से पूछ रही हूँ जो हाजिक खान साब बोल रहे हैं वो तो अकरांता नहीं थे वो तो बहुत बढ़िया शासक था उसकी जैसा शासक ना पैदा हुआ ना पैदा होगा ना पैदा होगा बगवान नकरे हो यह यह एक अलग टापिक है हमारा आज किसे आपने सारी चीज़ आप क्या मांनते होने को मनोश की जैसे में बताई ना सब्सक्राइब करेंगी अच्छा आपने सब्सक्राइब करता हूं कि पेट्रॉल पे महंगाई पे इस पे आप एस ने करें यहां यह मुद्दा है आज भी और सिर्फ इस का जो मुद्दा है वह चिन्नों पे मैंने आपको पहले का और बड़ा मेरा खुला सब्सक्राइब किसी ने जवाब भी नहीं दिया आप इतना खरीब आदमी था क्या उसके पास नहीं था एक मिनिट पूरी पास सुनिया हा कि वह आपके मंदिर की पत्थर तोड़ के महा लगा था और अगर उ से कौन सी परिभाशा है मैंने अचिक आप से बोल दिया इतने मंदिर है जो इतिहास के पन्नों में दर्जें तो तोड़े गए आप नहीं पताया पता तो दीजें ना सर मैं आप से माफी मांग लूगी ओनेर आप बताएए अब नाम बताईए बनारस में बनारस में पंडित ने एक बनाई है वहां पर मतुरा में एक किसी मौलाना ने बनाई है यह कोई तर्क है क्या सब्सक्राइब का लेखता साकी मुस्ताइब सुनीजे उसने लिखा है मासिर आलमगीर में कि जब और जेब चितौड में गया उसने 64 मंदिर तोड़ने के आदेश दिए एक दिन में गूगल कर लीजिए अगर नहीं हो मैं किताब भी दूंगा आपको गिफ्ट करूँगा सब्सक्राइब करने के लिए आपको साधुवाद देता हूं आप कैसे यह बहुत संगर्षपुन है बहुत साधुवाद मगर मैं एक छोटी सी बात कहूंगा जरूर सनातन से के आप मत जाईए मंदिर आपके मंदिरों के साथ यही होगा कार से बैट कर यू करने की यू करने की जो आदत है न वह आपको बहुत पीछे ले जा रही है निश्यला नंजी ने कहा था कि एक घंटे के जब का तब हर सनातनी को चाहिए और आप घर में बैट कर कार से स्कूटर से मोटर से यू कर कर से ले जाते हैं आप उसी का परिणाम भोग रहे हैं जो स्वामी दिपांकर ने कहा मैं उसी पर अंत करना चाहती हूं कि समय मेरे पास नहीं है लेकिन बड़ी बात ये है बड़ी बात ये है कि कल बारा बजे ग्यानवापी पर फैसला आना है थोड़ा इंतजार और करना है क्य सर्वे होगा नहीं होगा कोट कमिशनर बदले जाएंगे यहीं एके मिश्रा इस पूरे सर्वे को आगे बढ़ाएंगे कल दुपैर बारा बजे मेरे पस महावारत में प्रताई समय करता हूं कि सच के लिए रिपब्लिक की लाई कभी कभी जोर में है क्योंकि हमारे लिए र इस पूले का फूले की बढ़रो खूअ क्योंकि यह तस्वीर हमारे पास आई है और हमारी सहयोगी अनुपमा ने वहां ग्यान वापी से भेज़ी है यह तस्वीरे और मैं उनको दिखाऊंगी क्योंकि अब श्रिंगार गोरे की मांग की जा रहे है अब मैं ये बताईए किस तरह से ये जो तस्वीर है ये तहखाने के अंदर की तस्वीर है जो इतिहासकार ने हमें दिखाई अनुपमा को दिखाई और वो तस्वीर देखिए वहाँ पर हिंदू देवी देवताओं की मूर्तियां के रिए तहखाना है जिसको खोलने की बता रहें तहखाने में खंडत मूर्तियां का जा रहे हो तो ये तस्वीर सामने आई और इसमें आप देखिए कलाकृती जो बनी हुई हैं और हिंदू देवी देवताओं की मूर्तियां उसमें उखेर गई तोड़ा गया उसके बार उसके बास यह तस्वीरें आई हैं नहीं पर जाओंगी यह तहखाने के अंदर की तस्वीरें अभी एक बार जाएंगे क्योंकि तहखाने में यह देखिए यह ज्यानवापी तहखाना है अब इसको खोलने की मांगो रही है ज़रा आप इदर खड़े हो जाएए अब मुझे बताई प्रदूध के अंदर यह उसी के ऊपर अब यह नहीं कहा जा रहा है कि यह मस्जद अटा दो वो कह रहे हैं बस गोशिंगार गौरी की पुझा का दिकार देड़ों यह तस्वीर दिखाई कि दूसरी तस्वीर भी दिखा दीजिये यह ग्यान कूप है यह ग्यान कूप जहां पूजह नहीं आप यहां यहां पूजह होती रही ती रही इसे होती रही अभ दूसें मळेर्द Till चेंश्य हमारे पस नहीं मितार ना बॉजहा जारा है जिनको पूझते remembering अब बताईए यह क्या नहीं है मां का दिकार ना पहले भी आपके चैनल पर बोला था आज फिर बोल रहा हूं यदि गवरी शिंगार के पूजा को किसी ने रोका और आप करें 1991 तक चल रहा था तो निर्बाद चल रहा था कोई बाधा नहीं तो ये बंद किस ने कराया ये तो अजीज खांग साब बताएंग पूजा सिंगल गिरफतार राची पे 16 घंटों की पूस्तार के बाद इजी ने की गिरफतारी पूजा के कर से बिले थे 25 करोड कैश ताशी की गया अपी सर्वे विवाद पर सुनवाई पूरी कोट कल दुपहर में सुनाएगा अपना फैसला हिंदू पक्ष्णिकी शाही मस्जित के तहखाने के सर्वे की मांग देशद्रो की धारा पर सुप्रीम कोट का अदेश का अदेशद्रो की धारा में दरजना हो केस धारा 124 से पर दुबारा हो विचार मौझूदार ओपी दी जवानत के लिए दें अरजी तरनाल से गिरफतार आतंकियों का बड़ा खुलासा कहा पाकिस्तान से आतंकी रिंडा भेशता था विस्पोटक और ड्रग्स दो फरजी गाडियों की आरसी भी वरावत दिली में अथिक्रमन पर फिर चला बुल्डोजर लोधी कॉलनी घितोरनी अरजनगर सी लंपूर समेत का इलाकों में हुई कारवाई कश्मीरी गेट पर अथिक्रमन हटाने के खलाब प्रदर्शन जबू कश्मीर में दो जगाओं पर मुठ भेड जारी बांदेपोरा में सुरक्षा वलों ने का अतंकि को किया धेरा नंत्तांग में सुरक्षा वलों ने आतंकियों को खेरा मुझे पूचिये अरनप तुमारे लिए पहले क्या आता है तुमारा धर्म या राश्टधर्म और मैं कहूंगा और मैं कहूंगा मेरे लिए भारत पहले आता है राश्टधर्म पहले आता है सद्गुरु जी ये सब चाहे ज्यानवापी की बात हो, चाहे ताजमेल की बात हो, चाहे को तुमिला एक पक्ष कहता है भई इतना जूट परोसा गया है कि इतनी परते हैं कि परते हटते हटते भी सदिया लग जाएंगी तो दूसरा कहता है जान बूच के हो रहा है भढ़काने के लिए हो रहा है सद्गुरु नमस्कार आईश्वरिया आपने अभी जो कारंभिक में सारी बातें कही मुझे लगता है अगर दर्सकोन और स्रोताओं ने जिसे सुना होगा तो उनके बहुत सारे डाउट्स क्लियर हो गए होंगे और यहां जो भी बिद्वान बैठे हुए हैं चाहे मुस्लिम स्कॉलर हैं चाहे राजनेटिक पार्टी के हैं या सादू हैं वो सब इस संबाद में भाग ले रहे हैं बात ज्यानवापी की हो बात रामंदिर की हो बात कृष्ण जन्म भूमी की हो बात कुतुब मिनार की हो बात ताज महल की हो या बात तीस हजार उन्धर मस्थलों की हो जब भारत की बाहर से आए हुए आकरानताओं ने भारत की मूल संस्क Sachen के मंदिरों को बिद्वन्स करते हुए उनके प्रतीश्म dużo Chelsea में नव boiling हजार से 15 के धर्म शाया। जिनको जलाते हुए forensic हो और और अधिक्रम्सिंटा आये तो उनके दिमाद में भी ही अधिन हिंदुस्थान को मिटाना है इसके संस्कृति को मिटाना है तो ताथकाली समय में ये लूट पार्ट को हम करी रहे हैं पर इनके प्रतीकों को भी अगर हम मिटाकर चले गए तो प्रतीक विहीन कोई भी संस्कृति या समाज बहुत जल्दी खड़ा नहीं हो पाता है मैं तीसजार उन प्रतीकों और मंदिरों की बात करता हूँ अगर इमानदारी से भारत देश हिंदुस्थान के हिंदो मुसल्मान इताई और सारे मिलकर उनकी जाच करें और जाच करके उन प्रतीकों के आधार पर बड़ी सौहार प्रता के साथ इन चीजों को वापस कर दें क्योंकि वो जो बाहर से आकरांता आये थे नहारे थे नहां के मुसलिमों के थे नहां के इसाईयों के थे हम भारतवासी हैं हम भारतवन्ची हैं हम हिंदुस्थान के लोग है हमारे पूर्वच 5 से 7 पूर्वच पहले लेकिन महराज एक वो जो पक्ष है क्योंकि फिर यहाँ पर डिबेट शुरू हो जाएगी मैं इसलिए आप से पूछ रहा हूँ वो दूसरा पक्ष कहता है कि भाई सद्गुरू कह रहे हैं कि हैं लेकिन ये तो सदियों नहीं मतलब ये तो मैं कह रहा हूँ 100, 1500, 200, 300, 400, 500, 1000 साल पहले की बात है वो कहते हैं जो 700, 800, 400, 500 साल पहले हुआ उसको आज अगर टरन ओवर करोगे यानि अगर उसको बदल रहे की कोशिश करोगे तो उसमें तो और दिक्कत हो जाएगी उसमें और समाच तूड़ जाएगा उसमें विभाजन हो जाएगा उसमें हिंदु मुसल्मान के बीच की जो दरार है वो और बड़ी हो जाएगी ये काउंटर आता है वहां से मारा मैं किसी सप्ता या सरकार या किसी सिस्टेम के खिलाफ नहीं हूं मैं उन लोगों के खिलाफ हूं जो इंसाफ की आवास दबाना चाहते है मैं उन लोगों के खिलाफ थार हूं और रहूंगा देश में एक बहस चिड़ गए कि आपको एक पक्षे वो कहता है कि भई आपको जूट परोसा जा रहा है कोई आज या कल से नहीं सदियों से सदियों से भी पहले से सिकंदर और पोरस की लड़ाई याद है आपको दर्शु मैं आपसे पूछता हूं आज सिकंदर और पोरस की लड़ाई याद है कि नहीं पूछता है भा हम सब को पढ़ाया गया कि सिकंदर जीता और पोरस हारा क्या पढ़ाया गया अगर गलत बोल रहा हूं तो बताई क्या ये नहीं पढ़ाया गया हमें सिकंदर और पोरस की लड़ाई में लेकिन फैक्स जब निकाले जाते है तो उनको काउंटर किया जाता है भाईया पोरस जीता था सिकंदर नहीं अलग-अलग इस्टोरियन अलग-अलग फैक्स लेके आते है तो आज ये डिबेट है मैं चाता हूँ मेरे एक गैस आ जाया है बेट जाया है मैं अगले दो मिनट में चुनू कर रहा हूँ ये एक असलियत है तो एक पक्ष जो ये कहता है कि भाई जूट परोसा जा रहा है एक के बाद एक और दूसरा ये कि आज दूसरा पक्ष ये कहता है कि भाई आज ताज महल का नाम आप कुछ और रखना चाहते हैं बेसिक मुद्देस ध्यान हटाने के लिए और आये लेकिन जो दूसरा पक्ष है दोनों पक्ष होंगे आज डिबेट होनी चाहिए फैक्स पे वो ये कहता है कि भाई सिकंदर और पोरस की रड़ाई से लेके ताज महल तक कुटब मिनार तक फैक्स को और्ट रखिया ग्यान वापी मौस्क पे क्या हो वो कहते हैं जब वहाँ से अगर स्वास्तिक आया वहाँ पे स्वास्तिक बना हुआ है वो कितना पुराना है वो कहते हमसे मत पूछो अब अपना फाइंडिंग करा लो कुत्ब मिनार के वहाँ से वो कहते हैं भाई भ्रहमा विश्णु महेश की मूर्तिया निकल रही है अपने आप चेक करा लीजे कितने साल कितने दशक नहीं, कितनी सदियों पुरानी है तो दूसरा पक्ष कहता है देखो तुम ये सब कर रहे हो भड़काने के लिखा तुम ये सब जान बूच के कर रहे हो इसलिए कर रहे हो क्योंकि तुम्हारे पास कोई और मिंदू नहीं लेकिन फिर counter आता है वो कहता है अगर मैं गलत हूँ तो तुम भागते क्यों अगर मैं गलत हूँ तो तुम जाच से क्यों भागते हो जो जूट वो कहते है एक पक्ष कि भई जो जूट परत दर परत लगाते रहे ये क्या है अगर नीचे बहुत मतलब मैं कहना चाहता हूँ क अगर आपके पास एक कोई चीज खराब हो गई है, उसके उपर आप कुछ लगाते रहे, लगाते रहे, लगाते रहे, वो यह कहता है कि जूट के इतनी परते हैं, कि अंदर असलियत जो है, वो किसी को पता ही नहीं, 10 साल, 20 साल, 40 साल, भाई, फैक्स, तो भाई, मैं इस देश से एक बार फिर बादा करता हूँ कि सच के लिए रिपब्लिक की लडाई कभी-कभी ज़र में होगी, क्योंकि हमारे लिए राष्ट सब्व परी है, रिपब्लिक के खिलाफ साजिश रस्मेवाले हमेशा हार पे रहेंगे, क्योंकि आफ रिपब्लिक की लिए राष्ट सब्वेश, मैं एक बार फिर आफिश रिप्लिक करता हूँगे, मैं एक बार ज़रा प्राई क्योंकि हमारे पास आई हैं और हमारी सयोगी, अनुपमा ग्यानवापी से भेजी है यह तस्वीर है, और मैं उनको दिखाऊंगी क्योंकि अब श्रिंगार गौरी की मांग की जा रही है, अब मैं यह बताई है, किस तरह से यह जो तस्वीर है, यह तहखाने के अंदर की तस्वीर है, जो इतिहासकार ने हमें दिखाई, अनुपमा को सकतान को दिखाइएं और महां पर हिंदू देवि देवताओं की प्रिपंदिया ALL पर हिंदु देवि देवताओं की मूर्तिया उके रही है जिसको Kunle रही है और हिंदू देवी देवताओं की मूर्तियां उसमें उकेरि गयाओ, तूटे मंदर के अफ्शेष उसमें भरे गये. इतिहासकार बताते हैं कि मंदर जब तोड़ा गया उसके अफ्षेष ठहखाने में भर दिये गये, और ठहखाने में मंदर स भाली ही कलाकृति यहीं, अब म मैं इसलिए चाहरी हूं कि आप आए क्योंकि इन तस्वीरों पर हम बात करना चाहते हैं एक बार आएंगे क्योंकि तहखाने में ये जरा देखिए ये ग्यानवापी तहखाना है अब इसको खोलने की मांगो रही है जरा आप इधर खड़े हो जाए अब मुझे बताइए तहखानों के अंदर ये मूर्तियां उसी के ऊपर अब यह नहीं कहा जा रहा है कि तहखाना हमें दे दो यह भी नहीं बोल रहे हैं कि मुझे धटा दो वो कह रहे हैं बस शिंगार गौरी की पूजा का दिकार दो यह तर दूसरी तस्वीर भी दिखा दीजिए ये ग्यान जहां पूजा होती रही ये वो हिस्सा है अब मैं सिर्फ यह कह रही हूं जहां पूजा होती रही नियामेत रूप से होती रही अब दूसरी तीसरी भी तस्वीर दिखा दीजे जरा महेश क्योंकि यह तस्वीर हमारे पास है और यह है श्रिंगार गौरी देवी की पूजा का दिकार मांगा जा रहा है जिनको पूझते रहें अब बताईए ये क्या नहीं है मां का दिकार ना लगाता है रोज पूझा होता था है मैं पहले भी आपके चैनल पर बोला था आज फिर बोल रहा हूँ कि यदि गवरी शिंगार के पूझा को किसी ने रोका और आप का रहें 1991 तक चल रहा था तो निर्बाद चल रहा था कोई बाधा नहीं तो ये बंद किस ने कराया ये तो अजीज खांब साब बताएंगे जो पतंतर भारत में अब जिस पलेसे ऑफ वर्शिप एक्ट का बार बार हवाला दिया जाता है वो 15 अगर तो निस सो 47 की बात होती है उसमें तो मैं कहता हूँ जब 50, 55, 60, 75 और 91 तक आप पहुचा रहे हैं अगर कहीं भी पूझा हो रहा था तो उसे रोकने वाला ही पहले आज दबाना चाहते हैं मैं उन लोगों के खिलाफ थार हूँ और रहूंगा नमस्कार मैं हूँ एश्वरे कपूर और आप देख रहा है मेरे साथ पूच्छता भारत शुरुवात एश्वरे के अजेंडा से ग्यान वापी मस्जित हो या बात हो कुत्व मिनार की या बात करें ताज महल की और आज तो एक और चीज जुड़ गई भई उजएन साफ़ भई दिली कुतो मिनार या विश्णुस्ताम वागरा ताज महल या तेजो महाले जैन दानी गेट मस्जित या शिव मंदिर मतुरा इदगा मस्जित या श्री कृष्ण जन भूमी काशी ग्यान वापी मस्जित या श्रिंगवार गौरी मन्दित इस सारे सवाल है मैंने कल भी कहा था दो गुटो में दो अलग अलग पक्ष है दो अलग अलग पहलू है एक पहलू जो कहता है भई हमें सत्थ पता करना है हमें सच्चाई जाननी है और सच्चाई जानने में खराबी कैसे दूद का दूद पानी का पानी कर दीजे क्या सच ह और क्या नहीं तो वहाँ दूसरा पक्ष बोलता है भाई नहीं तुम सत्य के पीछे नहीं तुम सच्चाई के पीछे नहीं तो भिंदू मुसल्मान में जो खाई पहले से ही है उसको और चोड़ा कर देना चाहते लेकिन ये सवाल फिर आता है भाई सच से परहस कैसा अगर तुम सही तो तुमारी और हम सही तो हमारी लेकिन ये तो देखो ग्यानवापी मंदिर की सच्चाई क्या है ग्यानवापी मस्जिद की सच्चाई क्या है वो कहते हैं वहाँ पे श्रिंगार गौरी का मंदिर था मस्जिद नहीं वो कहते हैं नहीं यह मस्जद है इसलिए यह कहते हैं भई दूसरा पक्ष कहता है यह आप मंदर मस्जद मंदर मस्जद करते रहोगे यह इतना बड़ा गैप हो जाएगा जो पहले से ही धरार है वो और ज्यादा बढ़ जाएगी और देखते ही देखते पिछने चार दिनों में हमने देखा दिल्ली के कुतोब मिनार में ये देख रहे हैं आप ये जो बना है ये काशी ये ग्यानवापी ये कुतोब मिनार के बाहर कुतोब मिनार के बाहर भई कल अंदोलन हो गया कुतुब मिनार के बाहर अंदोलन हो गया गुरुमा कंजन गिरी आई है भई इनी के संगठन ने किया था ये नाशनल प्रेजिडेंट है महाकाल मानव सेना की ये किया तो भई ये कुतुब मिनार नहीं है भई ये तो विश्नुस्तम है यहां से कई भगवानों की मूर्तिया निकलते विश्नु भ्रह्मा महेश तीनों की तो जैसे ही ये बोलते हैं दूसरा पक्ष खड़ा होता है बोले देखो हमने कहा था ये बात सिर्फ एक की नहीं है तो हर जगा करना चाहते हैं तो वो कहते हैं हर जगा हम नहीं करना चाहते ये तेहास में हर जगा गलत पढ़ाया गया है परत दर परत जूट की चड़ाई गई है तो क्या है तो सत्य पता करूँ या ना करूँ सच्चाई मैं आप से पूछता हूँ दर्शे को आप बताईए सत्य पता करना चाहिए या नहीं, सच्चाई पता करनी चाहिए या नहीं आपको एक एजंसी पर भरोसा नहीं है, दूसरी से करा लीजे दूसरी पर नहीं है, तीसरे से करा लीजे, ऐसी से करा लीजे एक ऐसे एजंसी से तथे पता करा लिजे तथे की प्रमानिक्ता पता करवा लिजे जिस पे आपको भरूसा है मैं कुछ चीज बोल रहा हूँ बाकी पूरा पैनल है मेरे साथ शहजाद पुनावाला दिली के स्टूडियों में आने वाले हाजिक खांसाब आ गया है मैं अगले दो मिनिट में जा रहा हूँ मैं सिर्व यह कहा रहा हूँ आप जरा यह देखिए ग्यान वापी तैखाने और दावाईये मैं कहता हूँ मंदिर तोड़कर मस्जिद बनी है कहते है यहां बजरंग बली की मूर्ति है कहते है गड़ेश मूर्ति होने का भी दावा है मस्जिद के तैखाने में मतलब क्या क्या चीज़े कही जा रहे तो वो कहते हैं ये सारी चीज़े कही जा रहे हैं तो वहां भई अभी हाजिक खान साथ डेबेट में स्टूडियो में आ गया है माइक वाइक लगा लिए अभी बोलेंगे देखो आश्वारा मैंने तो कहा था यहां रुकेंगे नहीं आगे बढ़ते जाएंगे तो पक्ष दोनों इसी बेहाज पूछता है भारत पूरा पैनल खोल देते हैं सबसे पहले जा रहा हूँ जो एक नई चीज़ जुड़िये भाई उज्जेन महामंडलेश्वर हैं अतुलेशानन सरस्वती जी महराच उज्जेन से जुड़ रहे हैं महामंडलेश्वर जी यह कह रहे हैं कि आप यूर जिस राइडिंग दा मतलब वो कहते हैं कि इतनी सारी जगाओं में हो रहा है तो आपने भी उसमें अपना एक जोड़ दिया है क्या यह सही है यह कह रहे हैं कि भाई ग्यानवापी मस्जिद पे पहले ही सवाल हो रहे थे कुत्व मिनार पे होने लगे ताज महल पे होने लगे तो महामंडलेश्वर ने उज्जेन की भी बात लेया जी मैं उज्जेन की ने संपुर्ण भारत वर्ष की बात कर रहा हूँ हजारों वर्ष के इतिहासों को लाखों वर्ष के इतिहास को घीस कर कागजों पे जूठा रगड़ा गया है क्योंकि इस भारत भूमी की स्थापना हुए तीन अरब सिंत्यानवे करोड 29 लाख 29 जार वर्ष हो चुके सनातन धर्म की स्थापना को और उसके चिन्नों को मिटाने का काम किया है मुगल काल में अंग्रेजो के काल में उज्जेन में राजा भोज का राज था उन्होंने 1026 में धार में सरस्ति माता के मंदिर का निर्मान करवाया था उज्जेन में उनकी राजधानी थी उसमें उन्होंने एक संस्कृत पार्ट के लिए एक मंदिर का निर्मान करवाया था जिसमें शिवजी की मूर्ती इस्थापित थी एशवरिय जी उसमें क्या मस्जिदों में गर्बगर होते हैं लेकिन हमारे मंदिर में गर्बगर होते हैं उसको घीसकर इन्होंने 1620 में अरंग जेव ने जब अकरमन किया तब भारत के समस्त मंदिरों को छदिगरस्त किया गया था उस समय इन्होंने इतिहास में यही बताया गया पिछले सिट्र साल के इतिहास में आजादी के बा acceptable जो पांच सिक्षा मंद्री आए उन्होंने पूरा शिक्षा तंतर को सनासन धर्म के खत्म करने का काम किया और आज से उज्जेन नहीं जुड़ा, उज्जेन पुराणिकाल है, उध्या मुध्रामाया काशी कांची अवंतिकापुरी, ब्रह्मा जी ने स्वेमिन साथ नगरी को बनाया, इसलिए ये पुराणिक नगरी है, और इसका एक महत्व है, पुरा तक कोई भाग ने इसे स्वि मा till Achatz. ने, महाम मंडलेशवर ये कहते हैं, आज ही क्यों? ये कहते हैं, आपने अभी क्यों, जब घ़्यान वाफी को लेके ऑल्रेडी, जब ताज महल, कुत्अ मेनार कोई है, ये कहते हैं भई आपको छोड़ो गई ले कहते हैं, ये कहते हैं कि आप जानबूच के, आप ज 2700 से हम एचमने को लेकर चल रहे हैं. 2700 के बात किसी उटाया है तो आर भारत ने उठाया है. तो आर भारत को इस सरी बते बते बताएंगे हम क्यों किसीको बताने जाएंगे. हमारा तियास तो लाकु सλ कुराना इसलिए हम सबको प्रचारित नहीं कर रहे है. हम नहीं चाहते हैं कि किसी से विवाद हो हम चाहते हैं कि नियाई के घर के मंदिर के नियाई शाला के अनुसार हमें हमारा श्यूमंदिर देवस्थान मिलना चाहिए इसके लिए हम नियाई के घर नियाई अलेई में अपनी दस्तक देंगे अपनी अर्जिस इस्ताफित उसमें ते कोई दोश नहीं है लेकिन जियाई जी वो कह रहे हैं कि हमें किसी से भी कोई लड़ाई नहीं करने हम किसी के भी खिलाब नहीं है जियाई जी मुफ्ति मन्जूर जियाई जियाई साथ देखे देखिए मैं आपको बड़ी जमेदारी के साथ कहूं महामन लेशवर साहब इस बात को बहुत जानते हैं और समझते हैं कि मुलके अंदर में एक ऐसा कानून है जिसे 1991 का एक्ट कहते हैं जो वार्शिप प्लेसेस को पोटेक्ट करती है ऐसे सुरते हाल में विर्दावन में और अलग-अलग मंदिरों में उन बाशाहों ने जिसे आप आतंकी कहते हैं नजाने क्या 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 कहते हैं उनकी हजारों एकड दी हुई जमीने आप आज भी उसका इस्तेमाल करते हैं, सेकडों एकड जमीने हैं, उसका आज भी आप इस्तेमाल करते हैं, और इस्तेमाल करने के बाद वावाई करने के बजाए, उनका गुन गाने के बजाए, आप उनके नजाने अकरांता और नजाने क्या क्या आप कहते हैं ठीक है वो हजारा करांता हों लेकिन जब वो दब था जब वो मुलक आजाद नहीं हुआ था जब इस मुलक में कोई सम्विदान नहीं था जब इस मुलक में किसी सम्विदान की कोई गुफटगो नहीं थी लेकिन आज हम इस मुलक में जी रहे हैं जहा मंदीरों की लिस्ट आपके पास है वो सारी लिस्ट एक बार लेकर किया जाएए नशाब ये ये है और मैं आपको बड़ी जिम्मेदारी के साथ कहता हूँ इस चैनल के वाले से पुरी दुनिया देखती है एश्वरिया कपूल को और सबको उसको सुनते हैं मैं जिम्मेदारी के साथ कहता हूँ कि आपके पास जो कानून है उस कानून को खतम कर दीजिये साथ उसके बाद आपको जो करना है, जैसी मनमानी करनी है, कर लीजे, इसमें कौन हस्ताशेप करेगा आपको, कौन रोकने वाला है, कौन आपको पहाँ पकड़ने वाला है, आरा, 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 जो अभी कंचन गिरी जी बात करिए कंचन गिरी जी बोलेंगे आपका कानू ना लगए वो यूसीजी की बात करेंगे शहजाद आ रहे हैं स्टूडियो में बीजेपी के नुमाइंदे हैं भई वरिश नेता है यूवा नेता प्रवक्ता है अभी आके अपना पक्ष लखेंगे लेकिन मैं ये कह रहा हूँ हाजिक खांसाब अब तो कल भी थे मैं जरा सेद जबात के पास जा रहा हूँ यूवा मुमिसलिम अक्टिविस्स है जबात साब सच पता करने के लिए मैंने कल भी बोला तो एक वकील साब आये तो उन्होंने बोला देखो सच नहीं ये सच पता करने निकलोगे तो लड़ाई हो जाएगी ये सच पता करने में लड़ाई क्यों लड़ाई किसी की बात नहीं है लड़ाई करने की कोई बात भी नहीं है देखिए समस्या ये है कि आप मुगलो के इतिहास को बताते हैं कि मुगलो जो हैं अकरानता थे मुगलो ने आ करके बड़े जूम करें आप उन्हें मैंसे पूछ रहा हूँ जी बूली बात कंप्लेट करने हैं बागते काफी जहीन आदमी माशाला करी क्यूंकि जिसवक्त अंग्रेज हंदुस्तान के अंदर राज कर रहे थे तो बहृत से लोग अंग्रेजों की घुलामी कर रहे थी टून की बूंट पॉलिश कर रहे थे और ये RSS के लोग बड़े एकसपर्ट थे बूंट पॉलिश करने में अंग्रे हो के जैसी देखते हैं था अंग्रेज़ आ गए उनकी बूट पॉलिश करने लगते हैं पर इसमें पर अपके सब समझे लेकिन इसमें सच पता करना है अगर अगर कुतो मिनार में बोली बोली सुन रहीं सुनी रहा हूँ परोपगंडा ये पूरी चीजे फैलाई हुए और भारती जन्ता पार्टी की पीछे से सपोर्ट की हैं आप पढ़िए जाकर के सावरकर साब को के अंग्रेजों के साथ उनके क्या संबन थे इतनी लंबी-लंबी माफिया निखी और उसके बास साथ साथ रुबए मिलते थे उनको कुछ चीज़ के लिए करके सच के साथ होता ही है यह तो आप मानते हैं तो अगर कि सच पता करने के लिए निकले हैं और लडाई हो जाएगी इसका क्या मतलब है आरेसस की लोग सच बताएंगे नहीं कून लोगे पीछे सपोर्ट करते हैं आरेसस की लोबी को अर्केलाजिकल सर्वेव अफ इंडिया है अरे सर जब जब जबारत अज़ाद हुआ तब भी वह इताज़ भी यह है अभी यह कानून कहा गया आप किसी और से करवालों का वर्शू बैक केंग कर दीजे किसने आपको रोका है आपका भरोसा किस पर है अमरीका की एजन्सी पर उसमें करा लो जाए आप तमाम ऐसे लोगों की चीजे उपर रहे हैं आप बताईए मुझे अंग्रेजों की मुखालब प्र जबाद आप ने बोला आप अब बहुत जईन्सी बात कर रहे था अब आपको भी करना पड़ेगा न हम बात कर रहे हैं जो हमारे भगवानों को मैं आ रहा हुआ मन्दर बॉले बाबा का मंदर परवराम का मंदर किशन का मंतर कि गया रहे हैं सबस्क्रोलिस यह जवात में हैं चाहर हैं। है दितन आगा भात्रव्स कि पास जनों टोना का चेंड तोई ते को एक मिनधदू समस्दें उनने पाद को यद्ट अन्च इप कंचे इनगरी लगां को इंगरी जवड जबाद जवाद जवाद मैंने इस टार्थ आप से किया आ कि रहने लोड़ार क्षाप कि आप अपनी जवाद मैं आपको मौकद दुनिया जानती है जावाद एक मिनट अब्धिंट कंचंट जी मैं हारा हम आपिसे सवाल पूछ रहा हूं आपके महाकाल मानफ सेना ने कल कोतो मिनार के बार 너 रेखेशदा कि यह जद में सिस्के बाद आ पती जी का वहां मुर्ती फर्तिमा रखी वी है आप कहां तक उसे चुपाई है कहां तक आप नीपा पोती कीजिएगा वह विश्णु इस्तंब था और है जबाद ने थोड़ी कि नहीं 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 किया जबाद रिलाक्स तो आप नहीं कि मुगल में हर चीज तोड़ा है हमा छारा ओंधा बनाया थे घिए ओक यश् miracles ऑनि शόद रतख हर ठीक है उसलमाने शाजा ठीक है है और जो लिशेजार नहीं ही यह पहले तो इनका जो आप्सेशन है ना कि देखिया अंग्रेज अंग्रेज ठीक अच्छी बात बात पूरी होने देना देन यू कम तो इट पहले एक बार समर्थन करो नया पार्लेमिंट बन रहा है उसका आप समर्थन कोन नहीं कर रहा है इस विशेट पर आओं बहुत अच्छी बात है अब देखो आप विरोध कर रहे हो अंग्रेजों के दलाल हो क्या विरोध क्यों क्यों कर रहे है अच्छा नहीं भारत का पार्लेमिंट बन गजा इसका सवाइब आपक शाट रुपे रुपे अच्छा विरोध करना करना अबीज प्रॉमिस लेकिन डिवेट पूर रहे हैं प्रीज नहीं करेंगे आप इंटर्वेंट नहीं बोले यह आप बहुत ग्यानी हैं लेकिन थोड़ा रिल्याक्त इनको दिक्कत है, साधवी जी चली गई, भगवान जी चले गए, अब जवाब देने गए, आज एक तरफा वाला सेकुलरिजम बहुत अच्छा है, मैं सडकों पर अपनी नमाज अता करता रहूं, हिंदू इलाके में तो सेकुलर है, पर अगर ये लोग चले जाए कुतुब मिनार पर कुछ करने के लिए तो ये कॉमिनल हो गया, अब ये शिव मंदिर पर कोई वजू कर रहा था, तो ये बोले थे तो भारत का सबसे अच्छा चित्र है, गंगा जमुनी तैजीब का, तो इसको भी गंगा जमुनी तैजीब मानो, कि कुतुब मिनार पर चले गए, व कितने प्रावधान है, और कौन से प्रावधान में लिखा है कि विडियोग्राफी करके साक्ष इखटा नहीं किया जा सकते, ये इसका जवाब अपने समय में देंगे, पहला सवाल है मेरा, दूसरा सवाल मैं इसे पूछना चाता हूँ, ये ग्यान वापी का मुद्दा नह जाएंगे, ये शरिया लोग है, ये से पूछे है, जब विडियोग्राफी करने का आदेश कोट का आया है, एक सके वह णेजा समय्दान की रिख्यार से जलाएंगे, शक्ता है कौन क्या के लिख कहलें देखा हों, वाश्य सकता है, खागशी कर ने फिखनेंगे, ये सारे ए कर आदेश का हिंदुस्तान के हो पूरी दुनिया ने का अप का हाधी आदे हैं आप ऴनाजा है अप आप इसके सोख को रोड ही दूरार गोल गौण का दिन था अरे कुना पर एक्सिर्द है जा जाव जाए जा जाए नशी इसलेप जा भी अग्या ऐन्या प्र यह जिल्सक्ट तोपिक रहते हैं तोभिक मैं बंचल रहा हूँ मैं ला रा रहा हूँ ना ला रहा रहा हूँ ला रा रहा हूँट प्सक मैद मन रों private की मैंद अब भारते जेन्टा पार्ती पारिजान परटी का थे हम्सलिमन गळाँ सुंडिये मेरी यह यह जो आधिए यह एक सावाद पुर्ण आट ताकतित म सज़ए के पस्चिमी दिवार पर वहां पर मार्श इंगार गौरी की प्रतिमा है गड़ेशू की प्रतिमा है नंदी जी सामने है वैसे तो शिव्लिंग के सामने होते हैं उसके अंदर कमल का चिन है स्वास्तिख य यह मुसलमान मुए प्रथा है इन चीजों की पूर्जा अर्चना करने का मुझे बता दीजे मुझे मेरी जानका हाजे का आपके जवाब करेंगे ना देखिया जब इस बुल्च में मुसलिम हुक्म राए निदुस्तान के हिंदु भाईयों की जितनी कियर उन्होंने की इतिह लग Onे किसी और ने कि मस्जिद है इसलिए हotomाएं जाज अरं हम आपकी बारी में मैंकी मासजिद आ इसलिए बनाए जाए कि मंदर की जिमेदारी जैसे आज मस्जिदчи जिमादारी सरकार किए उसे हमाने में ऑनकी सिपाइक और और वोस्पाई 5 वक्ती नमाज पढ़ते थे इसलीए मापने शह्दाद का क्या सवाल था वह आपने शह्दा साब یہ कहरे हैं ईंदुस्तान हमारा हिंदू भाईयों का मुल्क था कि हमारे देश में कोई मुस्लिम फेक्टी नी लगी हुई थी हमारे देश की मतलब मस्जिदों पर एक सब्सक्राइब तरक हो रहा है वह सुन लीजिए सुन लीजे सब वारा है आपकी बात होगे आपकी बात होगी एक मिन यह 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 कहने हैं है रहते ते लिए मंदिरों बे उन्होंने अगर इनकी मूर्थियों का इस्तामाल पूप जुर्म नहीं जाते हैं आपके महजीद में जाके रामाइन कुल लिए आप उसको मानेंगे गंगा जमना तहजीब मानेंगे दीजी एक दिन नावाज पढ़ने हमें रामाइन करने रामाइन कितना आपका जिग्रह बढ़ा है वो भी मैं जालो जब आपके मंदर में नमाज पूढ़ने जाए जबाए लेक्म आप single को मैं करता हैं यह स्किए स्लां के रहा है यह कुरां यह इसलिए हम राम की यात्रा निकालते हैं राम नौमी पर उस पर दंगा करोगे उस पर दंगा करोगे उस पर लिए यह बहुत आ रहा है विए जाद वेट आ रहा हूँ पर दो हमने निकाल लिये तीस साथ बो जाद में सब्सक्राइब बहुत करों के वह सब्सक्राइब निए और वह सब्सक्राइब निए परसों लगाई पर मोनोलोग है वह रहा कैमरा बोलते रहो करो खतम बात फिर मैं आपको कहता हूं कि आपको कॉंग्रेसी स्पोक्सपसन की आदत लगे फिर आप नराद हो जाते हैं फिर आपको आदत लगे खराफ हो जाते हैं एक मैं आपको बताना चाहता हूं एक ट्वीट आया है विनोद एक तथाकतित पत्रकार है वो कहते हैं शिव मंदिर में वजू और नमाज इसका न यह एक इर्फान नम यह देखे वह आईटी से अरे जो कभी तो मदर से आओ मदर से कर पास आउट को यह करके हाजिक खान साब वह बहुत अच्छी है विनोट कापड़ी नहीं कुई पर आप आप यह सोचिए खैदाद भाई आप आप ही ने आप यह अनुराद बहुत सवा कोई मतलब नहीं हाजिक खान साब एक मुसल्मान ने ट्वीट किया कि देखे शिव मंदर में यह सारी वजू नमाज की जा दिया तो किसी ने उसको कोट करते हुए का बहुत अच्छा यह भारत का नाम है अब यहां पर साद्वी जी ने अच्छा प्रस्ताव रखा है कि मस् अब यह भारत को रही है और वहां पर सुन लेजे अब सुन लीजे शुन लीजे एक मिनट आप बोले जा रहे हैं आप बोली ती कह रहे हैं जहांगीर पुरी में हनुमाज भी पढ़ेगा ना सो तरा डे 25 करता सो वह यतिरा निकाले थे मज्जित में से 500 लोग लेकर आते हैं कि पधर लेका आते हैं प्रंपिभा अते हैं वांसर कर यहां हो रहा है मिट सिभी मेशन हो रहा है इंवज harsh कैशन हो आपका नाम अजदी है आपका नाम अजदी है अजदी साहँ हो एक से निक से अज़ी साहँ मुझे बताई यह कहने है भई सच पता करने अगर जाए कोई एक इंडिविजुल नहीं कोई एक संस्था नहीं सरकार को सरकार कोट तो ऑडर देगा असाई जाएगा जहां वह हो रह है ग्यान भापी को लेगे इसको चेंज करो उसको चेंज करो मैं कहरो कोट ओडर देता है ग्यान भापी से शुरू हुआ मतला अजयन तक आया यह कहरे है भाई हम सच पता करना चाहते हैं दूद का दूद पानी का पानी करना चाहते है और सच पता करने में किसी को कैसी दिक कौन काला दिक्कत है यह क्यों ताउले हुए में कल फैसला आ जाएगा कल कोड का फैसला आएगा क्या क्यों को पेट में दरद हो रहा है दूद का दूद पानी का पारी हो जाएगा हम करते कोड का फैसला मानेंगे क्यों पादे हैं यह जाकर वाउत हमा जाते हैं आपने विल्क्स रिलाक्स चुना आप बढ़का रहें आप बढ़का रहें यह यह कहते हैं कि फुस्तों मारते यह लिखा है आप लिखा हुए है अगर लगा है यह देखो फूदे लिए लगाया कुछ अजी साथ अब मैच पता करने अगर कोई जाता है गुजरात यहां कहा से आले है यह देखो फूदे लिखा है यह देखो फूदे लिखा है अगर महंगाई से सारे लोग बुरे लोग भटका रहे तो आप क्यों आगे इस डिबेट में आप बोलते ना आप आप सिलिंडर लेकर बैट रहते घर पे कि बहुत महेंगाई बढ़ चुकिया मैने आऊंगा इस डिबेट में अचा सुन लिजे आप ने की आप इंकमिंग आउट इस अब बचता है बोपु को यह अंदर लेता है अब बहुत थाए आप ने बोला कि यह भगवा पाहिनने वाले लोगी भड़काती यह ओवेसी भगवा पहंता है के जुसने बोला कूंड की निया आपने भी बोला इक चिल्वित परके कि यह भड़काते हैं बहुत नहीं लगता है पार्टी ने लगती इन्होंने उंगली दिखाई एक से कर रहा है आप ने बात नो जाने भगवान जी बोली बोली ओवेसी ने का खून की नदिया बहेंगी कोड क्या देश से वेसी जब पूछाना को आप वेसी की वकालत करने हैं अप आज में ने का एक्षन का रियक्षन हो आखमार करेंगे जब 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 जबद करेंगे जबाद एन्जे बगवाण गरेंगे अप मैं बड़े हैं पाथ सेकंट फांटिटाने ने देखे देखे निगे इसलिए हुए हरे उड हिडाई कर देख द BBQ के लिए ऐसे नहीं है तो उस्थार एक लोगते मुसल्मानों की लीडर हिंदोस्तान नहीं है बहुत बड़े-बडे लीडर हिंदोस्तान में हुए जिन्होंने मुसल्मानों की रहनुमाई करी और तमाम दिगर पार्टी से अंदर रहें इनकी पार्टी जिन्षमान की धिर पूले बड़े अच्छे मुसलिम लीडर और पढ़े लिक्खे लीडर आ तो इक उतापूर भी बसा हुआ है और मुगलों के दौर मुगल बहुत अच्छे थे एंदु है अमन कि आशा करें पोश्टर को धाउ क्या है जादन जबार मुघ्वाट ले yağना के दौर में में लिखी गई शेजाद भी और मुगली मुद्य पर दो लोगों के पीच्छिगे उन दो कछंचंचंचंचंचंचंचंचंचंचंच सब्सक्राइब एक तरियें फिर पूंद एक कर दिए गार। विकले तोले टूपी बोली होड़ी दोट दों आपकर तूपि अभियाल से आप सिर्फ शेजद से बात करेंगे आप शीजद से लेकिन एक प्राइब सब्सक्सटें लेकिन लेकिन एक मिनट भाईया सेजाद दे रहाँ टेंसे कि जाना करो तेंसे सेत्ना इतना किया रहा हूँ तो आपको जो मगलों का बहुत है तक कितब जामत पढ़िए उसके कितब नहीं लिखता होता है इसके लिए पढ़ने के लिए पढ़ना पढ़ेगी अब भी गया इसे वाप भी गया जाना जाना चाहिए आप आप उसको बोलने जाना पर आप चुछाइब जवाद नहीं तरह आप शक्ता का टाफ के लिए पाफ पास था आपके लिए पॉसके सब्सक्राइब जाद क्वेट पैसे नहीं इन वे लाख प्रिया सतों को सब्सक्राइब डिर्यासतों की अलगे लख स्क्राइब आंप समझे मेरी बात जवाद जवाद जो किया मुगल्स ने किया उसके लावा किसी ने कुछ नहीं किया इस पर आपको रामपुर सीटापुर याद है आपको काशी याद नहीं आपको काशी याद नहीं है आप और चीजा पूर याद है एक थाली में खाना खाया हम फ़िए खाली को बचा कर गरें जिन्दा करने किया जाएं जबाद और शुवाद नहीं है तुप तुट हारा हूँ थाकुर रोशन सिंग पंडित राम पर खात बिस नहीं है जवाद का माय डाउनम नहीं सुनेरा Company करदिया अजी ची मेंट है हाजिक झान होड़े जवाद योर Dragh टो जब Los Angeles अधा टो एक तो जब कोट का आदेश आया, एक कोट का आदेश आने के बाद के वल ओएसी नहीं, बलकि सभी ने भढ़काने की राजनी थी, यासीन ने कहा, गर्दन पर तलवार रख दी गई है, यासीन ने कहा, प्लीज, मैं आप सारी, जावेद, आप धाई मिनट बोल रहे हैं, प्ल कोट के ओडर से, ये ओएसी बोलता है, खून की नदिया भाएगी कोट के ओडर से, ये बोलते है, एलाने जंग हो गया, लाउट स्पीकर का फैसला कोट देता है, एलाने जंग हो गया, मैं आप से पूछना चाता हूँ, क्या आप लोग जाकर वहां पर गए, करवादो 207, 211, तैया अब दूसरी बात, ब आपने बोल लिया, ये दूसरी बात, ना चता हाँ मैं कैने कि मुगलों से अच्छा कोई कर सब्सक्राइब और यह मर्यादानी डेट की यह मैं समझा समझा के सक तक कि मैंने मैं कॉफ कर दिया सिहाद है अची सका साथ तो देद लिए इस धेयर का उसार स्ब्स का रात मैंна 2021 सोबारा ते सब्सक्राइब तो आप जो डिबेट का अर्थिकरमन कर रहे ना ये बुल्डोजर चलाना मुझे आता 15 साल से डिबेट कर रहा हूं जब चलेगा ना जब चलेगा सब्सक्राइब तब आपको पता चलेगा बिलाते रहोगे आप रखिये फिर मैं सबको शांत करता हूं पेरा बोलिए तर्डी सेवंटी में विज्वल्स के साथ शहजाद और आओ तंचन जी मैं आपके पास अलग से आ रहा हूं आप बोलेगा बाकिने आपके बोलेंगा आपने बोलेंगे बोलेंगा थी सेखिंड दीजे शहजाद को पर आपके बास आप बोलिए शहजाद अब मैं बैटने कोट के पास एक पक्ष गया और कहा कि हमारे यहां पर पांच महिलाएं जो दैनिक दरशन करना चाहती है अपने विग्रहों को सुरक्षित रखना चाहती है यह उनका धार्मी कदिकार है कोट के पास जाकर उन्होंने नहीं तो कोई गलत नहीं है तो आज आप枡ा से हाजी खान कीू भागता है वही बागता है जिस्को पता चल जाए कि मेरी अस्वियत क्या है देगे तो ना कोई कह रहा है कि अगर आपको आप चलना चाहते हैं जस आप सभी काया कमेटी ने नंबर दो बाद हमारे बगवान साब कह रहे थे देश में हमारे मौन बागब अगर सबसे बड़ा रहा हिंदोस्तान बाद हमारे बरे भाईयों पर हम बरदाश नहीं हो रहे 65 क्रोड कैसे परदाश करोगे इस मुलक मैं अगर सबसे बड़ा हिंडिया रहा हिंदोस्तान और भारत रहा तो मुगल बाश्या अकबर और और अरंजब पिर रहा और भारत मा की चाहिए और अरंजब का प्रेम ऐसा क्यों है और भारत की त्यांदी जी नहीं चाहिए और यह बहुत और यह बहुत बहुत है और भारत मा के आपने बोल रहें आप नहीं बोल रहें और आपको पर्सनल डिबेट करनी आप जाए पीछे आपको पर्सनल डिबेट करनी है आप जाएए पीछे नहीं आपको परसनल डिबेट करने पीछे जाएए करिए प्लीज रिलक्स आप देखें का रिकॉर्डिंग यू स्पोकन दो मॉस्ट अज्दी साब को बोलने नहीं दे रहा है अज्दी साब अज्दी साब अज्दा पुना वाले ने जो एक पुन पुना वाले ने इसकुष छोड़ा है अब लिए अज्दी साब आज दिया कोट लेके जितना आधिश दिया था उसकी वीडियोग्राफी होई है कोट ने माना है आज मी माना कल कोट फैसला देगा इतने हुतावले क्यो है शादा साब कल फैसला आ जाएगा सब को सम माने त तकरेंगे अच्छा जो है उसको मानें इनके पेड़ में दर्फ के और रहा है इन्होंने ताज महल कहीं चुड़ा दिया ताज महल कहीं हो करें हमारा मंदिर है बोड़ दिया बगों बोल रहे हैं तुम बढ़कर करके बोचु सिनार बनाई यही है इस बात कर अश्य है आप आप चल आप आपको दिखाते हैं आप देखो छाश निया आपको दिखाते हैं शाक्षे जवाबतार क्या गया है खtat ख Chand शाब देरा है जबाद में आ रहा हूं कंचंचन जी एक सिक्ड़ी अब उन्होंने शहाद से सवाल पूझे जवाब दे रहें फिर मैं रहा हूं तो दो बातें जो असधी साहब ने उठाई है में तो मुमताज के मकबरे पर इसलाम में कौंट सी परता है नमाज पढ़ने की वहां पर नमाज परने की लोग यह अंग sitten हैं ऐसा थीज़ नहीं एक सिर्ट एक सब्सक्राइबसे गांपर्पन कि जा जाएंस लिए यह क्या आ किया रहा हैं अग़कर नहीं कि यहां यहिक यह पर जाएंसरा बाइन कि पहुदि और खेंधा जाएंसरा कर दोके वाधूरिक यह यह शोड़े़ा कि यह शार बिलीड़े कि आपको मुम्ताइच के मखबरे से लगाव आपको रगाव रह सकता है मुम्ताइच के पर वो लोग तो कोट गए ने समविधानिक तरीका है आप तो कोट के बदले आप तो सड़कों पर उतराएं लेकिन दर्शकों से पूछ रहा हूं मैं यह दर्शिकों से पूछता हूँ पूछता है भारत हाजी खाजब रिलाक्स रिलाक्स आप सम्राठ अशोख सम्राठ अशोख सम्राठ अशोख और सम्राठ कनिश्क भूल जाते हैं इरान तक हिस्ट्री है न यह भी तो जबवाद दर्शक देख रहे हैं मैसेज कर रहे हैं मैं आपको बता हूँ, वो कहते हैं, सर, इनको ये तो बताईए, कि भारत समराट अशोग के जमाने में पाटली पुत्र से लेके इरान तक रहा, इनको इतियास का नहीं पता, ये सिर्फ अंग्रेजों और और अरंग जेब पे क्यों अटक जाते हमें, और अरंग जेब से दिक नहीं लेकिन, जूटा बाग्सा पे, मैसे जै गुरू, मैसे जै बिल्डिंग बताओ इरान में, इरान में बताओ शोग की बनाई वी बिल्डिंग, हिंदु आग, जो हिंदु हमारे हुकम राते हैं जो इसके, उनको इंडोनेशिया, एक सा पच्छिस से लोग को इरान नही एक बिल्डिंग बनाई यह नहीं मानेंगे, तस्ति बारी हैं तौरी है, ऑस्ति साब सुन लीजे, सुन लीजे अज़्डि साब को,ुटिस बुटिस निजब वहां आखवालतान में है, हमें तसलीम है, क्या आपको नहीं पता पिस तालिवान में किस तरह बड़े-बड़े बहुताम बुद्धा की मुर्तियां तोड़ दी, बम से उड़ा दी, हमारे मुगल बाध्चाथी, अख़वानिस्तान चले का हिरां तर हम क्या हो रहा है, हम बहुत इंपोर्टेंट, एक बहुत इंपोर्टेंट टेस्क कर रहा हुआ रहा है, सवाल पूछ रहा है, आप सब से नहीं सवाल पूछ रहे हैं शहजाद इसाथ कि जवाद 30 seconds to you last 30 to you अशादी जी आपके हिसाब से क्या औरंग जेब ने कोई मंदर तोड़े मेरे साब से तो ली तोड़े औरंग जेब अच्छा आदमी थे अच्छा आज वह है जवाद जवाद बोलो जवाद टाइम नहीं जवाद जवाद अपनी उनली चबाद बोलो जल्दी लहू को लहू लिखते हैं पानी हम नहीं लिखते हैं पानी हम नहीं लिखते हैं कुछ तो बात है तारीख नास करती है हम पे तारीख हम लिखते हैं कहानी हम नहीं लिखते हैं यह सच्चा ही इंडुस्टाइब आप सब्सक्राइब जिन्दा बच्चों को दिवारों में किसने जुनवाया था गुरू तेग भादर को चांदनी जोग में किसने गतल किया था बताएब जबाब दीजिया जवाब सुनी पाइब सब्सक्राइब करेंगे आप शर्माजी नहीं बूल रहे हैं मैंसर इतना क्या रहा हूं आज की तारीक में हमें ऐसा काम करना है ऐसा काम करना है जो लोग कहते हैं न कि हिंदू-मुसल्मान के बीच में डिवाइड और गहरी हो रहे ग्रेटर दर मतल्द लाज़े दे ग्रैंड कैनियन ये खत्म करना है लेकिन सच सच ये बहस अभी खत्म नहीं या जारी रहेगी बहुत बहुत सद्सक्ति फार्टर जी चुए शचान वापी की बात हो चाहे ताजमेल की बात हो चैका तुम एक पक्ष कहता है बही इतना जूट परोषा गया है कि इतनी परते हैं कि परते हटते हटते भी सधिया लग जाएंगी तो दूसरा कहता है जान बूच के हो रहा है भढ़काने क के लिए और आइसाद्गुरू थाहれ हैं बात ज्यारवाफी की हो बात राव मंदिर की हो बात कृष्ण जन्व घुमी की हो बात कुत्व मिनाज की हो बात ताज महल की हो या बात पीस हजार उन्धर मस्थलों की हो जब भारत की बाहर से आये हुए आकरान्दा associated ने भारत की ऊपर लूट पार्ट मचाते हुए यहां पर धर्म का परिवर्शन कराते हुए और भारत के मूल संस्कती और मूल आत्मा सनातन संस्कती के मंदिरों को बिध्वन्ष करते हुए उनके प्रतीचों को मिठाते हुए यहां के हमारे नालंदा के विस्व विध्व जालय में नालंदा के विष्व जालय में नब्य हजार सी चादा पुस्तकें धर्मसास्त्र जिनको जलाते हुए क्योंकि यह बात सभी जानते हैं जब बाहर से आकरांता आए, तो उनके दिमाग में भी ये बात थी, कि अगर हिंदुस्थान को मिटाना है, इसके संस्कृति को मिटाना है, तो ताथकाली समय में ये लूट पार्ट को हम करी रहे हैं, पर इनके प्रतीकों को भी अगर हम मिटाकर चले गए, तो प्रतीक विही कोई भी संस्कृति या समाज बहुत जल्दी खड़ा नहीं हो पाता है, मैं तीसजार उन प्रतीकों और मंदिरों की बात करता हूँ, अगर इमानदारी से भारत देश, हंदुस्थान के हिंदो, मुसल्मान, इसाई, और सारे मिलकर उनकी जाच करें, और जाच करके उन प्र हम भारतवाती हैं, हम भारतवन्ची हैं, हम हिंदुस्थान के लोग हैं, हमारे पूरवज, पात के साथ पूरवज पहले, पूरवज सब के एक हैं, लेकिन महाराज, एक वो जो पक्ष है, क्योंकि फिर यहां पर डिबेट शुरू हो जाएगी, मैं इसलिए आप से पूछ हूँ, वो दूसरा पक्ष कहता है, कि भाई सद्गुरू कह रहे हैं, कि है, लेकिन ये तो सदियों नहीं, मतलब ये तो, मैं कह रहा हूँ, सो, डेड़ सो, दो सो, तीन सो, चार सो, पांत सो, हजार साल पर डेश में एक वहेस चड़ गए, कि आपको एक पक्ष है, वो कहता ह है, कि भाई, आपको जूट परोसा जा रहा है, कोई आज या कल से नहीं, सदियों से, सदियों से भी पहले से, सिकंदर और पोरस की लड़ाई याद है आपको दर्शुरू, मैं आपसे पूछता हूँ आज, सिकंदर और पोरस की लड़ाई याद है कि नहीं, पूछता है भ मैं सिकंदर और पोरस की रड़ाई में लेकिन फैक्ट जब निकाले जाते है तो उनको काउंटर किया जाता है भाईया पोरस जीता था सिकंदर नहीं अलग-अलग इस्टॉरियन अलग-अलग फैक्ट लेके आते है तो आज ये डिबेट है मैं चाता हूँ मेरे गेस आ जाएं बिलकुर बैठ जाएं था मैं अगले दो मिनट में चुलू कर रहा हूँ ये एक असलियत है तो एक पक्ष वो जो ये कहता है जो जूट परोसा जा रहा है एक के बाद एक और दूसरा ये कि आज दूसरा पक्ष ये कहता है कि आज ताज महल का नाम आप कुछ और रखना चाहते है कुत्व मिनार का नाम आप मतलब ताज महल को कुछ और रखना चाहते है कुत्व मिनार का नाम कुछ और रखना चाहते है ग्यान वापी मौश का चल रहा है महां मंदिर था तो ये सब जानबूच के हो रहा है और उनका ये कहना है कि बेसिक मुद्दे से ध्यान हटाने के लिए उरा है लेकिन जो दूसरा पक्ष है दोनों पक्ष होंगे आज डिबेट होनी चाहिए फैक्स पे वो ये कहता है कि सिकंदर और पोरस की लड़ाई से लेके ताज महल तक कुटब मिनार तक फैक्स को औल्ट रखिया गया ग्यान वापी मौस्क क्या हो वो कहते हैं जब वहां से अगर स्वास्तिक आया वहां पे स्वास्तिक बना हुआ है वो कितना पुराना है वो कहते हम से पूछो आप अपना फाइंडिंग करा लो कुटब मिनार के वहां से वो कहते हैं भाई ब्रह्मा विश्नु महेश की मूर्तिया निकल रही है अपने आप चेक करा लीजे कितने साल कितने दशक नहीं कितनी सदियों पुरानी तो दूसरा पक्ष कहता है देखो तुम ये सब कर रहे हो भड़काने के लिए का तुम ये सब जान बूच के कर रहे हो इसलिए कर रहे हो क्योंकि तुम्हारे पास कोई और मिन्दू नहीं लेकिन फिर काउंटर आता है वो कहता है अगर मैं गलत हूँ तो तुम भागते क्यों अगर मैं गलत हूँ तो तुम जाज से क्यो भागते हूँ जो जूट वो कहते है एक पक्ष की भई जो जूट परत दर परत लगाते रहे ये क्या है अगर नीचे बहुत मतलब मैं कहना चाहता हूँ कि अगर आपके पास एक कोई चीज खराब हो गई है उसके उपर आप कुछ लगाते रहे लगाते रहे लगाते रहे लगाते वो यह कहता है कि जूट की इतनी परते हैं सद्गुरु जी ये सब चाहें ज्यानवापी की बात हो चाहें ताजमेल की बात हो चाहें को तुमिना एक पक्ष कहता है भई इतना जूट परोसा गया है कि इतनी परते हैं कि परते हटते हटते भी सदिया लग जाएंगी तो दूसरा कहता है जान बूच के हो रहा है भढ़काने के लिए हो रहा है सद्गरू नमस्कार आईश्वरिया आपने अभी जो कारंभिक में सारी बातें कही मुझे लगता है अगर दर्सकोन और अस्रोताओं ने जिसे सुना होगा तो उनके बहुत सारे डाउट्स क्लियर हो गए होंगे और यहां जो भी बिद्वान बैठे हुए हैं चाहे मुस्लिम स्कॉलर हैं चाहे राजनेटिक पार्टी के हैं या सादू हैं वो सब इस संबाद में भाग ले रहे हैं बात ग्यासवापी की हो बात राममंदिर की हो बात कृष्ण जन्म भुमी की हो बात कुतुब मिनार की हो बात ताज महल की हो या बात पीस हजार उन भरमस्थलों की हो जब भारत की बाहर से आए हुए आकरानताओं ने भारत की ऊपर लूट पार्ट मचाते हुए यहां पर भर्म का परिवर्टन कराते हुए और भारत के मूल संस्कती और मूल आत्मा सनातन संस्कती के मंदिरों को बिध्वन्स करते हुए उनके प्रतीकों को मिठाते हुए, मिठाते हुए लिटाकर चले गए तो प्रतीक विहीन कोई भी संस्क्रति या समाज बहुत जल्दी ख़ड़ा नहीं हो पाता है मैं तीस जार उन प्रतीकों और मंदिरों की बात करता हूँ अगर इमानदारी से भारत देश हंदुस्तान के हिंदो मुसल्मान इसाई और सारे मिलकर उनकी जाच करें और जाच करके उन प्रतीकों के आधार पर बड़ी सौहार दिता के साथ इन चीजों को वापस कर दें क्योंकि वो जो बाहर से आकरांता आये थे ना हमारे थे ना यहां के मुसलिमों के थे ना यहां के इसाईयों के थे हम भारतवाती हैं, हम भारतवन्सी हैं, हम हिंदुस्ठान के लोग हैं, हमारे पूरवज, पांक के साथ पूरवज पहले पूरवज पहले पूरवज सब के रहे हैं नहीं, लेकिन महराज, एक वो जो पक्ष है, क्योंकि फिर यहां पर डिबेट शुरू हो जाएगी, मैं इसलिए आपसे पूछ रहा हूँ, वो दूसरा पक्ष कहता है, कि भाई सद्गुरू कह रहे हैं, कि हैं, लेकिन ये तो सदियों नहीं, मतलब ये तो, मैं कह रहा हूँ, यहां, उसको आज अगर टरन ओवर करोगे, यानि अगर उसको बदल रहे की कोशिश करोगे, तो उसमें तो और दिक्कत हो जाएगी, उसमें और समाच तूड जाएगा, उसमें विभाजन हो जाएगा, उसमें हिंदु-मसल्मान के बीच की जो दरार है, वो और बड़ी हो यह काउंटर आता है, वहां से मालाच जाएगा, पांसो साथ सो बर्स पहले किये गए जिल्म के खिलाफ अगर हिंदु-मसल्मान और इसाई साथ में खड़े होते हैं, तो आज जो बतवारा है आपस में, आज जो थोड़े बहुत हमारे भीतर में भाई चारा की कमी है, अग जो किये गए हैं, अगर उनके पक्ष में हम एक का खड़ा होते हैं, तो यह आविनिटी बनती है, एक का बनती है, नकी बिगरती है। हम सबको पड़ाया गया, कि सिकंडर जीता और पोरस हरा, क्या पड़ाया गया अगर गलत बोल रहा हूं तो बताईए। क्या ये नहीं पढ़ाया गया हमें सिकंदर और पोरस की रडाई में लेकिन फैक्स जब निकाले जाते है तो उनको काउंटर किया जाता है भाईया पोरस जीता था सिकंदर नहीं अलग-अलग हिस्टोरियन अलग-अलग फैक्स लेके आते तो आज ये डिबेट है मैं चाता हूं मेरे एक गैस साजा है बिलकुल बैट जाएं साथ मैं अगले दो मिनट में चुलू कर रहा हूं ये एक असलियत है तो एक पक्ष वो जो ये कहता है कि भाई जूट परोसा जा रहा है एक के बाद एक और दूसरा ये कि आज दूसरा पक्ष ये कहता है कि भाई आज ताज महल का नाम आप कुछ और रखना चाहते हैं बेसिक मुद्देस ध्यान हटाने के लिए और आए लेकि जो दूसरा पक्ष है दोनों पक्ष होंगे आज डिबेट होनी चाहिए फैक्स पे वो ये कहता है कि भाई सिकंदर और पोरस की रड़ाई से लेके ताज महल तक कुटब मिनार तक फैक्स को और्ट रखिया ग्यान वापी मॉस्क पर क्या हो वो कहते हैं जब वहाँ से अगर स्वास्तिक आया वहाँ पे स्वास्तिक बना हुआ वो कितना पुराना है वो कहते हमसे मत पूछो आप अपना फाइंडिंग करा लो कुटब मिनार के वहाँ से वो कहते हैं भाई ब्रह्मा विश्नु महेश की मूर्तिया निकल रही है अपने आप चेक करा लीजे कितने साल कितने दशक नहीं कितनी सदियों पुरानी है तो दूसरा पक्ष कहता है देखो तुम यह सब कर रहे हो भड़काने की लिखा तुम यह सब जानबूच के कर रहे हो इसलिए कर रहे हो क्योंकि तुम्मारे पास कोई और मिंदु ने लेकिन फिर काउंटर आता है वो कहता है अगर मैं गलत हूँ तो तुम भागते क्यों अगर मैं गलत हूँ तो तुम जाच से क्यों भागते हो जो जूट वो कहते है एक पक्ष की भाई जो जूट परत दर परत लगाते रहे ये क्या है अगर नीचे बहुत मतलब मैं कहना चाहता हूँ अगर आपके पास एक कोई चीज खराब हो गई उसके उपर आप कुछ लगा जारखन की खनन सचे वाई एस पूजा सिंगल गिरफतार राची में सोला घंटों की पुस्ताज के बाद इडिने की गिरफतारी पूजा के घर से मिले थे 25 करोड कैश काशी की ग्यानवापी सर्वे विवाद पर सुनवाई पूरी कोट कल दुपहर में सुनाएगा अपना फैसला हिंदू पक्ष्णे की शाही मस्जित के तैखानों के सर्वे की मांग गुजरात के राजकोट में अरविंद केजरिवाल ने बीजेपी पर हमला बोला कहा 27 सालों से गुजरात को लूट रही है बीजेपी गुजरात अब बदलाब चाहता है करनाल से किरफतार आतंकियों का बड़ा खुलासा कहा पाकिस्तान से आतंकी रिंडा भेशता था विसफोटक और ड्रग्स दो फरजी गाड़ियों की आरसी भी वरामत यूपी के डीजीपी पर योगी सरकार का हंटर का मिला परवाही पर हटाए गए डीजीपी बुकुल गोयल डीजीपी नागरिक सुरक्षा के पद पर हुई तैनाती नमस्कार मैं सेयद सुहेल और आप देख रहे हैं प्राइम टाइम का सबसे बड़ा शो आप देख रहे हैं भारत का प्राइम टाइम हमारे साथ स्टूडियो से ग्राउंड तक बड़ी टीम मौझूद है आपको दन भर की सभी खबरें हर एंगल और डिटेल के साथ हम दिखाएंगे बिकुत सुहे जैसा आपने कहा के हर खबर दिखाएंगे बात होगी ग्यानवापी की क्योंकि ग्यानवापी मामले में कल दोपहर बारा बजे बड़ा फैसला आना है दोनों पक्ष की तरफ से क्या गली ले दी जा रही है और हिंदू पक्ष क्या सुमूत दिखा रहा है वो भी आज आपको दिखाएंगे और कौन सी खबरे अबशे चोटी सी तकरार होती है मर्डर तक हो जाते हैं सामप्रदाइक हिंसा रुकने का नाम नहीं ले रही एक शहर दूसरा शहर और ताजा मामला आया है बीलवाडा से डीटेल में जाएंगे और मोहाली की बात करेंगे जहां पर जो रॉकेट लॉंचर का इस्तमाल हुआ था वो मिल गया है सी सी डीवी फुटेज भी सामने आई है पंजाब से लेके कन्या कुमारी तक सुरक्षा बढ़ा दी गई है अमनात यातरा की बात करें तो उसको लेकर भी सुरक्षा एजेंसिया चाक चौबन हो गई है बेशक मोहाली हमले की बात होगी क्योंकि मोहाली हमले के तार अब पाकिस्तान से जुड़े हैं आईसाईस से जुड़े हैं और साथी साथ खालिस्तान से भी ताद जुड़े हैं पूरी डीटेल हम आपको बताने बाले हैं अपने इस शो में और इसके लाब हम बात करेंगे ज्ञारखन की आईस पूजा सिंगल की भी जिनने गिराफ्तार कर लिया गया है साथ ही श्रीलंका कैसे बरबाद हुआ चीन के चकर में यह आपको बताएंगे लेकिन उससे पहले एक बड़ी ख़बर आपको बता देते हैं उत्तर प्रदेश से बड़ी ख़बर आ रही है जहां डीजीपी मुकुल गोयल को खचाया गया है यूपी के डीजीपी मुकुल गोयल हटाये गए हैं इस वक्त की बड़ी ख़वर आपको बता रहे हैं डीजीपी मुकुल गोयल को हटाया गया है उत्तरप्रदेश से बड़ी ख़वर आपको हम बता रहे हैं जहां डीजीपी मुकुल गोयल को हटाया गया है उनकी जगा नई जिम्मेदारी कि इसको दी जाएगी जल्द आपको बताएंगे लेकिन अभी जॉयाद कारी मिल रही है कि दीजीपी मुकल गोयल को फिलाल पतसे हटा दिया गया है बाडी खबर इस बीच आपको बता रहे हैं और इस बाडी खबर पर जो भी अपडेट होगी सबसे पहले आपको बताएंगे लेकिन अब ही फिलाल शुरुवात में क्या रिपोर्ट है बड़ी खबर क्या है रिपोर्ट के जरीए सोहिल हमको बता रहे हैं जानकारी लेंगे हम सोहिल से कि इस वक्त की सबसे बड़ी खबर स्पेशल रिपोर्ट आज पज़े के सुपर प्राइम टाइम में क्या है सीधे रुख करते हैं सोहिल का चुक्रिया अनामिका तो आज की सबसे बड़ी खबर आई ग्यान वापी से सभी जानना चाहते हैं कि आखर ग्यान वापी मंदिर है या फिर मस्जद है ये मामला देश की कोट में भी पहुँच चुका है आपको बताएं और देश की अदालत में इस मामले में आज दलीले दी गई हिंदू पक्ष का कहना है कि अब तैखाने का सर्वे हो मुस्लिम पक्ष का कहना है कि कमिशनर बतला जाए और इसके लिए बाकाइदा सबूते सबूत दिये गए लेकिन अब सभी ये जानना चाहते हैं कि आखर ग्यान वापी के तैखाने में क्या है देखे रपॉर्ट ग्यान वापी पर जारी है घमास्तान आमने सामने दोनों पक्ष कल आएगा कोट का फैसला ग्यान वापी मस्जद मामने में दोनों पक्ष रामने सामने हैं मस्जद मामने में सर्वे को लेका लगातार तकरार जारी है ऐसे में अब कोट का फैसला काफी एहम हो जाता है कोट ने दोनों पक्षों की दलीले सुनी और अब कोट का फैसला 12 मई यानि कल आएगा कल का दिन ग्यानवापी मज़िद के लिए बहुत ही खास होने जा रहा है क्योंकि कल कोट सर्वे की तारीक पर अपना फैसला सुनाएगा जिसके बाद सर्वे का काम जारी रहेगा या नहीं इसका इंतजार भी खत्म हो जाएगा कोट कमिशनर्ड बदलने की मांग को ले कर भी घमासान जारी है कोट इस मुद्दे पर कल पैसला लेनेका कोट के कल के पैसले में ये साफ हो जाएगा कि सर्वे के दौरान यही कमिशनर रहेंगे या फिर कोट कमिशनर को बदलेंगे बता दे कि मुस्लिम पक्ष लगातार कोट से मांग कर रहे हैं कि सर्वे के लिए कोट कमिशनर को बदला जाए जिससे की निश्पक्षता के साथ सर्वे किया जा सके सर्वे के दौरान विरोध पर मुस्लिम पक्ष का कहना है कि कोई विरोध नहीं था जहां सर्वे किया वो तो बैरिकेटिंग के बाहर है उससे कोई दिक्कत नहीं पर शुट को बदला जाए या नहीं बदला जाए इतना ही नहीं सर्वे की अगली थारीक क्या होगी क्योंकि साफ तौर पर हिंदू पक्ष की वकील जो है उन्हों ने यह बात हम से बात करते हुए कि देखे हमने जो है और डिमांड किया तारीक की क्योंकि हम अपना सर्वे प जो भी पत्थर्स हैं जो भी उस पर इंडिकेशन है दो तीन फूल बने हुए है सब उसका उनों नहीं कि हम लोग उससे कोई प्रॉब्रम नहीं सिर्फ माशिंगार गोरी का जो परिसर बैरकेटिंग के बाहर उसने सर्वे किया को उसके अंदर जाने के लिए कह रहते हम लोग मामले में कोट में दोनों पक्ष अपनी दलीले पूरी कर चुके हैं हिंदू पक्ष ने कोट के सामने एक और मांग रखी थी कि सर्वे के दोरान जजज भी मौके पर मौझूद रहें लेकिन सर्वे में कौन मौझूद रहेगा और कौन नहीं इसके लिए अभी तक कल के लि जेच के सामने कि आखिर अब आगे वो इस पूरे प्रक्रण में क्या कुछ कह चाहते हैं क्योंकि जो मुस्लिम पक्ष यानि कि प्रतिवादी पक्ष है उनकी तरफ से साफ तोर पर कहना था कि अगर प्रक्रण श्रिंगार गौरी परिसरका है तो फिर बैरिकेटिंग के अंद सर्वे में नहीं चल रहे हैं इसलिए कमिस्नरेट को लेकर एक याचिका डाले गए थी कि कमिस्नरेट इस सर्वे में बदले जाएं हलाकि इस पूरे प्रक्रण पर भी आज कोट के अंदर सुनवाई हुई है कल बारा बजे का वक्त है किया गया है जब इस पूरे मामले पर फैसला सुनाया जाएगो और फैसला आखिर क्या कुछ होगा मानी नहीं नहीं की तरफ से क्या फैसला अस पूरे मामले में आएगा इसको लेकर इंतजार करना होगा कल दुपहर बारा बजे का वहीं अब ग्यानवापी मस्धित मामले में एक और दावा किया जा रहा है एक जहां सर्वे और कोर्ट कमिशनर पर संगराम चिड़ा है तो वहीं दूसरी और एक समाद सेवी ने सबूत के तौर पर तस्वीर में बैरिकेटिंग में दबी हुई चीजें दिखाने की बात कही है समाद सेवी डौक्टर आर्पी सिंग ने कुछ तस्वीरों को दिखाते हुए ये बताया कि अंदर मंदिर है डौक्टर आर्पी सिंग ने दावा किया है कि वही जगा है जहां पर विरोध कर रहे हैं लोगों ने कोर्ट कमिशनर को सर्वे करने नहीं दिया और नहीं विडि किया जा सकता है जिस में मंदिर टूटा है उसके बहुत सारे टूटे फूटे छोटे बड़े पथरों के आवसेस वहां रखे हुए हैं और उसका एक फोटोग्राफ हमारे पास ये है ये वो तेखाना है जिसके अंदर सारे सबूत है और हम लोग कह रहे हैं कि आप तेखाने क के अंदर चलने दो ताला खोलो और हम उसकी भी वीडियोग्राफी करेंगे उसके भी सबूत दिखाएंगे और सव परसंट मेरा दावा है इस तैखाने में जो भी आवसेस रखे गए हैं जो भी कलाकृतियां उस पे बनी हुई टूटी-फूटी दिखती हैं बरतमान में ज पीच कौट भी अपना पैसला कल सुनाने जा रहा है सर्वे का काम होगा या नहीं और अगर होगा तो उसके लिए कोट कमिशनर को बदला जाएगा या फिर वही कोट कमिशनर रहेंगे इन सभी पर कोट कल अपना पैसला सुनाएगा ब्योरो रिपोर्ट रिपब्लिक भारत ग्यानवापी का मुद्दा गर्मा रहा है थमने का नाम नहीं ले रहा है पक्ष और सामने वाला पक्ष दोनों पीछे हटने को तैयार नहीं है पोट ने आज सुनवाई पूरी करी कल फैसला आएगा सुचरिता क्या लगता है आपको बिल्कुल अभिशेक आप सही कह रहे है और जैसा हम बता रहे हैं दुपहर बारा बजे ये फैसला आना है लेकिन उससे पहले आज हमारी सेयोगी अनुपमा ने जब कोट कमेशनर से बात की तो इसी के साथ-साथ उन्होंने बात की वहाँ पर काशी विश्वनात के महन से भी और इस पूरे मामले के पहले पक्षकार से भी हर कोई सुबूत भी दिखा रहा है और दावे भी कर रहा है कि ज्यानवापी में मंदिर है इन दावों में कितना दम है ये दिखाते हैं क्या है ज्यानवापी का सच ये मस्जिद है या मंदिर काशी विश्वनात मंदिर से सटी हुई है ज्यानवाफी मस्जिद कहा जाता है कि मुगल समराट और अग्जेव ने मंदिर को तुड़वा कर मस्जिद बनवाई थी इसके बाद से एक पक्ष मस्जिद परिसर में शिंगार गौरी की पूजा की बांग कर रहा है तो दूसरा पक्ष कहता है कि ये मस्जिद है सबके अपने अपने दावे एक पक्ष के लिए मस्जिद तो दूसरे पक्ष के लिए मंदिर है इस बात की सचाई सर्वे से सामने आने की बात कही जा रही है इस बीच कही आचिका करता सुबूतों और तस्वीरों के साथ सामने आ रहे है इस पूरे विवात के बीच रपब्लिक भारत आपको सुबूतों की सबसे बड़ी गवाही दिखाने जा रहा है पहली गवाही कुलपती तिवारी महंत काशी विश्वनात मंदिर काशी विश्वनात मंदिर के महंत कुलपती तिवारी 1858 की तस्वीर दिखाते हुए दावा कर रहे हैं कि यहां कोई मस्जिद थी नहीं कुलपती तिवारी ने कहा कि हम सुबूत दिखा रहे हैं मुसलिम पक्ष बताए कि उनके किस पूर्वज ने मस्जिद बनाई थी। महंत जी ने साफ कहा कि ज्ञान वापी यानि कि ज्ञान का भंडार ये मंदिर जहां आदिवेश वेश्वर का शिवलिंग है यहां बहुत सारी मूर्तिया हैं कई शिवलिंग है और 1858 की तस्वीरों में मस्जिद कहीं नजर नहीं आता दूसरी गवाही सोहन लाल बर्मा पहले याचिका करता ग्यान वापी मामले पर पहले याचिका करता सोहन लाल बर्मा का दावा है कि आज भी मस्जिद के गुंबद मंदिर की दिवारों पर ही बने है वो तस्वीरे दिखाते हुए बताते हैं कि मंदिर की अफशेश, मंदिर की दिवारे साफ नजर आती है आगे सोहन लाल बर्मा का ये भी कहना है कि 1937 में जब पहली बार सुन्माई हुई थी तो कोट देकेवल तीन लोगों को ही नमास पंड़े की इजाज़त दी थी लेकिन अब पोट के उस वैसले की अफमानना हो रही है ये मंदिर का हिस्सा है देखिए उपर सफेद वाला जो है ये मस्जिद का हिस्सा जोड़ा गया है इसी के उपर जोड़ दिया गया है ये मस्जिद की नियू नहीं है नियायले में निरने हुआ है कि इस मस्जिद में तीन लोग नमाज पढ़ने का दिकारी होंगे लेकिन आज इतने मस्जिद में नमाज पढ़ते हैं यह माननी नियायले का घोरतम अपमान है तीसरी गवाही, आरपी सिंग, समाजिक कारेकरता ग्यानवापी विवाद में तहकानों के सुबूतों को काफी एहम माना जा रहा है समाजी कारेकरता आरपी सिंग का दावा है कि तहकाने का सर्वे होगा तो पूरा सत सामने आ जाएगा सच के लिए तहकाने में जाना ही होगा ग्यानवापी विवाद में तहखाने के सुबूतों को काफी एहम माना जा रहा है सामाजिक कारेकरता आरपी सिंग ने हमें पुराने मंदिर की कई तस्वीरे दिखाई वो तस्वीरे भी दिखाई जिसमें कलाकृतियां साफ नजर आती हैं और ये तस्वीरे अपने आप में ग्यानवापी के मंदिर होने की गवाही दे रही है आरपी सिंग ने कहा कि तहखाने का सर्वे होगा तो पूरा सच सामने आ जाएगा सच के लिए तहखाने में जाना ही होगा तहखाने में बहुत सारे सबूत रखे हुए हैं और हम लोग कह रहे हैं कि आप तैखाने के अंदर चलने दो, ताला खोलो और हम उसकी भी वीडियोग्राफी करेंगे, उसके भी सबूत दिखाएंगे, और 100% मेरा दावा है, इस तैखाने में जो भी औसेस रखे गए हैं, जो भी कलाकृतियां उस पे बनी हुई तूटी फू किल कह रहा है कि सर्वे को लेकर कोई विरोध नहीं था, वकील का कहना है कि 1991 के प्लेस और वर्शिप अक्ट से साफ है, कि हर जगा पर सवाल उठाना सही नहीं कि ना कोई ऐसा और है, और कोई आपकी ऐसी रिलीफ है, कि हम बेर्केटिंग के अंदर जाएंगे, या हम जो तो मस्जिद के अंदर जाएंगे, जब किसी चीज़ का इस पेस्वेश और नहीं हो, और उसमें आप फिर जो तो क्यों प्रिवेश करेंगे हैं, एक्ट आया 1991 मे 15 अगस 1947 को, जो भी religious place किसी भी community का, जैसे वो वैसे ही रहेगा, तो फिर ये बार बार इस तरह के इस तो है, हैंद्रिस पैदा करना, या हर जगाए अप्लिक्शन दाखिल करने से क्या मख सेगे इन सब के बीच अगस 2021 में इस विवाद में एक नया मोड तब आ गया, जब ग्यानवापी परिसर की दिवार के पश्चिमी छोर पर, बहारी दिवार पर, चबूतरे पर, स्थापित मा शिंगार गौरी की प्रतिमा की नियमित दर्शन की मांग उठी, इसे लेकर वारनसी की सिविल कोट सीनिय डिविजिन में पांच महिलाओं ने याचिका दायर की, ग्यानवापी विवाद में सर्वे को लेकर कोट गुरुवार को अपना फैसला सुनाएगी, लेकिन उससे पहले हिंदू पक्ष जहां सुबूतों के जरी अपना दावा मजबूत बता रही है, वह सामप्रदाइक हिंसा के चलते राजिस्थान की सियासत में उबालाया है, बता रहा है अब शेक नहीं ले रही, एक नया मामला आया है भीलवारा से, चार तारिक को कुछ घटना हुई, और नौ तारिक को, एक युवक को सरे आम चौक में चाकू गोत कर मार दिया गया, क्या घटना हुई, डीटेल में समझते हैं राजस्थान में बार बार ऐसा क्यूं हो रहा है, क्यूं यहां बार बार हिंसा भड़क रही है अब एक लड़के के हत्या के बाद भीलवारा शोहर में तनाव फैला हुआ है, आदर्श नाम के एक लड़के की चाकू मार कर बेरहमी से सर्याम हत्या कर दी गई, जिसका आरोप दूसरे समुदाई की लोगों पर लगा है बताये जा रहा है कि यह थ्या मामूली विवात पर हुई है, आदर्श रहम के गोहार लगाता रहा, लेकिन आरोपी चाकू से ताबर तोड़ उस पर हमला करते रहे चोटे से बात के कारण कोई किसी को इस तरीके से मार सकता है क्या आज कहा सुनी तो किसी की पड़ोसी की भी हो जाती है, तो क्या पड़ोसी एक दूसरे को इस तरह से मारते हैं क्या इस आपने फैसले खुद लेता है तो उसने मुझे बूलता ऐसी कोई बात होगी तो ममी मेरे साथ मेरी टीम वाले है आप प्लीज मतलब इतना सोचो मत इस बारे में मैंग ने भी ये बात बोली दी और बट मैंग नहीं गोला था अपन उससे सौरी मांग के बात ही कदम कर देते हैं तो सौरी भी मांग लिया था उसके अंकल को भी कह दिया था फिर उनके मन में ऐसी क्या भावना थी जो उन्होंने आदर्श को इस तरीके से मार दिया मैं बस न्याय चाहती हूँ मेरे बेटे को न्याय दिलाना चाहती हूँ आदर्श के मौत के बाद भीलवाडा के हालाद बिगड़ गए वहाँ STF और RSC को तैनात करना पड़ा पूरे इलाके में इंटरनेट सेवा भी बंद कर दी गई लेकिन बावाल थमने का नाम नहीं ले रहा है आदर्श के परिजन इंसाफ और मौबजे की मांग करते दिखे तो वहीं दूसरी तरफ आदर्श के हत्या के विरोध में हिंदू संगटनों ने बंद का एलान कर दिया इस बंद के दौरान जो भी दुका ने खुली दिखी उन्हें भी बंद करवा दिया गया वही पुलिस प्रश्वासन का दावा है कि तीन लोगों को हिरासत में ले लिया गया है बाकी आरोपियों की गिरफतारी जल्द होगी सवाल राजस्तान सरकार पर भी उठ रहे हैं आखर क्यू बार बार साम्परदाईक हिन्सा भड़क उठती है सवाल ये भी है कि कब पीड़टों को इंसाफ मिलेगा बिरो रिपोर्ट रेपबलिक भारत आदर्श की माँ नियाय चाहती है गैलोट साथ कानून विवस्था राज्य सरकार का जिम्मा है आप कुछ करेंगे शायब चलते हैं पंजाब और मोहाली जहां पे खालिस्तानी आतंकवाद की एक घटना हुई पंजाब पुलिस को टार्गेट किया गया शाजियाल बताएं क्या है बेशक अपिशेक देखें पाकिस्तान खुद को तो समाल नहीं पा रहा है लेकिन वो भारत के खलाव साजशे शर्यंतर रचने से बास नहीं आ रहा है अब जो मोहाली में घटना हुई है मैं आपने दर्शकों को बताना चाहूंगी कि उसके तार सीधा सीधा पाकिस्तान से जुड़ते हुए नजर आ रहे है इतना ही नहीं रिपब्लिक मीडिया नेट्वर्क के पास सीसी टेवी फोटेज भी मौजूद है उसको देखिए खुद समझे क्या स्कती बनी हुई है और कैसे एक बार फिर से पाकिस्तान हिंदुस्तान के खलाफ शर्यंद्र रच्टा हुआ पकड़ा गया है मौहाली धमाके के खुल रहतार सीसी टीवी में दिखी हमलावरों की कार पाकिस्तान से जुड़ती साज़िश की कड़ी सुमवार को पंजाब के मौहाली में बोलिस इंटेलिजन्स मुख्याले के बाहर जबर्दस धमाका हुआ था मुख्याले पर एक RPG यानी रोकेट प्रोपेल्ट ग्रिनेट दागा गया था ये सामने आया कि इस धमाके में आरोपी एक सफेद कार में बैट कर आये थे और ग्रिनेट फेक कर दूसरी कार से भाग गये इस पूरी घटना का हमारे पास CCTV फुटेज है ये तस्वीर देखिए ये उस समय की तस्वीर है जब इमारत पर हमला हुआ था CCTV फुटेज में साफ दिख रहा है कि बिल्डिंग पर बाहर से रोकेट लॉंचर से हमला किया गया धमाके से पहले इमारत के पास नियमित रूप से यातायाद की आवाजाही दिखती है अचानक एक चमक होती है जिससे इलागे में कुछ समय के लिए रोश्णी होती है और धमाके के चलते कैमरे के सामने करीब एक सेकेंड के लिए थोड़ा अंधेरा हो जाता है धमाके के कारण इमारत के शीशे तूट गये थे दमाके में इस्तमाल हुआ रॉकेट लॉंचर भी भरामत हो गया है और सूतरों के अवाले से खबर ये भी आ रही है कि संदिक्द कार तक पुलिस पहुँच गई है पुलिस ने अब तक 15 संदिक्दों को पुस्ताच के लिए हिरासत में लिया है करीब हज़ार मुबाइल के डेटा की जाच हुई है ये भी सामने आ रहा है कि पुलिस ने पंजाब के फारीद कोट से एक व्यक्ति को गिरफतार किया है जो कि तरन तरन का रहने वाला है और इस पूरी साज़श के पीछे आएसाई, पाकिस्तान और खालिस्तानियों का हाथ सामने आ रहा है इसी खूफिया विभाग के बाहर से वो ब्लास किया गया था और यहीं से एक किलो मीटर की दूरी पर वो रॉकेट लाउंचर आज बरामत किया गया एक बार यह तस्मीर में आपको दिखाना चाहूंगी खूफिया विभाग की बिल्डिंग और यहां से एक किलो मीटर की दूरी पर रॉकेट लाउंचर बरामत किया गया जहां डियाई जी भी आज मौके का मुआइना करने के लिए पहुँचे हुए थे पाकिस्तान के पाकिस्तान करके एक संगठन जो बनाए गया है वो सीधे तोर पर इसी मकसद से बनाए गया है ताकि पंजाब को और जम्मू को खास तोर पर दहलाने की कोशिश की जा सके दमाके के पीछे नापाक साज़श पाकिस्तान में साज़श का आका जो रॉकेट लाँचर इस दमाके के लिए प्रयोग हुआ था ये सामने आ रहा है कि पाकिस्तानी खुफिया एजेंसी आईसाई ने उसे खालस्तानियों को दिया था इसके बाद लॉंचर को पंजाब भेजा गया इस बीच ये सामने आ रहा है कि पूरी साज़श पाकिस्तान में रची गई खुफिया दस्तवेश से भी बड़ी बाते सामने आ रही है पंजाब के खिलाफ आईसाई साज़श रच रही है आईसाई ने पंजाब में आतंकी घटनाओं के लिए नया गुड बनाया है इसका नाम है लशकर इखालसा आईसाई के हैंडलर अमर खालिस्तानी का नाम भी सामने आया है कई फेस्बूक अकाउंट चला कर लोगों को भड़काने की साज़श की जा रही है पंजाब के साथ कश्मीर में साज़श रच रहा है लशकर इखालसा ये भी सामने आ रहा है कि आतंकियों को हतियार चलाने की प्रिनिंग दी जा रही है कुछ अफगान लड़कों को भी लशकर इखालसा में शामिल किया गया है रॉक्स के जरीए कमाई की जा रही है लीपरसेल तैयार किये जा रहे है पाकिस्तान की खूफिया एजेंसी आईएसाई ने पंजाब को दहलाने की एक नई साचिश रची है पंजाब में आतंक वादी घट्डाओं को अंजाम देने के लिए लशकर इखालसा नामसे एक नया आतंकी गुट तयार कर लिया है और इस आतंकी गुट के अंदर अफगान के आतंकियों को शामिल किया गया है कि इस बिल्डिंग पर जो अटैक हुआ बताया ये जा रहा है कि ये आरपीजी जो है पाकिस्तान से ड्रोन के माध्यम से पंजाब में भेजा गया था जिसका बजन करीब साथ किलों के आसपास था ऐसे में लगातार जो खूफिया एजंसी है वो इनकी एके गती विदियों पर नजर रख रही है फिलाल ये जो अटैक हुआ इसमें कौन कौन लोग शामिल है इसको लेकर के पंजाब पुलिस और दूसरी जो खूफिया एजंसी है वो लगातार तेजी से छान बिन कर रही है पिछले कुछ महीनों में पंजाब में इनके जरीय साधिशे रची जा रही है और जाँच सीधे पाकस्तान की और जाती है खालिस्तानी हरवंदर सिंग रिंदा का नाम सामने आया है ये भी सामने आ रहा है कि पाकस्तान में बैट कर इन साधिशों को अंजाम देने की कोशिश हो रही है कहा जा रहा है कि निशाने पर पंजाब और जम्मू कश्मीर दोनों ही है इसको देखते हुए जम्मू पंजाब सीमा पर भी चौकसी बढ़ा दी गई है जो भी गाड़ियां जम्मू कश्मीर से पंजाब आ रही है उनकी जाच की जा रही है ब्यूरो रिपोर्ट रिपब्लिक भारत तो देखा आपने किस तरीके से साल दर साल बीतते चले गए लेकिं पाकस्तान बास नहीं आया और आज भी पाकस्तान की नापाक साजशे शर्यंत लगाता जा रही है यह तो आपने समझ लिया कि करेक्शन किसके साथ है लेकिन हुआ क्या कैसे हुआ क्या हथियार इस्तमाल किये गए थे ये आपको बताएंगी मेरी सायोगी शिखाशर्बा बिल्कुल मोहाली अटाक को लेकर आपको बताते कि पंजाब पुलिस की अगर बात करें तो देखें, मोहाली अटाक को लेकर पंजाब पुलिस पूरी तरीकी से आक्टिव मोड में नजर आ रही है आक्टिव मोड में नजर आ रही है क्योंकि जो हमले में इस्तमाल किया जाने वाला RPG लॉंचर था वो पुलिस के हत्ते लगा है यिस लॉंचर को जो आरूपी थे वो वही छोड़कर चले गए थे और जो कच्रा बीनने वाली एक महिला थी उसको वो लॉंचर मिला था और इदर दूसरी तरफ अगर बात करें तो पुलिस ने कई संदिक्दों को भी ग्रफतार किया है इसके तार सुलजाने की कोशिश लगातार की जा रही है रोकेट लॉंचर बरामद RPG थमाके में तेज हुई जांच पंजाब के मोहाली में हुए हमले में अब पुलिस को बड़ी काम्याभी मिली है मोहाली अटाक में इस्तमाल हुए रोकेट लॉंचर की बरामदगी पुलिस ने कर ली है पुलिस को रॉकेट लॉंचर तक पहुचाने वाली एक महिला है महिला सुबा कच्रा उठाने के लिए वहाँ पहुची थी उस दोरान महिला ने उस लॉंचर को देखा और पुलिस को इसकी जानकारी दी पुलिस ने मौके पर पहुँच कर लॉंचर को अपने कबजे में ले लिया और उसके जरीए अब हमलावरों तक पहुँचने की कोशिश कर रही है लॉंचर हमले वाली जगह से करीब एक किलोमीटर की दूरी पर मिला है बताये जा रहा है कि मोहाली में इंटेलिजन्स के दफ्तर पर हमलावरों ने RPG लॉंचर से हमला करने के बाद लॉंचर को एक किलोमीटर की दूरी पर फेक कर फरार हो गए तो फिर आपने पुलिस को बता दिया आप नहीं बताया ओ तो उड़ी खड़े थे ना हपाज जिगा आ गए हो बायस मेरे बता रॉंचर की बरामत की और संदिक्दों की गिरफतारी के बाद पुलिस का दावा है कि हमलावरों तक जल्द पहुँचा जाएगा इस बीच इंटेलिजन्स के दफ़तर को निशाना बनाये जाने के बाद पुलिस ने एक ऐसे संदिक्द को पकला है जो इस हमले का खुलासा करने के लिए पुलिस के लिए एक एहम कड़ी है पंजाब पुलिस में कुछ समय पहले जेल से जमानत पर बाहर आये निशान सिंग को हरासत में लिया है निशान सिंग जो इस समय पुलिस की गिरफ्त में है वो कोई आम अपराधी नहीं है बलकि ये नशात असकरी से जुड़े कई मामलों में जेल में बन था और कुछ समय पहले ही जेल से जमानत पर बाहर आया है निशान सिंग पर फरीत कोड, अमरिस सर, तरंटारन और गुर्दासपुर में करीब एक दरजन से ज़्यदा मामले दरज है गुपतु सूचना पर जाच एजनसियों ने निशान सिंग की लोकेशन को ट्रेस करके गिरफतार किया है जो सिस्टिवी फुटिश में वो सफेद रंकी कार दिखी थी, स्विफ्ट वो कार बताई जा रही थी जिसमें जो लोग सवाग थे कल ये जानकारी मिली थी कि उन्हें इरासत में लिया गया है और पंदरा से जादा लोग है जिन से पूछताच इस मक्त लगतार जारी है और यही वो इलाका है, यही वो बिल्डिंग है कोफिया विभाग की, जहां पर यह हमला किया गया था आरपीजी से, आईसाई का एक संगठन लशकर एक खाल सा जो है, वो बनाया गया है और उसमें पूरा हाथ ISI का है, और सीधे तोर पर यह नया संगठन पंजाब को दहलाने के लिए पंजाब के आसपास के अलाकों को दहलानी के लिए बनाया, कई स्लीपर सेल्स भी इसमें तैयार किये जा रहे है इसलिए ये जो एके करके लिंक अब सामने आ रहे हैं जाए वो हजार फोन के डेटा को खंगालना हो या फिर जो गाड़ी मिली है उसकी आगे की तफ्तीश करना हो जो पंदरा लोग हैं जिनसे अब पूटस्टाच हो रही है उनसे बात करना हो ये लिंक निकालने की कोशिश ह ये मामला बेहत गंबीर है एजनसिया जाच में दिन राद चुटी है मोबाईल डिटेल्स की जाच हो रही है काड़ीूं की जाच हो रही है संद्ग्दों को हिरासत में लिया जा रहा है जैसे जैसे जाच आगे बढ़ रही है इसमें खालिस तानिया और साफ साफ दिखने लगे हैं प्यूरो रिपोर्ट रिपब्लिक भारा तो मोहाली का साजिश करता कौन है इसका जवाब ढूने में लगी हुई है पंजाब पुलिस और एक एक जो सुराग है उसको खगालने की कोशिश की जा रही है जिससे इसका परदाफास हो सके और इधर अमारनात यात्रा की अगर बात करें तो देखे अमारनात यात्रा को लेकर भी सुरक्षा एजिंसिया पूरी सतर्ता बरत रही है कैसे बरत रही है बताएंगे अनामे का बिल्कुल शिखद रसल के वल पंजाब और जम्मू कश्मीर ही नहीं बलकि वो पवित्र यात्रा जो पिछले दो साल से नहीं जा पाए थे यात्री वो श्रद्धालू जो दर्शन करने जाना चाहते थे उस यात्रा पर भी आतंकियों की नजर है हलाकि इस मनसूबर को सुरक्षा बलो ने नाकाम कर दिया है रामबन जिले से बड़ी मात्रा में असलाह बरामत किया गया है और बताया ये जा रहा है कि आमारनाथ फ्यात्रा जो की 30 जून से शुरू होने वाली है उसमें श्रधालों को नुकसान पहुचाने की मनशा थी इन असलाहों इन हत्यारों के जरीए इस रेपोर्ट को देखिए क्या हुआ था ये तस्विरे आतंकियों के नापाग मनसूबों की गवाही दे रही है जम्मू कश्मीर के रामबन जिले में सुरक्षा बलों को ये असलाह गोला बारूद मिला है सीमा पर कभी सुरंग मिलती है, कभी ड्रोन दिखाई देते हैं, कभी हत्यार गिराने की कोशिश होती है आतंकिक किसी ना किसी तरह से अपने काले कारणा में अंजाम देने की कोशिश कर रहे है एक बार फिर उन्होंने कोशिश की, लेकिन उनके हथियार सुरक्षा बलों के हाथ लग गए रामबन जिले के सुंबेर इलाके से ये बरामदगी हुई है जो सामान बरामद हुआ है, उसमें बड़ी संख्या में AK-47 की मैगजीन पिस्टल की गोलियां मिली है दूरबीन और एक वारलेस सेट भी मिला है, ग्रेनेट मिला है पुलीस को एक इंफिर्मेशन मिली, रेलाबल सोर्सिस से जिसके बाद एक टीम कॉंस्टिटूट की गई, जिसमें SHO धरमकुन टीम को लेके स्वाट पे पहुंचे काफी देर वहाँ पे सर्च करने के बाद, जैसा कि आपने देखा अम्यूशन हमें वहाँ मिला अम्यूशन के साथ काफी चीज़ें और भी वरामत की गई, जिसमें 179 राउंड हैं, दो मैगजिन्स हैं, एक वाइरलेस हैं, दो यूबीजियल गर्नेड्स हैं, साथ में उनकी रॉड है और एक बाइनाकुलर है पब्लिक के लिए यही संकेत है कि कोई पैनिक की जरूरत नहीं है, अगर कोई भी ऐसी चीज़ पता लगती है, आप हमें इंफर्मेशन दे सकते हैं, बीसीर के थूरू या अधरवाइस भी आके थाने में रिपोर्ट कर सकते हैं, इस पर जो कारभई बनेगी उखी जाएग सुरक्षबनों ने आतंकि एक बड़े जखीरे को रामबन के गूल से बरामद किया, ये जखीरा माना जा रहा है कि आतंकि तरफ से यहां पर छिपाया गया था एक कूफिया सूचना गया धार पर पुलीस जब यहां पर पहुंची और इलाके की गहन तलाशी ली गई तो र पाइनो कुलर तक मौजूद थे, अमरनाथ यात्रा से पहले जखीरे का रामबन जिले से बरामद होना सुरक्ष एजेंसियों के लिए एक बड़ी काम्याबी के तोर पर देखा जा रहा है क्योंकि यात्रा को इसी रास्ते से यानि की रास्ट्री राच्पार्क से होते उससे पहले सुरक्ष बलों को यहाँ पर एक बड़ी काम्याबी मिली है जिसके बाद पुलीस ने पूरे इलाके में अलर्ट कर अतिरिक खोज शुरू कर दी है तांकि आतन क्योंकि हर मनसूबे को विफल किया जा सके इस बीच यात्रा की तैयारियां पूरी की जा रही है सुरक्ष बल किसी भी खत्रे से निपटने के लिए तैयार है उन्हें खास ट्रेनिंग दी जा रही है उन्हें स्टिकी यानि चिपकने वाले बमों से निपटने की ट्रेनिंग दी जा रही है ये वो बम होते हैं जिने क अपना रोल उसमें अदा कर रही है और हम हर वर्ष की तरह इस बार भी अच्छी तरह से पूरी सफलता पूरों के इस हैतरा को संबन करेंगे तो किस तरह से अमर्ना थ्यात्रा आतंक्यों के निशाने पर एगे हमने आपको बताया अब जारखंड की राजधानी राची से बड से दो दिनों तक पूचताच होई और आखरकार उनकी गिरफ्तारी हो चुकी है दरवसल गबन के आरोप लगे है उनके उपर, मनी लौटरिंग के आरोप लगे है यानि के पूजा सिंगल अब गिरफ्तार हो चुकी है, रेपर्ट आपके साब में रखती है जारखन सरकार में खनन सचिफ आईस अधिकारी पूजा सिंखल को आखरकार एडी ने गिरफतार कर लिया पूजा सिंखल को मनरेगा में गबन और मनी लौडरिंग के आरोप पे गिरफतार किया गया है एडी लगतार दो दिनों से पूजा सिंखल और उनके पती से पूचताच कर रही थी और पूजा सिंखल के दूसरे दिन सवालों के सही जवाब ना मिलने पर आखरकार एडी ने पूजा सिंखल को सलाखों के पीछे पहुचा दिया इससे पहले पूजा सिंखल के ठिकानों पर छापे मारी की बड़ी कारवाई होई थी जिसमें 19 करोड से ज्यादा का कैश बरामत किया गया था और इसी काली कमाई के बारे में पूजा सिंखल से पूचताच की जा रही थी मंगलबार को एडी ने करीब 9 घंटों तक पूजा सिंखल और उनके कारुबारी पती अभिशेक सिंखल से पूचताच की थी और इसके बाद आज उन्हें राची में फिर इडी के दफ्तर में पूचताच के लिए तलब किया गया था जहां उन्हें गिरफतार कर लिया गया इडी ने ये कारवाई 2009 से 2010 के मनरेगा घोटाले में की इडी ने आई ये स्पूजा सिंखल उनके पती अभिशेक ज्छा सी एस सुमन कुमार से जुड़े थिकानों पर छापे मारे थे राची में सी एस सुमन कुमार के थिकाने पर रेट के दौरान करोड़ों रुपाई का काला कैश बरामत हुआ था नोटों की इतनी गड्या मिली कि धेर लग गया नोट गिनने के लिए तीन मशीने मंगारी पड़ी गिनिती का सिलसिला शुरू हुआ तो ये 19 करोड 31 लाख रुपाई पर जाकर थमा दो दिन तक चली छापे मारी में 300 करोड रुपाई के दस्तावेज भी जब्त किये गए थे इसके बाद जाच एजनसी ने पूचताच का सिलसिला शुरू किया पहले सिये सुमन कुमार से पूचताच की गई और सही जवाब नहीं मिलने पर उन्हें गिरफतार कर लिया गया इसके बाद पूजा सिंखल के पती अभिशेग जहा से पूछताच पूई और फिर पूजा सिंखल और उनके पती अभिशेग जहा दोनों को आमने सामने बैठा कर भी सवाल जवाब किये गए दरसल ये मामला साल 2007 से 2010 के बीच का है जिसको लेकर एडी ने एक साथ पाँच राजियों जारखन, बिहार, हर्याना, वारिस्थान, पर्ष्यम, मंगाल पे छापे मारी की 2007 से 2010 के दर्मिया तीन सालों में पूजा सिंखल जारखन के तीन जिलों में कलेक्टर रही बताया जा रहा है कि इसी दर्मिया मनरेगा में करीब अठारा करूर रुपई की वित्तिय गड़बड़ी हुई तक कालीन सीम अरजुन मुडा ने जानकारी मिलते ही जाँच के आदिश थिये विजलेस को इसकी जिम्मेदारी सौपी गई जिसमें 16 FIR दर्श की गई और गिरफ़तारियां भी हुई पूजा सिंखल 2000 बैच की आईएस अधिकारी है वो काफी तेज तर्रार अधिकारी मानी जाती रही है इस समय वो जारखन सरकार में खानन सचिव के पत पर तैना थी बता जा रहा है कि पूजा सिंखल पर पहले भी भष्टा चार के आरोप लगी है लेकिन इस बार करोडों की काली कमाई का हिसाब एडी ले रही है जिसकी पाई पाई का जवाब पूजा सिंखल को बताना होगा और इसी खबर पर ज्यादा जानकारी और बाचीत के लखिये में सीधार रुक करूँगी हमारे साक्यों की अनूप का अनूप वही पर इस समय मौजूद है अनूप आये साधिकारी पूजा सिंखल की गिरफतारी हो गई पूरे दो दिन तक उनसे पूछताच हुई थी और जब एडी की टीम इनफोर्समेंट डिरेक्टरेट की टीम सैटस्वाइड नहीं हुई तो आकरकार उनकी गिरफतारी हो गई अब अगला कदम क्या रहने वा पूजा सिंखल को ला गया पूजा सिंखल पहले दिन से कह रही थी कि उन्हें मालूम नहीं कि ये पैसे कहां से है और सबसे बड़ा ट्रांजक्शन जो था 1.43 करोड का जो ICIC बैंक में था ये ट्रांजक्शन कहां से हुआ कैसे सोर्च सा कौन था ये नहीं बता पाई वो ज पूजा सिंखल को जो गरफतार कर लिया गया अभी इस वक्त उनको यहां जजर्च के पास पेश किया जा रहा है और इसके बाद उनको रिमांड पर ले या जाकर रिमांड के अवड़ी कितनी होगी ये उनके बाहर आने के बाद पता चलेगा लेकर इसके बाद एक बार फि सफेद पोष्ट लोग हो सकते हैं बड़े पॉलिटिकल चेहरे भी हो सकते हैं ऐसा नाम कहा जा रहा है लेकिन जांज के बाद पूरी तरह से पुकता जानकारी जब मिलेगी तब इड़ी खुलासा करेंगे मैं चाहूंगा आपने वीजे से के पहले तस्वीरे दिखा दें दे कहना मुश्किल है लेकिन बड़ी अनिमित्यता की बात थी खुटी में उनके उपायक तो रहते हैं वो डुस्टिक प्रोग्राम कॉडिनेटर बी थी मन्रेगा की वहां वहां भी उनके ओपर अनिमित्यता का रोप लगा था 18 करोड के अनिमित्यता थी और इसके बाद यह ज अपकी नज़रे हैं लेकिन आईएस पूजा सिंगल को गरफतार कर लिया गया है उनके पती के खिलावी कारवाई की तैयारी है धन्यवाज जान करी के लिए तो हर बड़ी ख़बर के लिए आपका चिकाना भारत का प्राइब टाइम लेकिन कहीं में जाएगा आगे दिखाएंगे ये भारत की बात है देश में एक बहस छड़ गए कि आपको एक पक्षे वो कहता है कि भाई आपको जूट परोसा जा रहा है कोई आज या कल से नहीं सदियों से सदियों से भी पहले से सिकंदर और पोरस की लड़ाई याद है आपको दर्शो मैं आपसे पूछता हूँ आज सिकंदर और पोरस की लड़ाई याद है कि नहीं पूछता है भाई हम सब को पढ़ाया गया कि सिकंदर जीता और पोरस हारा क्या पढ़ाया गया अगर गलत बोल रहा हूं तो बताई क्या यह नहीं पढ़ाया गया हमें सिकंदर और पोरस की रडाई में यह ग्रेट सिकंदर वन और भारती एसमराठ पोरस हार गये लेकिन फैक्स जब निकाले जाते हैं तो उनको काउंटर किया जाता है भाईया पोरस जीता था सिकंदर नहीं अलग अलग इस्टोरियन अलग अलग फैक्स लेके आते हैं तो आज यह डिबेट है मैं चाता हूं मेर दो मिनिट में चुलू कर रहा हूँ यह एक असलियत है तो एक पक्ष वो जो यह कहता है कि भाई जूट परोसा जा रहा है एक के बाद एक और दूसरा यह कि आज दूसरा पक्ष यह कहता है कि भाई आज ताज महल का नाम आप कुछ और रखना चाहते है कुछ और मिनार का नाम आप मतलब ताज महल को कुछ और रखना चाहते हैं कुछ और मिनार का नाम कुछ और रखना चाहते हैं ग्यान वापी मौस्ट का चल रहा है महां मंदिर था तो यह सब जान बूच के हो रहा है और उनका यह कहना है कि बेसिक मुद्दे से, बेसिक मुद्दे से, ध्यान हटाने के लिए और आये लेकिन जो दूसरा पक्ष है, दोनों पक्ष होंगे आज, डिबेट होनी चाहिए फैक्स पे, वो ये कहता है कि भाई, सिकंदर और पोरस की लड़ाई से लेके, ताज महल तक, कुतुम मिनार तक, फ वास्तिक बना हुआ है, वो कितना पुराना है, वो कहते हैं, हमसे मत पूछो, आप अपना फाइंडिंग करा लो, कुतुम मिनार के वहाँ से वो कहते हैं, भाई, ब्रह्मा, विश्नु, महेश की मूर्तिया निकल रही है, अपने आप चेक करा लिजे, कितने साल, कितने दश कोई और मिन्दू ने, लेकिन फिर काउंटर आता है, वो कहता है, अगर मैं गलत हूँ, तो तुम भागते क्यों, अगर मैं गलत हूँ, तो तुम जाच से क्यों भागते हूँ, जो जूट, वो कहते हैं, एक पक्ष कि भाई, जो जूट, परत दर परत लगाते रहे, ये क्य नहीं दस साल, बीस साल, चालिस साल भई, फैक्स, तो भई यह कब पता लगेगा जब सर्च होगी, नूट्रल एजनसी से कर जो ना इधर की हो ना उदर की, एक से ना करानी हो, दो से करानी हो, दो से करानी हो, तीन से करानी हो, तीन से करानी हो, तीन से करानी हो, लेकिन जाच स परहेश की चाहें वो ग्यानवापी की बात हो चाहें वो कुतुम मिनार की बात हो ताज महल की बात हो जारखन की खनन सची वाईस पुजा सेंगल परकसा शुकंजा राची में 16 घंजो की पुछताच की बाद एडी ने कि आगर अफ्तार जच के घर हुई पेशी यूपी के डीजीपी पर योगी सरकार का हंटर कामेला परवाही पर हटाए गए डीजीपी मुकल गोयल डीजी नागरेक सुरक्षा के पर पर हुदाना थी करनाल से गिरफ्तार आतंक्यों का बड़ा खुलासा का पाकस्तान से आतंक्य रंदा भेश्टा तर्वाही पूरी कोर्ट कल दोपहर में सुनाएगा अपना फैसला हिंदू पक्ष्णे की शाही मस्जित के तैखाने के सर्वे किमा करनाल से गिरफ्तार आतंक्यों का बड़ा खुलासा का पाकस्तान से आतंक्य रंदा भेश्टा था विस्पोचक और ड्रुक्स दो फर्जी गाड़ियां की आर्ची भी बरावत और गुजरात के राज़कोट में अर्विंद केजरिवाल ने बीजेपी पर बोला हमला का 27 सालों से गुजरात को लूट रही बीजेपी गुजरात अब बदलाव चाहता है इतना जूट परोसा गया है कि इतनी परते हैं कि परते हटते हटते भी सधिया लग जाएंगी तो दूसरा कहता है जान बूच के हो रहा है भढ़काने के लिए हो रहा है सद्गुरू नमस्कार जी आईश्वरिया आपने अभी जो कारंबिक में सारी बाते कही मुझे लगता है अगर दर्सकोन और अस्रोताओं ने जिसे सुना होगा तो उनके बहुत सारे डाउट्स क्लियर हो गए होंगे और यहां जो भी बिद्वान बैठे हुए हैं चाहे मुस्लिम स्कॉलर हैं चाहे राजनेशिक पार्टी के हैं या सादू हैं वो सब इस संबाद में भाग ले रहे हैं बात ज्याजवापी की हो बात राम मंदिर की हो बात खृष्ण जन्म भूमी की हो बात कुतुब मिनार की हो बात ताज महल की हो या बात तीस हजार उन्धर मस्थलों की हो जब भारत की बाहर से आए हुए आकरानताओं ने भारत की ऊपर लूट पाठ मचाते हुए यहां प मूल संस्क्ति और मूल-ात्मा-सनातन संस्क्ति के मंदिरों को बिध्वन्स करते हुए उनके प्रतीश्चों को मिठाते हुए यहां के हमारे नालंदा के विष्व बिध्याले में 90,000 से जादा फुस्तके घर्मसास्त्र जिनको जलाते हुए क्योंकि ये बात सभी जानते हैं जब बाहर से आकरांता आए तो उनके दिमाग में भी ये बात थी कि अगर हिंदुस्थान को मिटाना है इसके संस्कृति को मिटाना है तो ताथकाली समय में ये लूट पार्ट को हम करी रहे हैं पर इनके प्रतीकों को भी अगर हम मिटाकर चले गए तो प्रतीक विहीं कोई भी संस्कृति या समाज बहुत जल्दी ख़ड़ा नहीं हो पाता है मैं तीसजार उन प्रतीकों और मंदिरों की बात करता हूँ अगर इमानदारी से भारत देश हंदुस्तान के हिंदो मुसल्मान इसाई और सारे मिलकर उनकी जाच करें और जाच करके उन प्रतीकों के आधार पर बड़ी सौवहार बिता के साथ इन चीजों को वापस कर दें क्योंकि वो जो बाहर से आपकरांता आये थे ना हमारे थे ना यहां के मुस्लिमों के थे ना यहां के इसाईयों के थे हम भारतवाती हैं हम भारतवन्सी हैं हम हिंदुस्तान के लोग हैं हमारे पूरवज पांक के साथ पूरवज पहले लेकिन महराज एक वो जो पक्ष है क्योंकि फिर यहां पर डिबेट चुरू हो जाएगी मैं इसलिए आपसे पूछ रहा हूँ वो दूसरा पक्ष कहता है कि सद्गुरू कह रहे हैं कि है लेकिन ये तो सदियों नहीं मतलब ये तो मैं कह रहा हूँ 100,500,200,300,400,500,000 साल पहले की बात है वो कहते हैं जो 700,800,400,500 साल पहले हुआ उसको आज अगर टरन ओवर करोगे यानि अगर उसको बदल रहे की कोशिश करोगे तो उसमें तो और दिक्कत हो जाएगी उसमें और समाच तूड जाएगा उसमें विभाजन हो जाएगा उसमें हिंदो मुसल्मान के बीच की जो धरार है वो और बड़ी हो जाएगी ये काउंटर आता है वहां से माराच मेरा बिलकुल उल्टा मानना है पांसो साथ सो वर्फ पहले किये गए जिल्म के खिलाफ अगर हिंदोस्तान के एक एक हिंदो मुसल्मान और इसाई साथ में खड़े होते हैं तो आज जो बचवारा है आपस में आज जो थोड़े बहुत हमारे भीतर में भाईचारा की कमी है अगर एक साथ 140 करोर हिंदोस्तानी खड़ा होकर कि एमान करते हैं चाहे 500 वर्फ पुराना हो चाहे 5000 वर्फ पुराने चीज हो हमारी स्वंस्कृति और धर्म के खिलाफ जो काम किये गए हैं अन्याई जो किये गए हैं अगर उनके सबस्ट में हम एक साथ खड़ा होते हैं तो ही अगर उसके सबसे बड़ी ख़बर आपको बता दे पूजा सिंगल को पाँच दिन की एडी रिमान मिली है यानि की पूजा सिंगल पाँच दिन तक एडी की रिमान मिलाएंगी जिस जोरान उनसे कई पूजा सिंगल के घर से नोटों की गड़ी बरामद उसके दोनाएक रफ्तार कर लिया गया देश में एक बहस चड़ गए कि आपको एक पक्षे वो कहता है कि भाई आपको जूट परोसा जा रहा है कोई आज या कल से नहीं सदियों से सदियों से भी पहले से सिकंदर और पोरस की लड़ाई याद है आपको दर्शुक मैं आप से पूछता हूँ आज सिकंदर और पोरस की लड़ाई याद है कि नहीं पूछता है भाई हम सब को पढ़ाया गया कि सिकंदर जीता और पोरस हारा क्या पढ़ाया गया अगर गलत बोल रहा हूं तो बताइए क्या ये नहीं पढ़ाया गया हमें सिकंदर और पोरस की रड़ाई में लेदे ग्रेट सिकंदर वन और भारती एसमराठ पोरस हार गये थे लेकिन फैक्स जब निकाले जाते हैं तो उनको काउंटर किया जाता है भाईया पोरस जीता था सिकंदर नहीं अलग-अलग इस्टोरियन अलग-अलग फैक्स लेके आते हैं तो आज ये डिबेट है मैं चाता हूं मेरे गैस आ जाया है बिल्कुल बैट जाये था जो ये जो ये जो परोसा जा रहा है एक के बाद एक और दूसरा ये कि आज दूसरा पक्ष ये कहता है कि आज ताज महल का नाम आप कुछ और रखना चाहते हैं कुछ और मिनार का नाम कुछ और रखना चाहते हैं ग्यान वापी मौश का चल रहा है महां मंदिर था तो ये सब जान बूच के हो रहा है और उनका ये कहना है कि बेसिक मुद्दे से ध्यान हटाने के लिए और आये लेकि इन जो दूसरा पक्ष है दोनों पक्ष होंगे आज डिबेट होनी चाहिए फैक्स पे वो ये कहता है कि भाई सिकंदर और पोरस की रड़ाई से लेके ताज महल तक कुतुम मिनार तक फैक्स को अल्टर किया ग्यान वापी मौश को क्या हो वो कहते हैं जब वहाँ से अगर स्वास्तिक आया वहाँ पे स्वास्तिक बना हुआ है वो कितना पुराना है वो कहते हमसे मत पूछो आप अपना फाइंडिंग करा लो कुतुम मिनार के वहाँ से वो कहते हैं भाई भरमा विश्णु महेश की मूर्तिया निकल रही हैं अपने आप चेक करा लीजे कितने साल कितने दशक नहीं कितने सदियों पुरानी हैं तो तुमारे पास कोई और मिन्दू ने लेकिन फिर काउंटर आता है वो कहता है अगर मैं गलत हूँ तो तुम भागते क्यों अगर मैं गलत हूँ तो तुम जाच से क्यों भागते हो जो जूट वो कहते है एक पक्ष कि भाई जो जूट परत दर परत लगाते रहे ये क्या है अगर नीचे, बहुत, मतलब मैं कहना चाहता हूँ कि अगर आपके पास एक कोई चीज खराब हो गई है, उसके उपर आप कुछ लगाते रहे, लगाते रहे, लगाते रहे, वो ये कहता है कि जूट की इतनी परते हैं, कि अंदर असलियत जो है, वो किसी को पता है नहीं, दस साल, बीस साल, चालिस साल, भई, फैक्स, तो भई, यह कब पता लगेगा, जब सर्च होगी, न्यूट्रल एजिंसी से कर, जो ना इधर की हो ना उधर की, एक से ना करानी हो, दो से करानी हो, दो से करानी हो, तीन से करानी हो, तीन से करानी हो, तीन से करानी हो, लेकिन से परहेश्क चाहें वह ग्यानवापी की बात हो एक पक्ष कहता है इतना जूट परोसा गया है कि इतनी परते हैं कि परते हटे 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 भी सधिया लग जाएंगी तो दूसरा कहता है जान बूच के हो रहा है भड़काने के लिए हो रहा है सद्ग्रू नमस्कार जी आईश्वरिया आपने अभी जो प्रारंभिक में सारी बातें कही मुझे लगता है अगर दर्सकोन और अस्रोताओं ने जिसे सुना होगा तो उनके बहुत सारे डाउट्स क्लियर हो गए होंगे और यहां जो भी बिद्वान बैठे हुए हैं चाहे मुस्लिम स्कॉलर हैं चाहे राजनेटिक पार्टी के हैं या सादू हैं वो सब इस संबाद में भाग ले रहे हैं बात ज्यारवापी की हो बात राम मंदिर की हो बात कृष्ण जन्म भूमी की हो बात कुतुब मिनार की हो बात ताज महल की हो या बात तीस हजार उन भर्मस्थलों की हो जब भारत की बाहर से आए हुए आकरानताओं ने भारत की उपर लूट पाट मचाते हुए यहां पर धर्म का परिवर्थन कराते हुए और भारत के मूल संस्क्ति और मूल आत्मा सनातन संस्क्ति के मंदिरों को बिध्वन्स करते हुए उनके प्रतीश्वों को भाहते हुए, मिटाते हुए यहां के हमारे नालंदा के विश्व विध्यालय में नालंदा के विस्टो विद्धाले में 90 हजार सी ज्यादा फुस्तकें धर्मसास्त्र जिनको जलाते हुए क्योंकि ये बात सभी जानते हैं जब बाहर से आकरांता आए तो उनके दिमाग में भी ये बात थी कि अगर हिंदुस्थान को मिटाना है इसके संस्कृति को मिटाना है तो ताकालीन समय में ये लूट पार्ट को हम करी रहे हैं पर इनके प्रतीकों को भी अगर हम मिटा कर चले गए तो प्रतीक विहीन कोई भी संस्कृति या समाज बहुत जल्दी खड़ा नहीं हो पाता है मैं तीसजार उन प्रतीकों और मंदिरों की बात करता हूँ अगर इमानदारी से भारत देश हिंदुस्थान के हिंदो मुसल्मान इसाई और सारे मिलकर उनकी जाच करें और जाच करके उन प्रतीकों के आधार पर बड़ी सवहार दिता के साथ इन चीजों को वापस कर दें क्योंकि वो जो बाहर से आकरांता आये थे ना हमारे थे ना यहां के मुस्लिमों के थे ना यहां के इसाईयों के थे हम भारतवाती हैं हम भारतवनती हैं हम हिंदुस्थान के लोग हैं हमारे पूर्वज पांस के साथ पूर्वज पहले पूर्वज सब के रहे हैं लेकिन महाराज एक वो जो पक्ष है क्योंकि फिर यहां पर डिबेट शुरू हो जाएगी मैं इसलिए आप से पूछ रहा हूँ वो दूसरा पक्ष कहता है कि बहुए सद्गुरु कह रहे हैं कि हैं लेकिन यह तो सदियों नहीं मतलब यह तो मैं कह रहा हूँ 100,500,200,300,400,500,000 साल पहले की बात है वो कहते हैं जो 700,800,400,500 साल पहले हुआ उसको आज अगर टरन ओवर करोगे यानि अगर उसको बदल रहे की कोशिश करोगे तो उसमें तो और दिक्कत हो जाएगी उसमें और समाच तूड जाएगा उसमें विभाजन हो जाएगा उसमें हिंदू-मसल्मान के बीच की जो धरार है वो और बड़ी हो जाएगी यह का सवारा है आपस में आज जो थोड़े बहुत हमारे भीतर में भाइचारा की कमी है अगर एक साथ एक सो चालीस करों हिंदुस्तानी खड़ा हो करके यह मांग करते हैं चाहे 500 बर्स पुराना हो चाहे 5000 बर्स पुराने चीज हो हमारी संस्कृति और धर्म के खिराब नमस्कार मैं हूँ स्यद सुहेल और आप देख रहे हैं ये भारत की बात है आज मैं आपको दिखाऊंगा एक आई-एस की आई-एस अधिकारी की कैश लीला कहां से आया कैश ही कैश एक आई-एस के पास और वो आई-एस अब गिरफतार हो चुकी है साथ ही आपको बताएंगे कि क्या शाजहा ने जमीन कबजा करके ताज महल बनवाया क्योंकि देश में एक राचकुमारी सामने आई है जिनका कहना है कि ताज महल जे जमीन पर बना है वो हमारी जमीन है आईए सबसे पहले आपको बताते हैं देश में एक आईएस अधिकारी सबसे ज्यादा इस वक्त जेरे बहस हैं खबरों में हैं चारों तरफ उनका शोर है जिसका करोणों की काली कमाई का कनेक्शन सामने आया है एक आईएस का आपको बताएं आईएस अधिकारी को एडी ने गिरफतार कर लिया है उसके पती के सीए से करोणों कैश बरामत हुआ था आठ घंटे पूच्टाच के बाद एडी ने आज आईएस पूजा संगल को गिरफतार कर लिया बरश्टाचार का जो जाल आईएस पूजा ने बुना था वो अपने ही जाल में आईएस बुरी तरह से फच गई कैसे पूजा संगल ने एक सो पचास करोड काली कमाई जी हाँ थोड़ी बोट ने ही एक सो पचास करोड बीजेपी का तो कहना है ये तीन सो करोड तक हो सकता है काली कमाई आखर कैसे जुटाई साथ ही बताएंगे कैसे जारखन में बरश्चाचार का इतना बड़ा खेल इतने दिनों से चल रहा था गैंग्स ओफ पूजा संगल में कौन कौन शामिल है और इस गैंग के तार कहां से कहां तक जड़े हुए है साथ ही बताएंगे कैसे 21 साल की उमर में देश की पहली I.S. बनी पूजा सिंगल 21 साल की उमर में पहन गई थी I.S. विक्यात पूजा सिंगल अब कुक्यात हो गई है और उनके ये तार कहां तक किस दहलीज तक जा रहे हैं ये भी आपको बताएंगे आगे बात करेंगे साथ अजूबों में से एक है ताज महल जो अपने सौन्दर के लिए दुनिया में जाना जाता है लेकिन सफेद संगे मरमर से बने इस ताज महल के एक के बाद एक नए दावेदार सामने आ रहे हैं पहले शिव मंदिर के सीने पर मगबडा करने का दावा कि किया यहां पहले से एक महल बना हुआ था देश की एक राजकुमारी ने दावा किया है कि ताजमारी की वारिस वो हैं ये दावा करने वाली राजकुमारी कौन है जो ये कह रही है ये ताजमारा है आखर क्यों राजकुमारी ताजमारी पर दावा ठोक रही है वो भी पूरे दस्तावेजों के साथ दिखाएंगे आपको आगे बात करेंगे राश ठाकरे की महराश में लाओड स्पीकर पर जो संगराम शुरू हुआ अब वो जान की लडाई तक पहुँच गया राश ठाकरे को जान से मारने की धंकी दी गई है कि आंदोलन रोग दो लाओड स्पीकर के खलाफ वरना जान से हाथ दो बैट होगे आपको बताएंगे कौन चाहता है राश ठाकरे से की लाओड स्पीकर की लडाई रोग दो किसने लिखी है राश ठाकरे को हत्या की धमकी वाली चिट्थी साथी बताएंगे कि आखर क्यों राश ठाकरे ने महराश के सीम उद्धफ ठाकरे को भी एक खत लिखा है और कहा है कि सत्ता हमेशा किसी के पास नहीं रहती साथी राश ठाकरे आयुद्या दोरे पर जाने वाले हैं तो उत्तर प्रदेश में संग्राम चल गिया है कौन है जो आयुद्या में घुसने से पहले राश ठाकरे का विरोत कर रहा है तो कौन है जो राज ठाकरे के समर्थन में खड़ा है और कौन है जो राज ठाकरे से कह रहा है पहले माफी मांगो फिर उत्तर प्रदेश में आना तो शुरू करें उससे पहले जल्दी से आपको दिखाते हैं पाँच मिनट में भारा पाँच दिन की एड़ी रिमांड में आई एस पूजा संगल प्रबतन निदेशा ने ले सोला घंटे की पूस्ताज के बाद पूजा संगल को किया गिरफतार काशी के ग्यानवे अपी सर्वे विवाद पर सुनवाई पूरी हुई कोर्ट कल दुपहर सुनाएगा अपना फैसला हिंदू पक्ष ने की शाही मजजित के तैकाने की सर्वे की मा मौाली हमले में बड़ा खुलासा हुआ है पाकिस्तान से विस्पोठा को ड्रग्स बेचता था रिंदा फूस्ताच में हुआ खुलासा हवाला के जरीया अतंकियों को पैसा भी मिलता था मौाली धमाके का सीसीटीवी फुटेज सामने आया है चलती कार से किया गया हमला फुलस ने हमले वाली जगा से एक किलो मिटर दूर रॉकेट डॉंचर बरा मत किया आजम खान की बड़ी मुश्किले आयसे अधिक समपत्ती के मामले में जोहर यूनिएस्टि पहुंची इडि की टीम अवैत समपत्ती को लेकर जाज कर रही है इडि की टीम आजम खान के बेटे और पत्त्नी के खलाब गहर जमानती वारंट जारी दो जन्म प्रमार पत्र मामले में आदेश के बावजूद कोर्ट पे पेश ना होने पर वारंट हुआ जारी देश्डरो कानून पर सुप्रीम कोर्ट का फैसला देश्डरो कानून पर दोबारा विचार करने के दिया आदेश कानून की समिक्षा होने तक कोई नया केस दर्ज रहो जुलाई में होगी अगली सुनवाई नवनीत राणा और उनके पती रवी राणा ने सुप्रीम कोट के जताया अभार का देश द्रो कानून पर सुप्रीम कोट ने सही टिपणी की मेरे मामले में देश द्रो कानून का गलत इस्तमाल हुआ मनसे प्रमुक राज़ शाकरे को जान से मारने की धंकी है मनस नेता ने महराज के ग्री मंत्री पाटल से शकायत की है मनसे का दावा है उर्दू में लिखी है धंकी भरी चिट्टी जमो कश्पीर ने दो जगों पर सुरक्शा बलो की आतंकियों के साथ मुटभेड बांदी पुरा में सेना के जवानों ने एक आतंकी को किया ढटेर अनंतनाग में सुरक्शा बलो को मिली बढ़ी कामियाबी जम्मू के रामबन से बारी मात्रा में हतियार और गोला बारूद सुरक्षाबलों ने बरामत किये मुझरात के उतकर्ष समारों में हिस्सा लेंगे प्रधान मंत्री मोधी कल वीडियो कॉन्फरेंसिंग के जरीय कारिकरम को करेंगे संबोधित प्रदान मंत्री मोदी के 20 साल के सियासी सफर पर किताब का विमोचन मोदी एक 20 ग्रीम्स मी चैक डिलिवरी का ग्री मंत्री अमिच्छा और उपराश्पती वहिंके एनाईडू ने विमोचन किया मद्रदेश में खुले गिये नाईए कि बरांच आतंगवादी संगठनों की परताल करे गिये नाईए ग्रीमंत्री नरुतम मिश्रा ने जानकारी थी उतरप्रदेश के डीजी पी मुकुल गोयल पर योगी सरकार का बड़ा अक्शन काम मिला परवाही पर हटाए गए डीजी पी मुकुल गोयल डीजी नागरिक सुरक्षा के पत पर हुई तैनाती जातीय जनकरना खुलेकर सीम नितीश कुमार से मिले तेजस्वी आदब सीम नितीश से मुलाकात के बाद तेजस्वी आदब ने कहा मुक्हमंत्री नितीश कुमार ने जल्द सरफदलिये बैठक बोलाने का अश्वा संदिया जैक्रिन फर्नाइंडेस ने कोर्ट से मांगी विदेज जाने की अजाज़त आईफा आवार्ट्स में होना है शामिल पट्याला हाउस कोर्ट में याचिका दाखिल की मदप्रदेश निकाय चुनाव को लेकर कॉंग्रेस निता कमलनाथ का बड़ा दावा है आगामी निकाय चुनाव में 27 पीज़दी टिकेट पिछड़े वर्क के उम्मीदवारों को दी जाएगी राजिस्तान के हनुमानगर में बीजेपी राश्टी अध्यव जेपी रड़ा ने 17-10 बीजेपी कारयालेओं को गाटन किया है का डिजिटल वर्ड के जरिये 17-10 कारयालेओं को गाटन किया बारत दोरे पर उमान के वालेज जो ध्योग और निवेश समवर धन मंत्री दिल्ली में केंद्री मंत्री पियूज गोयल कैसे बिन मुहमदल यूसुफ से मुलाकात की करगाउन इंसा के दोरान तलवार लेराने वाला आरोपी इर्फान गिरफतार हुआ 10 अप्रायल को एस पी पर तलवार से इर्फान ने किया थामला दिल्ली के कश्मीरी गेट में अतिक्रमण के खिलाफ एक्शन का विरोध बुल्डोजर कारवाई को लेकर जता है घुस्सा दिल्ली में म्सीडी की कारवाई का लिफ्ट ने किया विरोध 30 अजारी से लेकर उपरा जिपाल के आवास तक निकाला मार्च केदारनाथ में दर्शन करने के लिए 5 घंटे का समय बढ़ाया गया है अब शर्धालू रात साड़े 10 बजे तक कर सकेंगे बाबा केदार के दर्शन शिलंका में सलकों पर सैन वहन तैनार शिलंकाई संसत को सेना ने किले में किया तफदील हिंसा में अब तक 8 की मौत शिलंका में महिंदा राजपक्षे की पिता की मूर्ती पर फूटा लोगों का घुसा डिये राजपक्षे के स्टैचू को प्रदर्शन खारियों ने गिराया चंगाई और बीजिंग में नई थमरा कोरोना का कैई डव्लू एचो ने चीन की जीरो कोविड रुननीती को बताया बेकार का मामारी को हराने के लिए जीरो कोविड रुननीती कारकर नहीं अट्लांटिक महासागर में डूबे दो बीच हाउस किसी के हतात होने की खबर नहीं वेस्ट बैंग में अल जजीरा की पत्रकार की मौत छापे मारी की कवरेज के दोरान चेरे पर लगी गोली एकवाडोर की जेल में हिंसक जड़ा 54 कैदियों की मौत अपने परिवार जनों का हाल जनने जेल के बाहर कैदियों के परिवार वालों की भीड लगी और आएँर शुरुआत करे आज की सबसे बड़ी खबर के साथ बड़ी खबर यह आपको पताएंगे ताज महल पर कौन दावा कर रहा हैं लेकिन उससे पहले बड़ी खबर आई-ेस पूजा सिंगल की कैश-लीला यह आई-एस पूजा देख रहे हैं आई-एस हैं यह और यह इनके पती है और इनके पास से कैश कनेक्शन करोणों का कैश कनेक्शन सामने आया है पहली तस्वीर मैं दिखाऊंगा आई-एस की गिरफतारी हो गई है जी यह यह देख रहे हैं आई-एस पूजा सिंगल को जो कि आपको हरे रंग के सूट में नजर आ रही है यह जारकंड की आई-एस इन्हें इन्फोर्स्मेंट डिरेक्टरेट ने गिरफतार कर लिया है पती की अगली तस्वीर दिखाएए जरा कैश यह देख रहे हैं जो आप तस्वीर मशीन नोट गिनने की मशीन और यह देखिए कैश कमबार कैशी कैश करोड़ो रुपया कैश यह कैश से आई-एस का कर्रेक्शन क्या है यह आपको बताएंगे यह जो आप करोड़ो लेकर दिखाएए जरा बॉक्सेस की तस्वीर दिखाएए वो बॉक्सेस जिसे लेकर लेकर एडिगाएए देखिए। लोट मिला है घर से, आई-एस के पती के सीए से, लोटों का कर्रेक्शन सीदे आई-एस से, एडी की गिरफ्त में आ गई है, आई-एस पूजा सिंगल 8 घंटे तक पूच्टाच हुई है, और 8 घंटे बाद आई-एस की गिरफ्तारी हुगई, दो दिन में सोचिए, दो दिन म सोला घंटे तक E.D. ने बिठा कर सवाल जवाब किया है और I.S. के पती से भी E.D. ने पूस्ताच किये I.S. के पती का कनेक्शन क्या ये भी बताएंगे मनी लॉंडरिंग की आरोप में I.S. को गिरफतार कर लिया गया है C.A. के घर से सत्रा करोड रुपाय कैश मिला था जियां सत्रा करोड कैश एक सो पचास करोड के निवेश के दस्तावेज मिले एक सो पचास करोड पती के पल्स हॉस्पिटल पर सवाल जवाब किये गए है I.S. के पती का आपको बताऊँ 14 मनजिला हॉस्पिटल है और अस्पिटाल I.S. ने बनवाया ये सूत्र कह रहे है और जानकारी ये है कि हॉस्पिटल की जमीन को लेकर भी विवाद है पुच्टाच में खुद को I.S. निर्दोज बता रही है का जा रहा है ये स्पिटाल की अकेले खीमत 120 करोड रुपए I.S. याधिक संपत्ती मामले में पुच्टाच हुई है आपको बताऊँ और खाते में सैलरी से 1 करोड 43 लाख रुपए ज्यादा जमा हुए यानि I.S. याधिक रुपएा आया कहां से सवाल ये है इस रकम को लेकर जवाब नहीं दे सकी है I.S. डीसी रहते कई जिलों में घोटाले के इल्जाम भी I.S. के उपर लगे है मनरेगा में 18 करोड के घोटाले का आरोप I.S. के उपर है और सिर्फ एक 20 साल की उमर में I.S. बन रेकॉर्ड बनाया था पूजा ने C.S. सुमन कुमार की भी गिरफतारी हो चुकी है अब I.S. पर सियासत तेज हो गई है ये I.S. जारखंड की I.S. है वहाँ कई पदों पर है इसलिए निशाने पर जारखंड के मुख्यमंत्री हेमन सुरेन भी है सुरिए ज़रा हेमन सुरेन चौर मचाय सौर अब तो भारती जनता पार्टी को ये बोलना चाहिए कि 20 सालों तक जितने भी साल भारती जनता पार्टी ने सरकार चलाया उसकी पूरी जाच होनी चाहिए अच्छा सर जो क्लीन चीट दिया गया था 27 परवरी 2017 को पुछा सिंगल को उन सब चीजों को देखा जाएगा और इसमें जो भी दोसी होंगे उस पर कारवाई होगा और आई अब आपको बताएंगे कैश लीला में कैसे हिमन सुरेन घिर रहे हैं बीजेपी आरोप लगा रही है सीधे हिमन सुरेन को कट घरे में खड़ा कर रही है कैसे हिमन सुरेन तक ये वो घेरे में है निशाने पर हैं ये आप देख रहे हैं ग्राफिक्स के जरिये हिमन चिव की गिरफतारी से मुश्किले और ज्यादा बढ़ गई है। की संपत्ती है सिर्फ देर सो करोड नहीं निशिकान दुबे के ट्वीट से खलबली मच गई है निशिकान दुबे ने लिखा है हेमन सरकार का अंत करीब है इस रात की सुबा होगी उन्होंने का है आई अब आपको सुनवाता हूँ कॉंग्रेस नेता राकेश सिना क्या कुछ कह रहे हैं उनका कहना है कि भाई करप्शन पर तो जीरो टॉलरेंस होगी लेकिन जारखंड में हेमन सुरेन के साथ मिलकर सरकार चला रहे है सुनिए जबाद की जो करवाई है वो हमें लगता है कि राज सरकार कर लेगी और आईए अब आपको बताने जारा हूँ कि एक आईएस गिरफ्तार हुई है एक बड़ा पत आईएस अधिकारी की गिरफ्तारी करोनों का कनेक्शन तो ये आईएस है कौन देश में आईएस की बात हो रही है तो इनके बारे में जाने बहुत से लोग खौब रखते हैं तीन बड़े पदों पर तैनात रह चुकी है पूजा सिंगल उद्योक सचिव भी है और खनिंस सचिव भी रही है जारखंड विकास नगर की चेर्मैन भी है तीन तीन पदों पर है सोचिए आईएस के तीन पदों पर उनके होने से पहले ही विवात खड़ा हो चुका है हेम इन पूजा सिंगल का जटम हुआ और गड़वाल उ्यूएस्टी से ग्रेजवेशन किया अईएस राहुल पूर्वार से पहली शादी की पूजा ने जारखंड कैडर के आईएस थे राहुल पूर्वार पारवारिक विवाद हुआ और विवाद के बाद तलाख हो गया बि इसा इन्वेस्ट करवाया है क्योंकि करोणों रुपाय का यह अस्पताल बना जिसके संचालक उनके परती है बेराल खबरों में आगे बलते हैं और आज की एक और बड़ी खबर ताज महल पर धेरो दावे हो रहे हैं अब एक नया दावा आया है कि जमीन कबजा कर बनाया गया ताज महल जी यहां यह जो ताज महल है दावा यह है कि ताज महल जो बनाया गया यहां पहले कुछ और बना था इस जमीन पर कबजा किया गया और उसके बाद ताज महल बना दिया गया यह दावा कौन कर रहा है उनक का कहना है कि ताज महल इनके राजगराने की जमीन पर बना हुआ है आईए तो कौन है जो ये कह रहा है कि ताज महल उनकी जमीन पर बना है ये देखे आपके सामने आगया है ताज महल देख रहे हैं और आप ताज महल के आगे दिया कुमारी को खड़ा हुआ भी देख रहे है राजकुमारी दिया कुमारी विवाद के बीच ताज महल में एक नया दावा सामने आया है जैपुर राजगराने की राजकुमारी है दरसल दिया उनका खुलासा है कि ताज महल पर उन्होंने अपना मालिकाना हक जताया है कि ताजमहल की असली वारिस असली मालकिन तो वो है ताजमहल को बताया है राजघराने में की प्रॉपर्टी कि ये उनके राजघराने की प्रॉपर्टी है ताजमहल हमारे परिवार के पैलेस पर बना है राजकुमारी का कहना है कि यहाँ पर पहले उनका पैलेस बना था उनक प्रवाल सरकार का विरोध नहीं कर सके थे उस जोरान हम। जनाव जीती हैं फिलाल बीजेपी की सांसद हैं अब आप खुद दिया कुमारी को सुनिए जो ताज महल पर दावा कर रही है। इसके लिए कोई भी अगर आवशकता पड़ेगी दस्तावेजों की या कुछ भी तो हमारे वहां ट्रस्ट में कोती खाना भी है। जो भी डॉक्यमेंट से हम लोग प्रोवाइट करेंगे। पैं ये नहीं कहूंगी इस पे पूरा जो जो उन्होंने कहा है कि कमरे खोले जाने चाहिए। कुछ कमरे हैं जो बंध है, कुछ पार्ट है ताज महल का जो बंध है, सील्ड है, उस पे डेफिनेटली इंक्वाइरी होनी चाहिए, उसको खोलना चाहिए कि वहां क्या था, क्या नहीं था, देखें वो सारे फैक्ट्स तो तभी इस्टैबलेश होंगे जबकि एक बार प् को लेकर औरंगजेब का एंगल भी सामने आ गया है, कैसे यह मैं आपको बताने जा रहा हूँ, देखें जरा, दरसल औरंगजेब का के पत्र से ताज महल निर्मान को लेकर सस्पेंस खड़ा हो गया, औरंगजेब के एक चिठ्थी सामने आई है, 1632 में शाजहा ने ताज मह की मरमत का काम भी हो गया, यह कैसे औरंगजेब के पत्र में इमारत के संग्रक्षन का जिक्र है, औरंगजेब ने एक चिठ्थी लिखी है, पत्र में लिखा है कि इमारत की नीव मजबूत है, उसमें लिखा है गुमबत से पानी टपकने का भी जिक्र है उसमें, तो सवाल कि 52 में जब बन कर तयार हुआ तो गुमबद से पानी कैसे टपकने लगा 4 दिसंबर 1652 को औरंगजेब ने ये खत लिखा था तो औरंगजेब के इसी पत्र को आधार बनाया गया है ताज महल को लेकर ताज 1652 में बना तो गुमबद इतनी जल्दी कैसे लीक हो गया ये सबसे बड़ा सवाल इस मामले में बना हुआ है मेराल विवादों का दौर चल रहा है ग्यानवापी को लेकर भी विवाद चल रहा है आज ग्यानवापी में कोट में सुनवाई हुई इससे मतलिक आपको बताएंगे तो ग्यानवापी पर बड़ी खबर ये है कि अब इस मामले में कल फैसला आएगा कल फैसला आएगा कि सर्वे होगा या नहीं होगा लेकिन आज मैं आपको बताओं आज कोट में क्या हुआ फुल स्क्रीन ग्राफिक्स के जरीए मैं आपको बताने जा रहा हूँ तो ही अधिवक्ताओं को प्रवेश की अनुमती दी गई थी सर्वे के जरीए श्रंगार गौरी और ग्यानवापी मस्जिद अलग अलग हैं उन्होंने मुस्लिम पक्ष ने कहा मस्जिद के अंदर वीडियोग्राफी का कोई औचित नहीं है उनका कहना है श्रंगार गौरी बाहर है तो बाहर वीडियोग्राफी करते अंदर जाने की मांग क्यों की गई हिंदू पक्ष का कहना है मस्जिद परिसर के तैकाने को खोला जाए क्या सर्वे टीम का काम पूरा नहीं हो पाएगा उन्होंने का मंदिर से जुड़े सबूत को हटाया जा रहा है मुस्लिम पक्ष कोट कमिशनर की निश्पक्षता पर सवाल उठा रहा है कोट ने कहा कोट मामले की सुनवाई पूरी हुई और कोट ने फैसला फिलाल सुरक्षित रख लिया है कल दुपहर बारा बजे कोट इस मामले की सुनवाई करेगा सर्वे की नई तारीख पर भी फैसला आ सकता है कोट कमिशनर को लेकर भी कल फैसला आगा तो कल ग्यान बापी पर बहुत बड़ा दिन है कोट में क्या कुछ हुआ मुस्लिम पक्ष च के वकील अख्लाग को सुनिए वो क्या कहरे है और सामाजिक कारकरता आर पी सिंग हिंदु पक्ष की तरफ से क्या कहरे है अपनी करवाई की सर्वे की उसमें कहीं कुछ आफसिशन नहीं था और वो मस्जित के बाहर जो दो बैरकेटिंग लगी हुई है एक कुछ एक आट-दस फिट की होगा एक थोड़ा बड़ी है उसके बाद जो चबुतरा बरा है पस्चिम करफ उस चबुतरे पर जो भी पत्थर्स हैं जो भी उस पर इंडिकेशन है दो तीन फूल बने हुए यह सब उसका उनों नहीं कि हम लोग उससे कोई प्रॉब्रम नहीं सिर्फ मार्श इंगार गोरी का जो परिसर बैरकेटिंग के बाहर उसने सर्वे किया वो उसके अंदर जाने के लिए कह रहते हम लोग ने इस पर आप्जिक्शन यह किया या हर जंगा आप्लिक्शन दाखिल करने ज़र क्या बच जाने है के अंदर सारे सबूत हैं और हम लोग कह रहे हैं कि आप तैखाने के अंदर चलने दो ताला खोलो और हम उसकी भी वीडियोग्राफी करेंगे तो ग्यानवापी पर कल है सबसे बड़ा दन बारा बजे कलिस पर फैसला आएगा सबसे बड़ी कबरे जाब रिपब्लिक पर देखेंगे लेकिन तलाल आगे बढ़ते हैं और आज की एक और बड़ी खबर बड़ी खबर ये और यासीन मलिक से जुड़ी हुई ये बड़ी खबर है अब मुलाकात नहीं हो रही है अब यसीन मलक का हिसाब हो रहा है यसीन मलक ने अपने गुणाहों को कबूल लिया यह तस्वीर आपको याद है 2006 में منमण सिंग्न दिल्ली बुलाया था यसीन मलक को मिलने के लिए बाचीत करने के लिए तो तब बाचीत होती थी 2006 में मुलाकाते होती थी सदकार होता था, स्वागत होता था लेकिन उसके बाद सरकारे बदली और यासीन मलिक की गिरफतारी हुई खीच कर यासीन मलिक को जेल ले जाया गया लेकिन यासीन मलिक ने जो गुना किये उन गुना को कबूल लिया यासीन मलिक ने बड़ी खबर ये यासीन मलिक ने मान लिया है कि उसने क्या कुछ जुर्म किये है और ये खुद कोट में यासीन मलिक ने कबूला है ये देख रहा है यासीन मलिक फिलाल जेल में है कश्मीरी पंडितों के गुनागार का ये सबसे बड़ा सरिंडर है यासीन मलक ने अपने किये हुए अपराद, गुनाह कबूले है NIA Record के सामने इन आरूपों को स्विकार आ यासीन आतंकी गतिविधियों में शामिल रहा यासीन मलक और आतंकी गतिविधी के लिये इसने धन जटाये हैं ये भी इसने कबूला है आतंकी घटना की साधश रची ये भी इकबाल किया है आतंगवादी संगठन का सदस से राय यासी मलक देजद्रो का आरोब भी कबूल किया है बुरहान इंकाउंटर से आतंकी घटना है उस दोरान बड़ी आपको याद होगा कश्मीर में जम कर खून खराबा हुआ उसके बाद यासीन समेथ कई आरोबियों पर केस दर्च किये गए थे और आरोबियों पर एनाईये ने केस दर्च किया था लशकर सरगना भी इस मामले में आरोबिये सेद सलाउदीन का नाम भी इसमें शामिल है और हिजबुल मुजाहिदीन प्रमुक है सेद सलाउदीन दोनों आरोबियों फिलाल भगोडे घोशित किये गए है सभी आरोबियों पर आरोब तै हो चुके हैं फारूख एमटडार और बिट्टा कराटे पर भी आरोब तै किये गए है कई अलगावदी ने तब ही इस केस में शामिल रहे है अब कोट 19 माई को जिया यासीन मलिक पर फैसला 19 माई को आएगा और यासीन को अम्र कैद की सजा हो सकती है या पूरी जिन्दगी ता अम्र जेल की सजा आजीवन कारावास हो सकती है यह आपको सुनवाता हूँ मैं अब कॉंग्रेस सवालों के घेरे में कॉंग्रेस की राज में यासीन मलिक जैसे लोग एश किया करते थे बी जे पी हमला वरे सुनिए जरा कॉंग्रेस के टाइम में जिस तरह से इस तरह के आतंगवादी अलगावादीयों के परती साफ्ट अपरोच था और जिस तरह से कॉंग्रेस पार्टी ऐसे लोगों के परती कहीं ने कहीं दोस्ताना रविया अपनाती रही उसका रतीजा हुआ कि बेखौफ होकर के ये लोग जो है वो अपनी अलगावादी आतंगवादी हरकतें करते रहे और जम्मु कश्मीर के लोगों को जखम देते रहे जो भरती जनता पार्टी के नेता उन आंतकियों को कंधार तक छोड़नेगे और आज भी वो आंतकी हमारे देश के भीतर जिस तरह से आंतगवाद फैला रहे हैं जिस तरह से उन्होंने पार्लेमेंट पे हडमला किया, जिस तरह से उसने पठान कोट किया, जिस तरह से उसने पुलबामा किया, ऐसे आंतकियों को भरती जनतापाटी की सरकार कब सजा दिलाएगी उन तीन परिवारों को जिनोंने जम्मू कश्मीर के तरक्की में रुकावट डाली वहां के बेटे बेटे के जगड़ा कराया वहां खून की होली खेले वो अमन की वो स्वरक की जमीन को खून से लाल किया उन तीन परिवारों के जगन्य अपराज से उनके लिए उनको देश की जनता से मापी मागना जाए तो सोचिए यासीन मलिक के लिए भी अब वक्त बदल चुका है हालात बजल चुके हैं तो अब गुना भी कबूल कर लिया यह देखे ज़रा यासीन मलिक बैठा है और उसके बगल में हाफ़स सहीद हाफ़स सहीद के साथ यासीन की तस्वीर अगली तस्वीर दिखाओं यासीन मलिक को अब तक सारे नेता पालते पोस्ते रहे सारे नेताओं का करीबी रहा मिरवाई जुमर फारुक यासीन मलिक और फारुक अब्दल्ला नजर आ रहा है इस तस्वीर में तो यासीन का अपराज नामा क्या है? वो मैं आपको बताने जा रहा हूँ कैसे यासीन अब तक हैष करता था और सजाओं से बचता रहता था यासीन के बारे मैं आपको बताऊ 1990 में एर वोर्स जवानों पर यासीनने हमला किया एर फोर्स जवानों पर 40 लोग घायल हुए थे चार जवान इसमें शहीद हो गए थे 1989 में गुरी मंतरी की बेटी का अपरण किया यारोप यासीन पर है मुफ्ती मुहमत साइद की बेटी का अपरण यासीन मलिक ने किया पाकिस्तान के सहियोक से सपोर्ट से किड्नैप किया 2013 में आतंकी हाफिस साइद के साथ नजर आया यासीन मलिक पाकिस्तान में हाफिस के साथ भूखरताल की यासीन ने और अफजल कुरू की फासी का विरोध भी किया देश के विरोध से ही रोजी रोटी चलाता है यासीन खुद एक आतंकी रह चुका है यासीन मलिक बाकाइदा आपको बताओं पाकिस्तान में ट्रेनिंग लेकर लोटा टेरर की टेरर कैम्प में ट्रेनिंग लिये है यासीन की पत्नी मुशाल हुसैन पाकस्तानी है यही है और जम्मू कश्मीर लिबरेशन फ्रंट का अध्यक्ष है यासीन मलिक लशकर और तहरीकल मुझाहिदीन से सीधे सीधे संबंद जुड़े रहे हैं पाकस्तान के आतंकी कैम्पों में भी जाता रहा है यासीन मलिक पाकिस्तन के आतंकी कैंप में भाकाएदा ट्रेनिंग ले चुका है बढ़ाल आईए वब आब को सुनवाता हूँ पूर्व कॉंग्रेसी फिलाल कॉंग्रेस छोड़ चुके है लेकिन जिस वक्त कॉंग्रेस में थे पीसी चा को उस वक्त सोचिये कॉंग्रेस की जैनियत ये थी कि जो यासीन मली का जेल में गुना कबूल रहा है उस यासीन मली को कॉंग्रेसी ने था हिम्मत वाला शक्स बताते थे सुनिये ज़र अब सब्सक्राइब करने जा रहे हैं राष्ठाकरे की राष्ठाकरे को जान से मारने की धंकी मिली है जिया एक चिट्टी राष्ठाकरे को मिली है जिसमें उन्हें जान से मारने की धंकी दी गई है आखर किसने लिखी है ये चिट्थी आखर क्यों लिखी गई है ये चिट्थी और इस चिट्थी का मकसद क्या है धंकी में क्या कहा गया है राश ठाकरे को वो लेटर में आपको दिखाने जा रहा हूँ ये आप देख रहे हैं राज ठाकरे को एक चिट्टी मिली है इस चिट्टी के बारे में बताऊँ उर्दू में जिया इस खत को उर्दू में लिखा गया है उर्दू भाशा में लेटर में जान से मारने की धमकी है और कहा गया है लाउड स्पीकर का जो आंदोलन राज ठाकरे सेना राज को अगर कुछ हुआ तो महराश्ट जलेगा ये कहना है MNS का ग्री मंतरी वलसे पाटल से भी MNS ने मुलाकात की है आईए अब मैं आपको दिखाता हूं तस्वीरे की कैसे फुल स्क्रीन दरहे तस्वीरे दिखाईए ये आप देख रहे हैं राज ठाकरे ने अपने म बीच आपको बताऊं कि राज ठाकरे ने भी उद्धफ ठाकरे को एक चिट्थी लिखी है राज ने उद्धफ को जो खत लिखा है ट्विटर पर इस चिट्थी को राज ठाकरे ने पोस्ट किया है उन्होंने लिखा है चिट्थी में उद्धफ ठाकरे को बाकाइदा नसीह राज ने कहा है हमारे धैर की परिक्षा ना ले उद्धव ठाकरे कोई सत्ता पर हमेशा काबिज नहीं रहता उन्होंने लिखा है उद्धव ठाकरे आप भी हमेशा सत्ता में नहीं रहेंगे इतना ही नहीं आगे उन्होंने लिखा MNS कारेकरताओं का दमन करना बंद कर दो MNS कारेकरता आतंकी नहीं है राजश्टाकरे नने लिखा MNS कारेकरता पाकस्तान से नहीं आये है क्योंकि MNS कारेकरताओं पर कारवाई हुए पिछले दिनों उन्होंने लिखा हमारे 28,000 कारेकरताओं को नोटिस दे दिया गया है 1000 तड़ी पार हैं जबकि कई जेल में हैं आंकर क्यों? क्या इसलिए क्योंकि वो अवैद लाउड स्पीकर का विरोध कर रहे थे? क्योंकि वो ध्वनी प्रोडूशन के खिलाफ आवाज उठा रहे थे? पुलिस की करतूत हिंदू जनता सब देख रही है क्या मस्जिदों के खिलाफ ऐसी कारवाई की है कभी? क्या आतंकियों के खिलाफ बड़ा एक्शन लिया है कभी? ये सवाल राश ठाकरे ने उठाए है लेकिन राश ठाकरे उदब से सवाल पूछ रहे है फिलाल वो खुद तैयारी में है आयोध्या जाने की क्योंकि राश्ठाकरे इस वक जिस ट्रैक्ट में है उसमें आयोध्या का ठपा बहुत जरूरी है राममंदिर का ठपा बहुत जरूरी है ये तस्वीरे मैं आपको दिखा रहा हूँ लेकिन आयोध्या जाने से पहले एक तरफ तो पहली तस्वीर दिखाईए आयोध्या में उ प्रज़ बूचन सांसद है बीजेपी के और वो प्रोटेस्ट कर रहे हैं कि अगर राश ठाकरे को उत्तर प्रदेश में आना है तो पहले माफी मांगे उत्तर भारतियों के साथ जो मारपीट की है उस पर माफी मांगे ये कहना है गोंडा के सांसद का लेकिन अगले सांसद की तस्वीर में दिखाऊं जो सांसद आयोध्या के हैं आयोध्या के सांसद है लल्लौ सिंग उनका कहना है कि वो राश ठाकरे के साथ ख़ड़े है दोनों ही बीजेपी के सांसद है एक कह gravity माफी मांगे आएंगे दूसरे कह रहे हैं आपका सवागत है आइए मैं आपको बता आने का एलान किया है राज ने इस एलान के बाद सियासी तकरार शुरू हो गई है और बीजेपी के दो सांसद आमने सामने आ गए हैं आपको बताओं पहले सांसद है ब्रजभूशन सांसद ब्रजभूशन शरन ने राज का विरोत किया है उनका कहना है राज को आयोध्या में नहीं घुसने देंगे उन्होंने कहा है इसके अलावा ब्रजभूचन ने राज ठाकरे से माफी की मांग रखी है कि राज ठाकरे माफी मांगे क्योंकि राज ने उत्तर भारतियों का अपमान किया है उन्होंने कहा कि गोंडा से सांसाद है ब्रजभूचन शरंड सिंग इसके उन्होंने उनका निजी विचार बताया है आईएब मैं आपको सुनवाता हूँ बीजेपी के दोनों ही सांसदों को सुनिए एक राज ठाकरे के हक में है और एक खिलाफ है क्या कह रहे हैं राज ठाकरे हिंदू नेता नहीं है इस समय देश का खलनायक है अब इस सेश करके उत्तर भारतियों के लिए मैं उसको हिंदू नेता नहीं मानता हूँ खलनायक है जिसने उत्तर भारतिये के नाम पर रिक्सेवालों को मारा हो जिसने उत्तर भारतिये और मराठी मानुस का बीज बोया हो तो मैंने एक बयान दिया कि उत्तर भारतियों से उनको माफि मांगना चाहिए और हमारे मुक्मंत्री जी को नहीं मिलना चाहिए हमारा क्यों इतना स्टेंड है कि जो भी आयोध्या आएगा प्रभुसी राम की सरण में उसका हम स्वागत करेंगे उसका हम सम्माग करें आयोध्या आने के लिए जब पूरे दुनिया से लोग आ रहे हैं सब के लिए दरवाजा खुला है प्रभुसी राम का तो अनुमत लेने का कोई सवाल ही नहीं उठता जहां तक कानून वेवस्था का मामला है प्रदेश सरकार उसको देखेगी खबरों में आगे बढ़ते हैं और साथी साथ आपको बताऊँ आयोध्या की बात जब कर रहे थे आयोध्या अधित ठाकरे भी जाने वाले लेकिन आयोध्या आपको याद होगा उध्धव ठाकरे भी गए उसके अलावा दूसरी तस्वीर दिखाईए ज़रा अखिलेश यादव भी यूपी चुनाफ से के दौरान आयोध्या गए थे यूपी चुनाफ से पहले एक और तस्वीर आपको दिखाने जा रहा हूँ आम आदमी पार्टी के निता केजरिवाल और संजे सिंग भी आयोध्या गए थे तो देखे सियासत करनी है तो निताओं को टेंपल रन आयोध्या तक रेस तो लगानी पड़ती है अब राज छाकरे आयोध्या जाने वाले है बेराल आगे बढ़ते हैं आज की एक और अगली बड़ी खबर है कि आखिर जो श्री लंका के हालात बने हुए है वो हालात कैसे लगातार बिगड़ते चले जा रहे है ये जल गई सोने की लंका श्री लंका में जो आग लगी उसकी अम्बियंस के साथ ज़रा दिखाईए ये जो आप देख रहे हैं हंगामा सलकों पर अराजकता सलकों पर नजर आ रहे हैं श्री लंका की तस्वीर है पुलिस लोगों को पकड़ रहे हैं लोग सलकों पर आग लगा रहे हैं अगली तस्वीर दिखाईए जरा ये देखिए जरा किस तरह तोड़ पोड नजर आ रह अगली तस्वीर दिखाईए जरा श्रिलंका की सड़कों पर टैंक चल रहे हैं देखिये जरा यह श्रिलंका इस तरह की तस्वीरे आपने यूक्रेन में देखी होंगी लेकिन श्रिलंका की सड़कों पर शूट एट साइट है यानि कोई भी बाहर निकलेगा उसे गोली मार द आरही है खूम कराबा नजर आ रहा है आधजनी नजर आ रहे है तोरब फोल रहा है चारो तरफ बवाल ही बवाल मचा है श्रिलंका में आखिर ऐसे हालात बने के हो यह आपको बताएंगे लकिन उससे पहले आईए ब QUE आर भारत श्रिलंका में अपनी सेना भीजेगा एक सव तो श्रिलंका हिंसा की आग में जल रहा है एक फलता पूलता देश देखते ही देखते दिवालिया होने के कगार पर पहुँच गया है आपको बताओं चारों तरफ मारकाट मची है शहर शहर लूटपाट और अगजनी हो रही है नेताओं मंतरियों सरकारी अफसरों की गालियों और घरों को निशाना बनाया जा रहा है दुकानों को लूटा जा रहा है हालात ऐसे हैं सरकार समर्थक और सरकार विरोधी इस वक्त आमने सामने है हालात इस कदर खराब हो चुके हैं कि इसे कंट्रोल करना फिलहाल मुश्किल हो गया है हालात की गंबीरता को देखते हुए आपको बताओं सरकार ने दंगाईयों को देखते ही गोली मारने के आदेश दे दियें राजपती गोडबाया राजपक्षे के आदेश के बाद रक्षा मंतराले ने ये ओर्डर जारी किया है कॉलंबो में सेना कस को सड़क पर उतार दिया गया हालाती है देश भर में पहले से ही आपात का लागू अमर्जनसी लगी हुई है दरसल श्रीलंका के जो ताज़ा हालात हैं इसके लिए पूर प्रधान मंतरी महिंदा राजपक्षे को जम्यदार माना जा रहा है और यही वज़ा है कि सबसे ज्यादा गुसा महिंदाराजपक्षे के खिलाफी है जिनकी चीन के साथ दोस्ती ने देश को इसकगार पर पहुँचा दिया है ऐसे में सवाल यह है कि क्या भारत एक मित्र और पडोसी होने के नाते श्रीलंका में दखल देगा ऐसी अफवा है कि भारत श्रीलंका में अपनी सेना भेच सकता है लेकिन इस खबर के सामने आते ही कुलंबो इस्तित भारती उचायोग ने इसका खंडन कर दिया है भारत में दो टूक कहा है आपको बताओं कि मीडिया में भारत के अपने सैनिक श्रीलंका भेजने को लेकर चल रही क्यासबाजी की खबरों का हम खंडन करते हैं इस तरह की रिपोर्ट्स और विचार भारत के अधिकारिक रुक के कताई अनुरूप नहीं है भारत श्रीलंका में लोक्तंत्र उसकी समर्धी और इस्थायतु का समर्थक है इससे पहले ये भी खबर आई थी कि प्रुधान मंत्री पत्से इस्तीफा देने के बाद महिंदा राजपक्षे ने देश छोड़ दिया है और उन्होंने भाग कर भारत में शर्रण ली है भारत ने इसका भी खंडन किया है और इसे भी कोरी अफ़ा बताया है इस बीच बीजेपी रेता और पूर्वराज सबास सांसाद सुबरमन्यम स्वामी ने आग में घी डालने का काम किया स्वामी ने श्रेलंका में भारतिय सेना भेजने की मांग किया स्वामी ने एक ट्weeट किया है बाकायदा ट्Weeट कर लिखा भारत को श्रेलंका में समगेदानिक एस्तिव बहाल करने के लिए अपनी सेना भेजनी चाहिए वर्तमान में भारत विरोधी विदेशी ताकते श्रिलंका के हालात का फाइदा उठा रही है ये भारत के राश्य सुरक्षा को परभावित करता है सुबरामरिम्सवामी की इस मांग पर श्रिलंका में सरकार विरोधी लोग भड़क गए लोगों का कहना ये कि बीजेपी सांसाथ पूर पुरदान मंतरी महिंदा राश्य पक्षे से अपनी दोस्ती निभा रहे हैं और भारत श्रिलंका रिष्टे को खराब कर रहे हैं श्रिलंका में भारत विरोधी कोई माहौल नहीं है कोई भी विदेशी ताकत यहां भारत के खिलाफ किसी भी तरह की सादश में शामिल नहीं है लेकिन सवाल ये है सवाल ये है कि आखिर श्रिलंका को डुबोया किसने श्रिलंका को बरबाद किसने किया उसके लिए एक परिवार एक परिवार काफी है और वो परिवार है महिंदा राजपक्षे का, यह एक एक चेहरा जो आप देख रहें, यह राजपक्षे के परिवार के लोग हैं, यह सब वहां की सरकार में थे और इन सब ने मिलकर पूरी तरह से एक मुल्क को डुबो दिया है, तो कैसे परिवार ही ले डूबा श्रिलंका क तो ये आपको बताने जा रहा हूं देखे राजपक्षे परिवार इसमें बड़ी भूमिका है देश को बरबाद करने में ये देख रहे हैं परिवार के पूरे मुखोटे और किरदार शिलंका को परिवारवाद ने बरबाद कर दिया परिवारवाद सियासत में हो तो इसी त ज़ग सरकार पर एक ही परिवार का कब्जा है 11 मंत्राले में सरकार में केवल राजपक्षे परिवार के 5 मंतरी रहे उस दोरान चार आपस में भाई थे जबकि एक महिन्दा का बेटा था भाई और बेटा सब सरकार में गोटबाया राजपक्षे खुद राजपती है जो भाई है और इसके अलावा इसे मूव करेंगे आगे रक्षा मंत्राले की जिम्मेदारी भी गोटबाया राजपक्षे के पास है महिन्दा राजपक kokshay महिन्दा दो दिन पहले तक Shepherd और महिन्दा खुद राजपती भी रह चुके हैं लोगों के घुस्से के बाद महिन्दा राजपक्षे ने स्तीफा दिया है चीनी राजपती शी जिन्पिंग के बेहत करीबी माने जाते हैं चीन के निवेश से आर्थिक लाब लेने के आरोप है राजपक्षे पर देखिए बासल राजपक्षे बासल भी उन्ही परिवार का हिस्सा है बासल वित्मंतरी थे मिस्टर 10% के नाम से मशूर है यानि करप्षन में 10% इनका सरकारी ठेके से कमीशन बनाने के आरोप है यानि ठेका देंगे 10% दी पक्का राजपती गोटबया ने उनके सारे आरोप हटा लिये सोचिए लेकिन लोगों के गुस्से के बाद उन्हें वहां से हटना पड़ा और अटाये गया अगले नेता देखे चमल राजपक्षे ये भी परिवार का हिस्सा चमल राजपक्षे सिचाई मंतरी थे और सिचाई परियोजनाओं में भ्रष्टाचार के आरोप लगे बाकाइदा चमल पर भाई भतीजावाद के आरोप भी लगते रहे हैं और अगले नाम देखे नमल पूर परिवार सरकार में पूर पियम महिंदा राजपक्षे के पुत्र है ये नमल राजपक्षे जनता के दवाब में इन्हें इस्तीफा देना पड़ा तो ये है पूरा परिवार जिसने श्रिलंका को खत्म कर दिया अब आईए अब दिखाता हूँ मैं कि साज़श का आखिर परदाफाश हो गया है और नए नए सीएम हो सकते है श्रिलंका के साज़श का परदाफाश होने के बाद लेकिन नए पियम हो सकते है इनके बारे मैं आपको बताने जा रहा हूँ कि ये कौन है और शर्तों के साथ प्रुधान मंत्री बनने की बात इन्होंने मानी है वो शर्तें क्या है ये भी आपको बताऊँगा ये देखिए ज़रा साजित प्रेमदासा इनका नाम है साजित प्रेमदासा अगले प्रुधान मंतरी श्रिलंका के हो सकते हैं सियासी हलकों में उनके नाम पर फिलाल सहमती बनी है लेकिन साजित प्रेमदासा ने रख्या है कई शर्ते चर्टों में क्या है? साजित सत्ता से राजपक्षे परिवार का सफाया चाहते हैं कि राजपक्षे परिवार का एक सदस भी नहीं होगा उन्होंने राजपती गोडबया के स्तीफे की बाकाइदा मांग रख दी है शर्ट माननी जाती है तो वो अंतरिम सरकार में पियम होंगे साजित प्रेंदासा सांसद है और विपक्ष के गदावर नेता है सबसे बड़े विपक्षी दल, समागी जन, बाल वेगया के नेता है ये और विपक्षी दलों के गड़बंधन UNP के नेता भी है तो संभव है कि अगले PM हो जिसने उन्हें अगला PM उम्मीदवार घोशित कर रखा है विपक्ष ने साजित श्रिलंका सरकार में कैबिनिट मंतरी भी रह चुके है तो अब उनी से उम्मीद है 2019 में राश्पती का चुनाव भी लड़ा और दूसरे नंबर पर रहे अब उम्मीद है कि अगले PM यहीं होंगे साजित के पिता उनी सो नवासी तिरानवे के दौरान राश्पती रह चुके है तो सबाल यह है कि श्रिलंका में हाला कब सामान ने होंगे यह आने वाला वक्त बताएगा पिलाल यह भारत की बात है में इतना ही अपना बहुत ख्याल रखिए एक छोड़ा सब्रेक के लिए रुक रहे हैं लोट रहे हैं कुछ और मुझे पूचिए अरनब तुम्हारे ने पहले क्या आता है तुम्हारा धर्म या राष्ट धर्म और में कहूंगा और में कहूंगा मेरे मिये भारत पहले आता है राष्ट धर्म पहले आता है आएगि की सद्लिवजी कि यह सब चाहे ज्यानवापई की बाथ हो चैए ताजमहल की बात हो चैपो तूम अएग में एकष कहता है वैं इतना जूट परोसा गया है कि इतनी प dáते हैं कि परते हटते हटते भी सदिया लग जाएंगी तो दूसरा कहता है जान बूच के हो रहा है भढ़काने के लिए हो रहा है सद्गुरू नमस्कार जी आईश्वरिया आपने अभी जो कारंभिक में सारी बाते कही मुझे लगता है अगर दर्सकोन और अस्रोताओं ने जिसे सुना होगा तो उनके बहुत सारे डाउट्स क्लियर हो गए होंगे और यहां जो भी बिद्वान बैशे हुए हैं चाहे मुस्लिम स्कॉलर हैं चाहे राजनेटिक पार्टी के हैं या सादू हैं वो सब इस संबाद में भाग ले रहे हैं बात ज्यानवाती की हो बात राम मंदिर की हो बात कृष्ण जन्व भूमी की हो बात कुतुब मिनार की हो बात ताज महल की हो या बात तीस हजार उन्धर मस्थलों की हो जब भारत की बाहर से आए हुए आकरानताओं ने भारत की उपर लूट पाट मचाते हुए यहां पर धर्म का परिवर्थन कराते हुए और भारत के मूल संस्कती और मूल आत्मा सनातन संस्कती के मंदिरों को बिध्वन्स करते हुए उनके प्रतीश्वों को भाहते हुए मिटाते हुए यहां के हमारे नालंदा के विश्व बिद्यालय में नालंदा के विश्व बिद्यालय में नब्वे हजार सी जादा फुस्तकें धर्मसास्त्र जिनको जलाते हुए क्योंकि ये बात सभी जानते हैं जब बाहर से आकरांता आए तो उनके दिमाग में भी ये बात थी जगर हिंदुस्थान को मिटाना है इसके संस्कृति को मिटाना है तो ताथकाली समय में ये लूट पार्ट तो हम करी रहे हैं पर इनके प्रतीकों को भी अगर हम मिटा कर चले गए तो प्रतीक भीन कोई भी संस्कृति या समाज बहुत जल्दी खड़ा नहीं हो पाता है मैं तीसजार उन प्रतीकों और मंदिरों की बात करता हूँ अगर इमानदारी से भारत देश हंदुस्तान के हिंदो मुसल्मान इताई और सारे मिलकर उनकी जाच करें और जाच करके उन प्रतीकों के आधार पर बड़ी सौहार दिता के साथ इन चीज़ों को वापस कर दें क्योंकि वो जो बाहर से आकरांता आये थे न हमारे थे न यहां के मुसलिमों के थे न यहां के इसाईयों के थे हम भारतवाती हैं हम भारतवनती हैं हम हिंदुस्तान के लोग हैं हमारे पूरवज 5 से 7 पूरवज पहले पूरवज सब के एक हैं यह नहीं लेकिन महराज एक वो जो पक्ष है क्योंकि फिर यहां पर डिबेट शुरू हो जाएगी मैं इसलिए आपसे पूछ रहा हूँ वो दूसरा पक्ष कहता है कि भाई सद्गुरू कह रहे हैं कि हैं लेकिन यह तो सदियों नहीं मतलब यह तो मैं कह रहा हूँ 100, 1500, 200, 300, 400, 500, 1000 साल पहले की बात है वो कहते हैं जो 700, 800, 400, 500 साल पहले हुआ है उसको आज अगर टरन ओवर करोगे यानि अगर उसको बदल रहे की कोशिश करोगे तो उसमें तो और दिक्कत हो जाएगी उसमें और समाच टूड जाएगा उसमें विभाजन हो जाएगा उसमें जारकंड की घरन सजेवाइस पूजा सिंगल परकसाश शकंजा राची में 16 घंटों की पूच्टाच के बाद एडी ने की गिरफतारी कोट ने पूजा को पांच दिन की रिमान में भीजा यूपी के डीजीपी पर योगी सरगार का हंटर काम मिला परवाही पर हटाए गए डीजीपी मुकुल गोयल डीजी नागरिक सुरक्षा के पत पर हुई तैनाती काशी एग यानवापी सरवे विवात पर सुनवाई पूरी कोट कल दुपैर में सुनाएगा अपना फैसला हिंदू पक्ष ने की शाही मस्जित के तैखाने के सरवे की मांग करनाल से गिरफ्तार आतंकियों का बड़ा खुलासा कहा पाकिस्तान से आतंकी रिंदा भेशता था विस्पोटक और ड्रक्स दो फरजी गाणियों की आरसी भी बरामत गुजरात के राजकोट में अर्विन केजरिवाल ने बीजेपी पर बुला हमला का 27 सालों से गुजरात को लूट रही बीजेपी गुजरात अब बदलाब चाता है मैं किसी सप्ता या सरकार या किसी सिस्टिम के खिलाफ नहीं हूँ मैं उन लोगों के खिलाफ हूँ जो इंसाफ की आवाज दबाना चाहते हैं मैं उन लोगों के खिलाफ थार हूँ और रहूंगा कि आपको एक पक्षे वो कहता है कि भाई आपको जूट परोसा जा रहा है कोई आज या कल से नहीं सदियों से सदियों से भी पहले से सिकंदर और पोरस की रडाई याद है आपको दर्शु मैं आपसे पूछता हूँ आज सिकंदर और पोरस की रडाई याद है कि नहीं पूछता है रहा हम सब को पढ़ाया गया कि सिकंदर जीता और पोरस हारा क्या पढ़ाया गया अगर गलत बोल रहा हूं तो बताई क्या यह नहीं पढ़ाया गया हमें सिकंदर और पोरस की रड़ाई में लेदे ग्रेट सिकंदर वन और भारती एसमराठ पोरस हार गए लेकिन फैक्स जब निकाले जाते हैं तो उनको काउंटर किया जाता है भाईया पोरस जीता था सिकंदर नहीं अलग-अलग इस्टोरियन अलग-अलग फैक्स लेके आते तो आज ये डिबेट हमें चाता हूँ मेरे गैस आजा है बिलकुल बैट जाएंथा है मैं अगले दो मिनट में चुलू कर रहा हूँ ये एक असलियत है तो एक पक्ष वो जो ये कहता है कि भाई जूट परोसा जा रहा है एक के बाद एक और दूसरा ये कि आज दूसरा पक्ष ये कहता है कि भाई आज ताज महल का नाम आप कुछ और रखना चाहते है कुत्ब मिनार का नाम आप मतलब ताज महल को कुछ और रखना चाहते है कुत्व मिनार का नाम कुछ और रखना चाहते है ग्यान वापी मौश का चल रहा है महां मंदिर था तो ये सब जान बूच के हो रहा है और उनका ये कहना है कि बेसिक मुद्दे से ध्यान हटाने के लिए और आये लेकिन जो दूसरा पक्ष है दोनों पक्ष होंगे आज डिबेट होनी चाहिए फैक्स पे वो ये कहता है कि भाई सिकंदर और पोरस की रड़ाई से लेके ताज महल तक कुत्व मिनार तक फैक्स को और टर किया है ग्यान वापी मौश को क्या है वो कहते हैं जब वहाँ से अगर स्वास्तिक आया वहाँ पे स्वास्तिक बना हुआ है वो कितना पुराना है वो कहते हमसे मत पूछो आप अपना फाइंडिंग करा लो कुत्व मिनार के वहाँ से वो कहते हैं भाई ब्रह्मा विश्णू महेश की मूर्तिया निकल रही है अपने आप चेक करा लिजे कितने साल कितने दशक नहीं कितनी सदियों पुरानी है तो दूसरा पक्ष कहता है देखो तुम यह सब कर रहे हो भड़का निकल का तुम ये सब जान बूच के कर रहे हो इसलिए कर रहे हो क्योंकि तुम्हारे पास कोई और में दूर नहीं लेकिन फिर काउंटर आता है वो कहता है अगर मैं गलत हूँ तो तुम भागते क्यों अगर मैं गलत हूँ तो तुम जाच से क्यों भागते हो जो जूट, वो कहते हैं एक पक्ष कि भई जो जूट परत, तर परत लगाते रहे, यह क्या है, अगर नीचे, बहुत, मितलब मैं कहना चाहता हूं कि अगर आपके पास एक कोई चीज खराब हो गई है, उसके उपर आपके पक्ष लगाते रहे, लगाते रही, लगाते, तो राजगराने का बड़ा दावा क्या राजबक्षे परिवार नहीं लंका को डुबोया रॉकेट लॉंचर बरामद क्या है मोहाली साज़िश का आईसाइ कनेक्शन और राज़ ठाकरे का दुश्टमन कौन देखिए दस महदम आज राद नौसता बन मैं इस देश से एक बार फिर बादा करता हूँ कि सच के लिए रिपब्लिक की लडाई कभी कभी जोर में हो क्योंकि हमारे लिए राज़्ट सब्वपरी है रिपब्लिक के खिलाब साजिश रस्वेवाले हमेशा हर्द रहेंगे मैं एक बार तस्वीरे दिखाना चाहती हूँ मैं एक बार तस्वीरे दिखाना चाहती हूँ क्योंकि ये तस्वीरे हमारे पास आई है और हमारी सयोगी अनूपमा ने वहाँ ग्यान वापी से भेजिये है ये तस्वीरे और मैं उनको देखाऊँगी क्योंकि अब श्रिंगार गोरे की मांग की जा रहे अब मैं ये बताईए किस तरह से ये जो तस्वीर है, ये तहखाने के अंदर की तस्वीर है जो इतिहासकार ने हमें दिखाई, अनुपमा को दिखाई और वो तस्वीर देखिए, वहाँ पर हिंदू देवी देवताओं की मूर्तियां हो के रही है, तहखाना है जिसको खोलने भी तस्वीर हैं कि ते जंदुंडू देवी देवताओं की मूर्तियां समें उकेरी गये टूटे मंदर के अफशेश उसमें भरे गए इतिहासकार बताथे कि मंदर जब तोडागया उसके भाद उसके अफशेश हिंद वह अऱ्ठी हो और मैं ऐसने चाहिए आप їं करना चाहिए अग्र हला तरा है क्यान वापगरी तहखाणों फाल जो हरी कि कातर मुझे बता मिल रहा है कर दो हम हां झाल है आंगा उसी के उपर अभ यह का जा शरिंगार गोरी की पूझा का दिकार दे दो दूसरी तस्वीर दिखाईए महिष दूसरी तस्वीर भी दिखा दीजे ये ज्यान कूप है जहाँ पूझा होती रही थी पहले से पहले से होती रही अब थोड़ा से इतर हो जाहीए سरवरसाब महेश क्योंकि ये तस्वीर है हमारे पास है और ये है श्रिंगार गौरी की पूजा का अधिकार मांगा जा रहा है जिनको पूजते रहे अब बताईए ये क्या नहीं है मा का अधिकार नहां लगाता है मैं पहले भी आपके चैनल पर बोला था आज फिर बोल रहा हूं कि यदि गवरी शिंगार के पूजा को किसी ने रोका और आप करें 1991 तक चल रहा था तो निर्बाद चल रहा था कोई बाधा नहीं तो ये बंद किस ने कराया ये तो अजीज खान साब बताएंगे क्यों बंद हुआ देखें जो चीज है जो चीज है स्वतंत्र भारत में अपनी बात कर दो अब जिस प्लेसे ऑफ वर्शिप एक्ट का बार-बार हवाला दिया जाता है वो 15 अगर्श तो 1947 की बात होती है उसमें तो मैं कहता हूं जब सैंपचास पच्पन साथ मुझे पूछिये अरनप तुम्हारे ने पहले क्या आता है तुम्हारा धर्म या राश्टधर्म और मैं कहूंगा और मैं टाउंगा मेरे ने भारत पहले आता है राश्टधर्म पहले आता है सद्गुरु जी ये सब चाहें ग्यानवापी की बात हो चाहें ताजमेल की बात हो चाहें को तुमिना एक पक्ष कहता है भई इतना जूट परोसा गया है कि इतनी परते हैं कि परते हटते हटते भी सदिया लग जाएंगी तो दूसरा कहता है जान बूच के हो रहा है भढ़काने के लिए हो रहा है सद्गरू नमस्कार अईश्वरिया आपने अभी जो कारंभीक में सारी बाते कही मुझे लगता है अगर दर्सकोन और स्टोताओं ने जिसे सुना होगा तो उनके बहुत सारे डाउट्स क्लियर हो गए होंगे और यहां जो भी बिड़वान बैशे हुए हैं चाहे मुस्लिम स्कॉलर हैं चाहे राजनेशिक पार्टी के हैं या सादू हैं वो सब इस संबाद में भाग ले रहे हैं बात ज्यानवापी की हो बात राम मंदिर की हो बात कृष्ण जन्म भूमी की हो बात कुतुब मिनार की हो बात ताज महल की हो या बात तीस हजार उन भर्मस्थलों की हो जब भारत की बाहर से आए हुए आकरानताओं ने भारत की उपर लूट पाठ मचाते हुए यहां पर भर्म का परिवर्तन कराते हुए और भारत के मूल संस्कती और मूल आत्मा सनातन संस्कती के मंदिरों को बिध्वन्स करते हुए उनके प्रतीश्वों को मठाते हुए, मिटाते हुए यहां के हमारे नालंदा के विश्व बिध्याले में नालंदा के दिस्थो विड्डाले में 90 हजार से जादा पुस्तके धर्मसास्त्र जिनको जलाते हुए क्योंकि ये बात सभी जानते हैं जब बाहर से आक्रांता आए तो उनके दिमाग में भी ये बात थी कि अगर हिंदुस्थान को मिटाना है इसके संस्कृती को मिटाना है तो ताथकालीन समय में ये लूट पार्ट तो हम करी रहे हैं, पर इनके प्रतीकों को भी अगर हम मिटा कर चले गए, तो प्रतीक विहीन कोई भी संस्कृती या समाज बहुत जल्दी खड़ा नहीं हो बाता है। अप्रानता आये थे, ना हमारे थे, ना यहां के मस्लिमों के थे, ना यहां के इसाईयों के थे। लेकन महाराज, एक वो पक्ष है क्योंकि फिर यहां पर डिबेट चुरू हो जाएगी, मैं इसलिए आपसे पूछ रहा हूँ, वो दूसरा पक्ष कहता है कि बाई, मैं कह रहा हूँ 100, 1500, 200, 300, 400, 500, 1000 साल पहले की बात है वो कहते हैं जो 700, 800, 400, 500 साल पहले हुआ उसको आज अगर टरन ओवर करोगे यानि अगर उसको बदल रहे की कोशिश करोगे तो उसमें तो और दिक्कत हो जाएगी उसमें और समाच तूड जाएगा उसमें विभाजन हो जाएगा उसमें हिंदू मुसल्मान के बीच की जो धरार है वो और बड़ी हो जाएगी ये काउंटर आता है वहां से माराच मेरा बिल्कुल उल्टा मानना है 500 जारकन की खनन सचिफ आईएस पूजा सिंगल पर कसा, शेकन, जा, रांस, टीम, 8, 16 गंटों की पूछता के बाद एडीने की गिरफतारी कॉट ने पूजा को पाँच दिन की रिमान में भेजा यूपी के डीजीपी पर योगी सरकार का हंटर काम मिला परवाही पर हटाएगा डीजीपी मुकुल गोयल एडीजी, लौ अडर, प्रशांद कुमार को मिला अतिरिक प्रभार गाशी के ग्यानवापी सर्वे विवाद पर सुनवाई पूरी कॉट कल दुपैर में सुनाएगा अपना फैसला हिंदू पक्षने की शाही मजजित के तहर्ठाने के सर्वे की माद देश्त्रो की धारा पर सुप्रीम कोट का आदेश कहा देश्त्रो की धारा में दर्ज ना हो केस धारा 124-A पर दुबारा हो विचार मौजूदा आरोपी भी जमानत के लिए दें अर्जी करनाल से गिरफकार आतंकियों का बड़ा खुलासा कहा पाकिस्तान से आतंकी रिंदा भेशताता विस्पोटक और ड्रग्स दो फर्जी गाड़ियों की आर्सी भी पराम गुजरात के राज़कोट में अर्विंद केजिवाल ने बीजेपी पर बोला हमला कहा 27 सालों से गुजरात को लूट रही बीजेपी गुजरात अब बदलाव चाहता नमस्कार दस महदम में आपका बहुत बहुत स्वागत है मैं हूँ आपके साथ निदी वासंदानी बताएंगे आपको बड़ी खबरों की बड़ी बाते क्या है और चर्चा भी बड़ी होगी तो पहले दस महदम में सबसे पहले बात राची की पूजा के पास अकूत कैश मिला है इतनी संपति कहां से आ गई पैसो वाली पूजा को एडी ने किया गिरफतार और सीए के पास से भी कैश मिला है ये बड़ी खबर आपको बताएंगे और साथ में दस महदम में बात होग ताजमहल की विखिरों जैपुर्मरेत ज्याइब कि उनके पास थाम क्या राजपक्षे के परिवारवाद के व्ज़जा बोगई in ही लंका को डुबो दिया तो इसकी बात होगी और साथ में ग्यानवापी पर कैसे सबूत खुद गवाही दे रही है क्या पहले यहां पर मज़िद से पहले मंदिर था इस पर भी बात करेंगे दस में हैं दम में तो सबसे पहले बाद पैसो वाली पूजा की गिरफतारी हो गई है एडी ने बड़ा शिकंजा कस दिया है क्योंकि एक सरकारी अधिकारी एक सरकारी पत पर बैठा हुआ व्यक्ती कैसे इतना कैस जमा कर सकता है पूजा सिंगल जो राची में खनन सचिफ के तौर पर काम कर रही थी लेकिन आईएस हैं और उनके यहां पर इतनी करोड की संपत्ती मिली है कैश मिला है उनके सीए के आवाज से भी कैश मिला है और उनके पती पर भी शिकंजा कसा गया है देखिए एडी ने कैसे बड़ी कारवाई करते हुए पूजा सिंगल को गिरफतार कर लिया रश्चा चार पर एडी का बड़ा प्रहाद आईएस पूजा सिंगल गिरफतार जरू हुआ सियासी बार पलट बार जारकट के हाई प्रोपाल आईएस पूजा सिंगल को एडी ने गिरफतार कर लिया है अब ये जानकारी मिल रही है कि उनके अरेस्टिंग हो गई है उनको डिटेन कर लिया गया है और अब हम आपको ये भी बता दें कि पूजा सिंगल का दूसरा दिन था ये दूसरा दिन था जब उनको पूस्ताश के बुलाया गया था आज अभी शेक नहीं पहुँचे थे उनके पती अभी शेक जा लेकिन दोपहर करीब धाई से तीन बजे के बेच वो भी पहुँचे तब से कयास लगाया जा रहे थी कि शायद आज गिरफतारी होगी लेकिन अब जो जानकारी मिल रही है कि उनको अरेस्ट कर लिया गया है इसी एडी दफतर के अंदर अभी श्वक्त मौजूद है वो थोड़ी दिर बाद यहां से बाहर निकलेंगी जारकन की खनन सचिव पूजा सिंगल को एडी ने आए से अधिक संपत्ती के मामले में अरेस्ट कर लिया E.D. ने आए से अधिक संपत्ती मामले में पूजा सिंगल से करीब 16 गंटे तक पूश्टाच की पूश्टाच में वो खुद को निर्दोश बता दी रही उनके खाते में सालरी से अलग 1.43 लाग रुपे की धनराशी कहां से आई इस बात का जबाब वे नहीं दे पाए पूजा सिंगल पर टीसी रहते कई जिलों में घोटाले का आरूप है मनरेगा में 18 करोड के घोटाले का आरूप है E.D. के सूत्रों की माने तो बुद्वार को पूजा से उनके C.A. सुमन कुमार के घर मिले 17 करोड रुपे और उनके पती के पल्स होस्पिटल से संबंदित मामलों में सवाल जबाब किये गए आई से अधिक संपत्ती मामले में पूजा सिंगल जबाब देने से बचती रही बदादे कि पूजा सिंगल के C.A. के पास से मिले करोड रुपे को लेकर E.D. ने पूजा सिंगल के पती अभिशेक जास से भी पूजाच की है बड़ा स्कंडल था उनके पीछे मन्रिगा से जुड़ा था चत्रा में DC ती वहां भी स्कंडल हुआ उसके बद पलामों में DC ती वहां भी स्कंडल हुआ अब खान मामले में भी उनके उपर तलवार लटक रही है अलाकि ये भी कहा जा रहते हैं कि सरकार की तरब से की कारवाई की जागी और उनको सस्पेंट किया जा सकता है ये जानकारी मिल रही था जो मंतरी है वो भी ऐसा कह रहे थे कि शायद इनको सस्पेंट किया जाएगा लेकिन आज कैबिनेट की बैटक हुई आज उनको सस्पेंट नहीं किया गया ये भी जानकारी है पूरे मामने पर सियासत भी चुरू हो गई है पूजा के घर से बरामत करोडों की संपत्ती के बाद से ही बीजेपी जहां जारकन सरकार पर हमलावर है महीं सीएम हेमंद सोरेन ने पूजा सिंगल की गिरवतारी के बाद पलटबार किया है चोर मचाय सोट अब तो भारती जनता पार्टी को ये बोलना चाहिए कि 20 सालों तक जितनी भी साल भारती जनता पार्टी ने सरकार चलाया उसकी पूरी जाच होनी चाहिए अच्छा सर जो क्लीन चीट दिया गया था 27 परवरी 2017 को पूचा सिंगल को उसका भी उन सब चीजों को देखा जाएगा और इसमें जो भी दोसी होंगे उस पर कारवाई हो पूजा सिंगल को लेकर एडी के आक्शन से ये साफ हो गया है कि पूरे मामले में अभी और कई चोकाने वाले खुलासे हो सकते हैं बड़ा सवाल ये है कि मनेरेगा घोटाली की आरूपी पूजा सिंगल को क्लीन चिट कैसे मिली एडी की जाच में पूजा सिंगल के सियासी कनेक्शन और उससे जुड़े चेहरों का भी परदाफाश हो सकता है ब्योरो रिपोर्ट रेपाब्लिक भारत चलिए अब जल्दी से आपको बताते हैं कि जो पूजा का ये पैसा लोक है वो क्या है 15 घंटे से ज्यादा की पूजा सिंगल से पूजताच होई और उसके बाद गिरफतारी होई जो पती है अभिशेक जा और सिये उनसे भी पूजताच की गई यानि आमने सामने बैठा कर तीनों से पूजताच की गई है इसके अलावा जो सिये सुमन कुमार है पहले उन्हें गिरफतार किया गया फिर पूजा सिंगल पर कारवाई गूई है पार्च दिन की ED रिमांट पर भेश दिया है पूजा सिंगल को इसके लावा 19 करोर से ज्यादा कैश पूजा के पास से बरामद हुआ है इतना कैश कैसे मिल सकता है और आखिर इसकी सच्चाई क्या है ये ED पता लगाएगी अब रिमांट पर राची के कई ठिकानों पर शापिमारी हुई है यानि पूजा के यहां से तो कैश बरामद हुआ लेकिन उनके ठिकानों से क्या कुछ और बरामद की हो सकती है कई दस्तवेज कबजे में ले लिए हैं तीनों को एक साथ बिठाकर पूश्ताच की गई है पती का जो अस्पताल है पल्स अस्पताल उसके दस्तवेज भी ED के पास मौजूद है यानि घर, अस्पताल, दफ्तर के कागजाद जो हैं एन्फोस्मेंट डिरेक्टरेट की टीम के पास मौजूद है और पूजा से जुड़ी जो शेल कंपनी है उसका भी पता लगा दिये शेल कंपनी कहां कहां तक खेली हुई थी, एक शेल कंपनी के एवज में कई कंपनिया खोली गई, ये भी पूजा सिंगल से जो प्रवतर निदेशाले है वो पता लगाने में जु इता कर रही थी अवैर्त तौर पर, चलिए आगे बढ़ते हैं, और अब बात करते हैं ताजमेहल की, ताजमेहल पर बड़ा दावा कर दिया है धिया कुमारी, जो कि जैपुर घराने की राजकुमारी है, उन्होंने कह दिया है कि ताजमेहल हमारी प्रोपर्टी है, अब त राजहां के वक्त हमारे परिवार की तरफ से विरोत नहीं किया गया था, देखें क्या कह रही हैं दिया कुमारी ये पैलिस था और शाजहां ने इस पे कबजा किया ताजमहल को लेकर विवात थमने का नाम नहीं ले रहा ताजमहल में सर्वे की मांग के बाद अब जैपूर राजगराने ने बड़ा दावा कर दिया जैपूर राजगराने की दिया कुमारी का कहना है कि वहाँ पहले हमारा महल था ये पैलिस था और शाजहां ने इस पे कबजा किया जैपूर रॉयल फैमिली के सदस्य और बीजेपी सांसत दिया कुमारी ने कहा कि उस जगह पर हमारा महल था उन्होंने कहा कि ये अच्छी बात है कि ताज महल के बंद कमरे खोलने को लेकर अपील की गए दिया कुमारी ने दावा किया है कि उनके पास ऐसे डॉक्यमेंट मौझूद है जो बताते हैं कि पहले ताज महल जैपूर के पुराने राज परिवार का पैलेस हुआ करता था जिस पर शाहजाह ने कभजा कर लिया जब शाजाह ने जैपुर परिवार का वब पैलेस और जमीन ली तो परिवार उसका विरोध नहीं कर सका उसके लिए कोई भी अगर आवशकता पड़ेगी दस्तावेजों की या कुछ भी तो हमारे वहाँ ट्रस्ट में कोती खाना भी है जो भी डॉक्यूमेंट से हम लोग प्रॉवाइट करेंगे वो डॉक्यूमेंट में यही है कि उन्होंने इसको लिया था उस समय उनको अच्छा लगा तो उन्होंने उसको अक्वाइर कर लिया जैपुर राजगराने की दिया कुमारी ने कहा कि राजगराना भी चाहता है कि ताज महल के बंद कमरों को खोलना ताकि सच सामने आ सके ग्यान बापी से चुरू हुई सर्वे की लड़ाई अब मतुरा होते हुए ताजमहर तक पहुँच गई है इस बीच जैपुर राजगराने के दावे ने पूरे मामले को एक नया मोड दे दिया है पहले ही ताजमहर का नाम बदल कर तेजो माहले करने की मांग की जा रही है और अब दिया कुमारी सामने है एक नए दावे के साथ आए जल्दी से बता लेते हैं कि जो दिया कुमारी है वो आखिर अपनी प्रॉपटी ताजमहर को क्यों बता रही है देखे राजघराने की प्रिंसेस ने दावा कर दिया है बड़ा दावा कर दिया है इसलिए ज़्यादा हल चल हो गई है और सुर्खिया भी लगातार सामने आ रहें कि तार्ज पहल हमारे परिवार की संपत्ती है यानि जो राजघराना जैपुर से जुड़ा हुआ है उसके परिवार के संपत्ती है शाहजा ने हमारी संपत्ती पर कबजा कर लिया था ये दिया कुमारी का कहना है और ये जमीन जैपुर राजघरानों की थी जहां पर ताजमहल बना हुआ है इसलिए जमीन हमारी थी और कबजा शाहजा ने कर लिया था परिवार ने उस वक्त विरो ताजमहल के उसे खोला जाना चाहिए और ट्रस्ट के पास दस्तवेस मौजूद हैं दिया कुमारी ये भी कह रही है इसके अलावा आपको बताएं कि दिया कुमारी कौन है ये भी जानना आपके लिए जरूरी है तो दिया कुमारी जो है वो सवाई माधुपूर से बीजेपी की सांसद हैं, मेंबर ओफ पार्लिमेंट हैं, जैपूर राजगराने की प्रिंसेस हैं, राच कुमारी हैं और इसके अलावा राजसमन से पूर्व विधायक भी रह चुकी हैं तो सत्ता में रहकर ही अब दिया कुमारी जो है एक सांसद के तौर पर उन्होंने ये अपील की है कि ताज महल के बंद कबरों को खुलवाय जाना चाहिए ताकि सच सामने आए और साथ में इस पर दावा किया गया है कि ये जो जमीन है वो उनकी प्रॉपर्टी में से एक है चलिए आगे बढ़ते हैं दस में दम में और अब बात कर लेते हैं श्री लंका की श्री लंका म में आग लगी हुई है जबर्दस विरोध प्रदशन हो रहा है लेकिन इस बीट जो महिंदा राजपक्षे हैं पूर प्रधान मंत्री जिन्होंने स्टीफा दिया संकट की घड़ी में और अब उन्होंने नेवल बेस में शरंड ले रखी है महिंदा राजपक्षे पर अरीबी की ओड भाके रा गया देखे विपक्ष कैसे आरोप लगा रहा है और देश में कैसे संकट फेला हुआ है राजपक्षे के परिवारवाद से बर्बाच श्री लंका सरकार में बड़े पदों पर बैठे ते 40 सदस से भाई भती जवाद में लंका की लुटिया डुबोई श्री लंका जल रहा है हर तरफ हिंसा और आगजनी का माहौल है जनता सडकों पर है भीड पुलिस को दोड़ा दोड़ा कर पीट रही है सांसदों के घर जलाए जा रही है सवाल यह है कि श्री लंका को कंगाल बनाने की पीछे जिमिदार कौन है जवाब श्री लंका की सियासत में जारी परिवारवात को माना जा रहा है पूरे दक्षिन एशिया में अगर कोई देश पूरे आत्मविश्वास के साथ अगर राजनितिक वंच को बढ़ावा दे रहा है तो वो है श्री लंका कैबिनेट को अगर छोड़ दे तो राजपक्षे के परिवार से सत्ता में अब तक 40 से ज्यादा सदस्य पद पर है परिवारवाद और भाई भतीजवाद का फूल प्रूफ उधारन है महिंदा राजपक्षे लेकिन देश की जनता के आकरामक तेवरों के बाद जब देश घंगोर संकट में आया तो महिंदा राजपक्षे को कुरसी का मोह छोड़ना पड़ा और सेना के नेविल बेस में महिंदा और उनके परिवार ने शरण ले ली महिंदा राजपक्षे ने 2010-2015 टक श्रय लंका के राजपक्षे के रूप में सत्ता संभली आपातकाल से पहले कैबिनेट के अलावा सरकारी पदों पर परिवार के 40 सदर से बैठे हुए थे कईयों पर आर्थिक धोकदड़ी के आरोप है अभी राश्पती पद पर महिंदा राजबक्षे के छोटे भाई गोटा बाया राजबक्षे है जिन से संकट में देश संभल नहीं रहा लंका में राजबक्षे परिवार का इतिहास आजादी के बाद से अस्तित्व में आया श्रीलंका के हंबन टोटा जिले से आता है शक्ती चाली परिवार विपक्ष का आरोप राजपक्षे परिवार परिवार वाद में ही लगा हुआ है और परिवार की वज़ा से ही श्रिलंका की ये हालत हुई है विपक्ष का रोपे की परिवार बाद में ही राजपक्षे परिवार आजादी के बाद से लगा रहा और श्रीलंका को गरीबी की तरफ धकेलता रहा श्रीलंका के हनबन टोटा जिले के गुरुवा पट्टुवा गाउं के एक ग्रामीड भू स्वामी परिवार से आता है राजपक्षे का शक्ति शाली परिवार वही से ही राजनेतिक वन्ष का उदे हुआ माना जा रहा है कि राजपक्षे परिवार ने चीन की चाल में फस कर श्रीलंका को कंगाल बना दिया है विपक्ष कारोपे की देश के बजट के 70 फीसिदी हिस्से को राजपक्षे परिवार अपने तरीके से इस्तमाल करता था जाहिर है चीन की नीतियों को लागू करना श्री लंका को इतना भारी पड़ा कि देश कंगाल हो चुका है और आज वहाँ मरने मानने के जैसे हालात पैदा हो चुके है ब्योरो रिपोर्ट रिपाब्लिक भारत तो लंका के हला तो बहुत ज्यादा खराब होते जा रहें लेकिन इस बीच सत्ता में चार पीडियां रही है राजपक्षे के आपको बता दे सत्ता में राजपक्षे की चार पीडियां डॉन डेविड राजपक्षे जो महेंदा राजपक्षे के दादा रहे राजनतिग्य रहे और श्रीलंका के जल आपूर्ती मंत्री रहे इसके अलावा इनके डॉन डेविट राजपक्षे के दीडी राजपक्षे के तीन बेटे और एक बेटी रहे आपको बता दें कि उनके तीन बेटों में से कोरो नेलिस राजपक्षे रूहनू के बड़ी अधिकारी रहे यानि सप्ता पर कैसे काबिज रहे ये हम आप तक बता पहुँचा रहे कि डीएम राजपक्षे उन तीन बेटों में से दूसरे बेटे ब्रिटिश साशन में वो का मेंदा राजपक्षे 2005 से 15 तक राजपती रहे फिर प्रधान मंत्री रहे 2019 से 22 तक प्रधान मंत्री पद अभी अभी छोड़ा है संकत आने के बाद और उसके बाद स्तीपा दिया है मेंदा राजपक्षे के बाद गोटाबाय राजपक्षे जो की अभी भी राशपती है श् तो ये देखिए सब्ता से बिल्कुल नाता रहा है आजादी के बाद से ही श्री लंका में राजपक्षे परिवार का जबर्दस वर्चस्व रहा है। महिंदा राजपक्षे की वो लगातार सत्ता संभालती आ रही है और इसलिए विपक्ष को एक मौका मिल गया है कि उन पर निशाना साधा जा सके चलिए आगे बढ़ते हैं दस में दम में बात कर लेते हैं ग्यान वापी विवाद की क्योंकि इस मस्जित विवाद पर अब सर् वो क्या होगी कोट का फैसला इस पर कल आ रहा है तो सभी के निगाहे कोट के कल के फैसले पर है आखिर ज्यानवापी का सच क्या है? क्या सर्वे से ज्यानवापी का सच सामने आने वाला था? हिंदू पक्ष का रोफ है कि सर्वे के सच से बचने के लिए मुसलिम पक्ष ने जान बूच कर सर्वे का काम पूरा नहीं होने दिया इस पूरे विवात के बीच रिपब्लिक भारत सुबूतों के साथ आपको सबसे बड़ी गवाही दिखाने जा रहा है पहली गवाही कुलपती तिवारी महंत काशी विश्वनात मंदिर काशी विश्वनात मंदर के महंत कुलपती तिवारी 1858 की तस्वीर दिखाते हुए दावा कर रहे हैं कि यहां कोई मस्जिद थी नहीं कुलपती तिवारी ने कहा कि हम सुबूत दिखा रहे हैं मुसलिम पक्ष बताए कि उनके किस पूर्वज ने मस्जिद बनाई थी देखें यहां कोई मस्जिद है, कोई मस्जिद है इनका, क्या यह जूट है यह फैक्ट है, और फैक्ट को जो आप क्लियर करिए और कहा जानते हैं यह हिस्ट्री में मिश्ट्री वारी बात मस करिए दूसरी गवाही, सोहन लाल बर्मा, पहले याचिका करता ग्यानवापी मामले पर पहले आचिका करता सुहनलाल वर्मा का दावा है कि आज भी मस्जित के गुंबद मंदिर की दिवारों पर ही बने है वो तस्वीरत दिखाते हुए बताते हैं कि मंदिर की अफशेश, मंदिर की दिवारे साफ नजर आती है आगे सोहनलाल वर्मा का ये भी कहना है कि 1937 में जब पहली बार सुन्माई हुई थी तो कोट ते केवल तीन लोगों को ही नमाज पढ़ने की इजाज़त दी थी लेकिन अब कोट के उस वैसले की अवमानना हो रही है ये मंदिर का हिस्ता तो रिपोर्ट के जरी आपने देखा कि कैसे सबूत ही इस पूरे मामले पर गवाही दे रहे हैं अब ये सबूत की जो दलीले हैं वो कोट पे पूरी हो चुकी है और इंतजार कल का है जब कोट ये बताएगा कि सर्वे के अगली तारीक क्या होगी और क्या जो कमिशनर कोट ने न्यूक्त किया था क्या वही रहेंगे ये कल पर देखना होगा फिलाल दस मेह दम में आज के लिए बस इतना है मैं किसी सब्ता या सरकार या किसी सिस्टिम के खिलाफ नहीं हूँ मैं उन लोगों के खिलाफ हूँ जो इंसाफ की आवास दबाना चाहते है मैं उन लोगों के खिलाफ फार हूँ और रहूंगा देश में एक बहस चड़ गए कि आपको एक पक्षे वो कहता है कि भई आपको जूट परोसा जा रहा है कोई आज या कल से नहीं सदियों से सदियों से भी पहले से सिकंदर और पोरस की लड़ाई याद है आपको दर्शु मैं आप से पूछता हूँ आज कि सिकंदर जीता और पोरस हारा क्या पढ़ाया गया अगर गलत बोल रहा हूँ तो बताई क्या ये नहीं पढ़ाया गया हमें सिकंदर और पोरस की रड़ाई में देग्रेट सिकंदर वान और भारती एसमराठ पोरस आपको बतार गये थे तो आज ये डिबेट है मैं चाहता हूँ मेरे एक गैस आजा है बिलकुल बैट जाये था मैं अगले दो मिनट में चुलू कर रहा हूँ ये एक असलियत है तो एक पक्ष वो जो ये कहता है कि भाई जूट परोसा जा रहा है एक के बाद एक और दूसरा ये कि आज दूसरा पक्षे कहता है कि भाई आज ताज महल का नाम आप कुछ और रखना चाहते हैं ग्यान वापी मौश का चल रहा है महां मंदिर था तो ये सब जान बूच के हो रहा है और उनका ये कहना है कि बेसिक मुद्दे से ध्यान हटाने के लिए और आए लेकि इन जो दूसरा पक्ष है दोनों पक्ष होंगे आज डिबेट होनी चाहिए फैक्स पर वो ये कहता है कि भाई सिकंदर और पोरस की रड़ाई से लेके ताज महल तक कुतम मिनार तक फैक्स को उल्टर किया वो कहते हैं जब वहां से अगर स्वास्तिक आया वहां पर स्वास्तिक बना हुआ वो कितना पुराना है वो कहते हम से मट पूछो आप अपना फाइंडिंग करा लो कुत्व मिनार के वहाँ से वो कहते हैं भाई ब्रह्मा विश्णु महेश की मूर्तिया निकल रही है अपने आप चेक करा लिजे कितने साल कितने दशक नहीं कितनी सदियों पुरानी है तो दूसरा पक्ष कहता है देखो तुम ये सब कर रहे हो भड़काने के लिका तुम ये सब जान बूच के कर रहे हो इसलिए कर रहे हो क्योंकि तुम्हारे पास कोई और मिन्दू ने लेकिन फिर काउंटर आता है वो कहता है अगर मैं गलत हूँ तो तुम भागते क्यों अगर मैं गलत हूँ तो तुम जाच से क्यों भागते हो जो जूट वो कहते है एक पक्ष कि भई जो जूट परत दर परत लगाते रहे ये क्या है अगर नीचे बहुत मतलब मैं कहना चाहता हूँ कि अगर आपके पास कोई चीज खराब हो गई है उसके उपर आप कुछ लगाते रही लगाते रही लगाते रही लगाते वो यह कहता है कि जूट की इतनी परते हैं कि अंदर असलियत जो है वो किसी को पता है नहीं 10 साल 20 साल 40 साल भाई facts तो भाई यह कब पता लगेगा जब search होगी neutral agency से करा जो ना इदर की हो ना उदर की एक से ना करानी हो दो से करानी हो दो से करा लीजे तीन से करानी हो तीन से करा लीजे लेकिन जाच से परहेश की चाहें वो ग्यानवापी की बात हो चाहें वो कुत्ब मिनार की बात हो ताज महल की बात हो मुझे पूछिए अरनप तुम्हारे निये पहले क्या आता है तुम्हारा धर्म या राश्टधर्म और मैं ग्यान वापी मस्जिद की दिवार पर क्या दिखा मोहाली धमाके का रूस करेक्शन अब श्री लंका क्या करेगा देखे जाते रहो मेरे साथ राध दस बचकर सतावन मिनट पर मैं इस देश से एक बार फिर बादा करता हूँ कि सच के लिए रिपब्लिक की लडाई कभी कभी जोर में क्योंकि हमारे लिए राष्ट सब्च्व परि मन श्रsınız खहा लाइए रिपब्लिक के खिलास साथिस वह सत्विख स्क्से वाले हमेशा हर के रहेंगे मैं यह पर झता सीरे दखाना चाहती हूं मैं इक बार तस्वि》 दिखाना चाहती हूं हां हांstyle मुझी पुर तनiden खाउंगी क्योंकि अब श्रिंगार गॉरी कि मांगकी जा रही है। और इसमें आप देखिए कलाकृती जो बनी हुई है और हिंदू देवी देवताओं की मूर्तिया उसमें उकेरी गई है तूटे मंदर के अफशेश उसमें भरे गए इतिहासकार बताते हैं कि मंदर जब तोड़ा गया उसके बाद उसके अफशेश थेखाने में भर दिये इसले चाहरी हूं कि आप आएं क्योंकि इन तस्वीरों पर बात करना चाहते हैं एक बार जाएंगे क्योंकि तहखाने में यह जड़ा देखिए यह ग्यानवापी तहखाना है अब इसको खोलने की मांगो रही है जड़ा आप इधर कड़े हो जाईए अब मुझे बताईए अब यह मतश्यान के अंदर मूर्तियां है यह मसजिद आ तरो वो खहरे है बस ओषी Sergara गोरी की पूझा का कि देखिये पूजारी कर रहे हैं यह ग्यानकूप जहां पूजा होती रही यह वो हिस्सा है अब मैं सिर्फ यह कह रहे हूं जहां Пूजा होती रही नियामितरूब से होती रही अब दूसरी तीसरी भी तस्वीर दिखा दीजे तरह Division माहिश क्योंकि भी आपके चैनल पर बोला था, आज फिर बोल रहा हूँ, यदि गवरी शिंगार के पूजा को किसी ने रोका और आप कहा रहे हैं, 1991 तक चल रहा था, तो निर्बाद चल रहा था, कोई बाधा नहीं, तो ये बंद किसी ने कराया? ये तो अजीज खान साब बताएंगे, वारान सक्कार की दोरान बंद हुआ, क्यों बंद हुआ, देखें जो चीज़ है, जो चीज़ है, सवतंतर भारत में, अपनी बात करने, सवतंतर भारत में, अब जिस प्लेसें आफ वर्शिप एक्ट का बार-बार हवाला दिया जाता है वो 15 अगर्स तो 1947 की बात होती है उसमें, तो मैं कहता हूँ, जब 50, 55, 60, 75 और 91 तक आप पहुचा रहे हैं, अगर कहीं भी पूजा हो रहा था, तो उसे रोकने वाला ही पहले मुझिरिम है मैं किसी सप्ता या सरकार या किसी सिस्टिम के खिलाफ नहीं हूँ, मैं उन लोगों के खिलाफ हूँ, जो इंसाफ की आवाज दबाना चाहते हैं, मैं उन लोगों के खिलाफ था और हूँ, और रहूंगा देश में एक बहस चड़ गए, कि आपको एक पक्षे वो कहता है, कि भाई आपको जूट परोसा जा रहा है, कोई आज या कल से नहीं, सदियों से, सदियों से भी पहले से, सिकंदर और पोरस की रड़ाई याद है आपको दर्शुखुखुखुखुखुखुखुखुख मैं उसे पूछता हूँ आज, सिकंदर और पोरस की रड़ाई याद है कि नहीं, पूछता है। सद्गुरु जी, ये सब चाहें ग्यानवापी की बात हो, चाहें ताजमेल की बात हो, चाहें को तुमिना। नमस्कार, आईश्वरिया, आपने अभी जो कारंभिक में सारी बातें कही, मुझे लगता है अगर दर्शकोन और अस्रोताओं ने जिसे सुना होगा, तो उनके बहुत सारे डाउट्स क्लियर हो गए होंगे। और यहां जो भी बिद्वान बैचे हुए हैं, चाहे मुस्लिम स्कॉलर हैं, चाहे राजनेटिक पार्टी के हैं या सादू हैं, वो सब इस संबाद में भाग ले रहे हैं। बात ज्यानवापी की हो, बात राम मंदिर की हो, बात खृष्ण जन्म भूमी की हो, बात कुतुब मिनार की हो, बात ताज महल की हो, या बात तीस हजार उन्धर मस्थलों की हो, जब भारत की बाहर से आए हुए आकरानताओं ने भारत की ऊपर लूट पाठ मचाते हुए, यहां पर भर्म का परिवर्थन कराते हुए और भारत के मूल संस्कती और मूल आत्मा सनातन संस्कती के मंदिरों को बिध्वन्स करते हुए उनके प्रतीश्वों को मिठाते हुए यहां के हमारे नालंदा के विश्व विध्याले में नालंदा के विश्व विध्याले में पूजा सिंगल पर कसाश शिकंजा रांची में 16 घंटों की पूचताज की बाद ईडी ने की गिरफतारी कोट ने पूजा को पांच दिनों की रिमान में भेजा यूपी के डीजीपी पर योगी सरकार का हंटर काम मिला परवाही पर अटाए गए डीजीपी मुकुल गोयल देश्त्रोक की धारा पर सुप्रीम कोट का आदेश कहा देश्त्रोक की धारा में दर्ज ना हो केस धारा 124 ए पर दुबारा हो विचार मौजूदा आरोपी भी जमानत के लिए दे अर्जी करनाल सी गिरफतार आतंकियों का बड़ा खुलासा कहा पाकिस्तान से आतंकी रिंदा भेचता था विस्पोटक और ड्रक्स दो फर्जी गारियों के आर्सी भी बरावरा गुज्रात के राज़कोट में अर्विंद केश्रिवाल ने बीजेपी पर बोला हमला कहा 27 सालों से गुज्रात को लूट रही बीजेपी गुज्रात अब बदलाफ चाहता है नमस्कार रिपब्लिक भारत में आपका स्वागत है मैं हूँ आपके साथ निदी वासंदाने आज एक बड़ा खुलासा हुआ राची की पूजा सिंगल जो कि एक सरकारी अधिकारी के पत पर तैनात थी खनन सचिफ के पत पर उन्हें गिरफतार कर लिया गया अब पूजा सिंगल का क्या रोले दो दिन की पूचताच के बाद पूजा सिंगल की गिरफतारी हुई है और इनके पास से अकूच संपत्ती मिल गई एक सरकारी अफसर के पास से इतनी संपत्ती कहां से आई कैसे उनके पती के जरिये illegal business किया जा रहा था और कैसे उनका CA भी chartered accountant भी involved था देखिए इस report में ब्लाक मनी का सच क्या कहां से आया 19 करोड कैश तलाखो के पीछे IAS पूजा सिंगल जारकन सरकार में खानान सचेव, IAS अधिकारी पूजा सिंगल पांच दिन की ED की custody में भेज दी गई है ED ने पूजा सिंगल को मनरेगा में गवन और मनी लॉंडरिंग आरोप में गिर्फतार किया था जिसके बाद उनका medical test हुआ और फिर court में पेश किया गया जहां से उन्हें पांच दिन की ED की रिमान में भेज दिया गया इससे पहले ED ने लगा तार दो दिनों तक पूजा सिंगल से पूजताच की थी लेकिन सवालों के सही जवाब न मिले पर आखरकार वो सलाखों के पीचे पहुंच गई इससे पहले पूजा सिंगल के जिकारों पर चापेमारी की बड़ी कारवाई हुई थी जिसमें 19 करोड से ज्यादा का कैश बरा मत गया था और इसी काली कमाई के बारे में पूजा सिंगल से पूजताच की जा रही थी मंगलवार को ईडी ने करीब 9 गंटों तक पूजा सिंगल और उनके खारोबारी पती अभिशेक सिंगल से पूजताच की थी और इसके बाद आज उन्हें राजी में फिर E.D. के दब्तर में पूश्टाच के लिए तलब किया गया था जहां उन्हें गिरिफसार कर लिया गया E.D. ने ये कारवाई 2009 से 2010 के मन्रेगा गोटाले में की E.D. ने आई एस पूजा सिंगल उनके पती अभीशेग जा तीये सुमन कुमार से जुड़े ठिकानों पर छापे बारे थे रांची में सुमन कुमार के ठिकाने पर रेट के दोरा करोडों रुपे का काला कैश बरामद हुआ था नोटों की इतनी गड्या मिली कि धेर लगया नोट गिनने के लिए तीन मशीने मंगाए गए गिन्ती का सलसला शुरू हुआ तो ये 19 करोड 31 लाख रुपे पर जाका थमा दो दिन तक चली चाप इमारी में 300 करोड रुपे के दस्तावेज भी जब्ट किये गए थे इसके बाद जांच एजिंसी ने पूश्टाच का सलसला शुरू किया पहले सीए सुमन कुमार से पूश्टाच की गई और सही जवाब नहीं मिले पर उन्हें गिरिफतार कर लिया गया इसके बाद पूजा सिंगल के पती अभिशेग जा से पूश्टाच हुई और फिर पूजा सिंगल और उनके पती अभिशेग जा दोनों को आमने सामने बेठा कर भी सवाल जवाब किये गए तरसल ये मामला साल 2007 से 2010 के बीच का है जिसको लेकर E.D.D. एक साथ पांच राज्यों छारकंड, बिहार, हर्याना, राजिस्थान और पश्चिम बंगाल में छापिमारी की 2007 से 2010 के दौरान तीन सालों में पूजा सिंगल छारकंड के तीन जिलों में कलेक्टर रही बताया जाता है कि इसी दौरान मन्रेगा में करीब 18 करोड रुपे की बित्तिय गड़बडी हुई ततकाली इंसी है, आजुन मुंडा ने जानकारी मिलते ही जांच के आदेश दिये विजिलेंस को इसकी जिम्मेदारी स्वफी गई, जिसमें 16 FIR दर्च की गई और गिरफतारियां भी हुई पूजा सिंगल 2000 बैच की I.A.S. अधिकारी है, वो काफी तेज तरार अधिकारी मानी जाती रही है इस समय वो जारकन सरकार में खनन सचिव के पर पर तेना थी बताया जा रहा है कि पूजा सिंगल पर पहले भी ब्रशचार की आरोप लगे लेगने इस बार करोणों की काली कमाई का हिसाब E.D. ले रही है जिसकी पाई-पाई का जवाब पूजा सिंगल को बताना होगा क्या आपको विश्वास होता है कि एक सरकारी अधिकारी के पास इतनी संपत्ते मिली हो हाला कि पूजा सिंगल पर हेमन सोरेन जो है मुख्यमंत्री जारकन के वो आरोप लगा रहे है बीजेपी परके बदले की कारवाई हो रही है लेकिन इतनी पावरफुल कैसे हो गई पूजा सिंगल सरकारी पत पर बैठे-बैठे कैसे कैश जमा करती रही और ये कैश अकूद कैस कैसे जमा किया गया विवादों से क्यों नाता रहा 2000 बैच की आईयस अफसर है पूजा सिंगल ये देखे कि कैसे पावरफुल होती चली गई पूजा सरकारी पत पर बैठे-बैठे जारकन सरकार में खनन सचिफ के पत पर तैनात साल 2000 बैच की तेज तर्रार आईयस अधिकारी पूजा सिंगल गिरफतार कर ली गई 19 करोड से ज्यादा का कैश मिलने के बाद वो ना तो उसका हिसाब दे पाई और ना ही करोडों की काली कमाई से जुड़े सवालों की जवाब ED को दे पाई नतीजा ये कि दो दिनों की पूशताज के बाद पूजा सिंगल सलाकों के पीछे पहुँच गई आईयस पूजा सिंगल का विवादों से हमेशा सनाता रहा चाहे उनका पारिवारिक जीवन रहा हो या फिर नौकरी का सफर पूजा सिंगल जब आईयस बने तो उनकी उम्र महज 21 साल और साथ दिन की थी आईयस कैडर में आने वाली सबसे कम उम्र की अधिकारी होने के कारण उनका नाम लिमका बोक ओफ रिकॉर्स में दर्ज है लेकिन इस काम्याबी के बाद भी पूजा का घर परिवार से लेकर नौकरी में अब तक का सफर विवादों में ही घिरा रहा नौकरी में रहने के दोरान जहां जहां उनकी पोस्टिंग रही उन पर ब्रश्चाचार के आरोप लगते रहे बता जाता है कि पूजा का शुरुवाती दोर में पारिवारिक जीवन अच्छा नहीं रहा उनकी पहली शादी आये सदिकारी राहूल पुरवार से हुई लेकिन शादी के कुछी सालों में कुछ नीजी वज़ों को लेकर दोरों की बीच विवाद शुरू हो गया नतीजा ये कि पूजा का तलाक हो गया तलाक होने के बाद पूजा सिंगल ने अभीशेक जा से शादी की इस शादी के बाद पूजा के परिवारिक जीवन में थोड़ी स्थिरता रही लेकिन अपने परिवार को व्यवसाइक लाफ दिलाने और दूसरे फाइदे पहुँचाने की कारण उन पर कई आरोप लगते रहे ये भी बता जाता है कि पूजा सिंगल जब चत्रा में उपायुक्त थी तब एक दिन अचाना खबर मिली कि नकसली उन्हें जहरीली सुई से उन पर हमला कर दिया जिसमें किसी तरह उनकी जान बज गए लेकिन चर्चा इस बात की रही कि उन्होंने खुच जहर खाकर जान देने की कोशिश की थी पूजा सिंगल पर प्रशासने कदीकारी के तौर पर काम करने के दौरान भ्रस्चाचार के कई आरोप लगे आरोपे की चत्रा में उपायुक्त रहते हुए पूजा ने मनरेगा योजना से दो एंजियो से रुपे लिए हाला कि मामले में उन्हें क्लीन चिट मिल गए पलामू में उपायुक्त रहने के दौरान पूजा पर कोल ब्लॉक आवंटन में नियमों की अंदेखी कारोप लगा इतना ही नहीं कूटी जिले में उपायुक्त रहने के दौरान मनरेगा में 16 करोर रुपे के घोटाले में भी नाम आया जिसकी जाँच चल रही है पूजा सिंगल के पास कितनी संपत्ती है अभी इसका ठीक ठाख खुलासा नहीं हुआ है लेकिन अपने कारोबारी पती के पास करोणों की दौलत की जो जानकारी मिली है उसका ब्योरा भी वो नहीं दे पाएं प्रवतर निदेशाले ने पूजा के पती अभी शेख के पल्स होस्पिटल पर भी रेट की थी अभीशेक जा के असपटाल में जो investment हुआ वो कहां से आया अस्पिटल को खड़ा करने में उनकी पत्मी पूजा सिंगल का क्या रोल था अभीशेक जा के असपटाल में 123 करोड से ज्यादा का investment हुआ तो फिर लोन के वल 23 करोड का ही कैसे दिखाया गया बाकी रकम कहां से आई इन तमाम सवालों के जवाब अब तक E.D. को नहीं मिल पाए है सबसे खास बात यही कि जारकंड में सरकार बदली लेकिन पूजा का रूतबा नहीं हेमन सरकार से पहले जारकंड में बीजेपी के सरकार थी तब रगुवर्दास मुख्यमंत्री थे उस समय पूजा क्रिशी सचिफ के पत पर तैनात थी और समय भी उन पर भश्चाचार के आरोप लगे लेकिन मामला शांत हो गया कुछ दिनों के बाद भी प्रदेश में सरकार बदल गई प्रदेश की मुख्यमंत्री हेमन सोरेन बन गए सीएम से लेकर मीडिया मैनेज करने वाली पूजा सिंगल इस सरकार में पहले से और ज्यादा ताकत वर हो गई यही वज़ा है कि पूजा के ठेकानों पर जब एडी की रेड हुई तो हेमन सोरे ने बीजेपी पर सरकारी मशीनरी के दुरूपयोग कारोप लगा दिया पूजा की गिरफतारी पर सियासत भले ही हावी हो लेकिन अब उन्हें इडी के सवालों के जवाब देने होंगे अब उन्हें इस काली कमाई का ब्योरा दे रहा होगा अब उन्हें बताना होगा कि करोडों की रकम जो उनके ठेकानों से मिली है वो कहां से आई जाहिर है आने वाले दिन अब पूजा के लिए आसान नहीं होंगे चले खबरों में आगे बढ़ते हैं और अब बात कर लेते हैं ओपरेशन बुल्डोजर की जो की देश की राजधानी दिल्ली में लगाता जारी है आज लोधी रोड आया नगर और द्वारका में बुल्डोजर चला है जाहिर तोर पर जैसे शाहीन बाग में विरोध हुआ यहाँ पर भी लोगों का विरोध देखने को मिला अती कमड पर बुल्डोजर का प्रहार दिल्ली में अवैत निर्माण पर आक्शन MCD का बुल्डोजर चल रहा है अती करमण हट रहा है MCD के बुल्डोजर अभियान का आज तीसरा दिन था द्वारका लोधी रोड आया नगर में अती करमण पर MCD का बुल्डोजर चला और अवेद निर्माण को ध्वस्त कर दिया गया ये तस्वीरे द्वारका की है बुल्डोजर चला और सडक पर मौझूद अवेद निर्माण गिरता गया शॉप का जो पूरा एरिया था उसको पूरा यहां से हटाया जा रहा है साथी साथ ट्रक के उपर भी पूरा समान जो है वो लगाएगा यह देखें यहां पर यह जो इंक्रोश्मेंट की जो ड्राइव है वो चल रही है क्या आम क्या खास सब के लिए एक बराबर चीज़े चल रही है तो समझें यहां पर कोई अगर यह आरोप लगाए कि कुछ खास लोगों को कुछे ही यह ड्राइव चलाई जा रही है तो वो गलत होगा हर किसी के ओपर जिसने इंक्रोश्मेंट किया है गलत निर्मान किया है अवेद निर्मान किया है उन सब के उपर ये ड्राइव चलाया जा रहा है MCD का तो देख सकते हैं द्वारका सेक्टर तीन की है और सामने वो ट्रक में अपने कैमरा परसन संदीब से कहूंगी एक बार वो ट्रक दिखाए ट्रक के उपर भी आप देख सकते हैं समान द्वारका में बुल्डोजर की चपेट में कुछ दुकानों के आगे फुटपाथ भी आए जो समान सड़क पर पड़े थे वो भी इसका निशाना बने एक से बढ़कर एक बड़ी कंपनियों के शोरूम है जिसके बाहर ये ड्राइव हुआ है क्योंकि बैक्सिमम लोगों ने आपको में बताना चाहूंगी इंक्रोच्मेंट किया हुआ है सड़क के आगे तक कंस्ट्रक्शन की हुई है जो की अलाओ नहीं है जो की सरकारी जमीन है जहां जहां अतिक्रमन किया गया है उन तमाम इलाकों को यहां पर MCD आइडेंटिफाई कर रही है और उसके बाद जहां जहां अतिक्रमन हुआ है वहाँ वहाँ ये बुल्डोजर MCD का चल रहा है आपको बताना चाहेंगे कि बड़ी बड़ी दुकाने बड़े बड़े जो ग्रुप्स हैं उनकी दुकानों में भी ये बुल्डोजर चला है क्या आम क्या खास हर किसी के लिए बराबर MCD की कारवाई हुई ये तस्वीरे आया नगर इलाके की हैं लोग विरोध करते रहें लेकिन अतिक्रमन पर बुल्डोजर चलता रहा अवेद निर्मार को गिराया गया हालाकि ये भी देखा जा रहा है कि कुछ लोग पहले ही अतिक्रमन खुद ही हटा चुके थे आया नगर में मौझूद हैं जहां पर MCD का जो बुल्डोजर है वो लगातार चल रहा है मैं अपने वीजे से वो लोगा कि वो दिखाएं वो वो तस्वीर दिखाएं हमारे तरशोकों को जहां पर ये बुल्डोजर चला है देखिए सामने की तरफ यहां पर भी एक सीवर बनाया गया था अवेद रूप से ये सीवर बनाय गया था यहाँ पर ये बुल्डोजर चला है बीछे की तरफ जो एक रास्ता बना हुआ था कच्चा रास्ता उस रास्ते में यहाँ पर इंटें लगा कर एक पूरी की पूरी दिवाल खाड़ी कर दी गई थी पूरी दिल्ली भर में इस तरीके से जो भी अवेद कबजे किये जा रहे हैं वो एंसीडी की तरफ से तोड़े जा रहे हैं और आया नगर में लगबग असीफीजदी लोगों ने खुझ से अपने अवेद कबजे हटा लिये हैं एंसीडी की ये पूरी दिल्ली में लगातार चल रही है आप देखना होगा कि आने वाले दिनों में और ये कारवाई कहां तक जाती है। लोगों ने इस पर आ के सियासी रंग देना इसको अभी से शुरू कर दिया। आप कोई आदमी को कुछ नहीं कर रहे हो केवल बुल्डोजर का डर दिखा के पैसे एंटना चाहते हो डराना चाहते हो। चलेगी नहीं लोग डरेंगे नहीं। बीजेपी को आने वाले चुनाव में लोग बुरी तरह शिकस्त देंगे और कानून का राज स्थापित होगा। बुल्डोजर से जितने भी इलीगल अतिक्रमन हैं उसको MCD जो है वो धाह गिराएगी उस दो दिन का समय और बाकी है 12 और 13 माई को खड़ा कॉलनी और और भी दिनसिन मार्ग की बात करें तो इन जगहों पर जो है वो MCD की कारवाई अभी होने वाली है। MCD और BJP पर लोगों को परिशान करने के आरोप लग रहे हैं अलाकि MCD का कहना है कि कारवाई उनी पर हो रही है जो कानून का पाला नहीं कर रहे हैं। नहीं किया उसे परिशान होने के ज़रूरत नहीं हालाकि लोगों का ये आरोप है कि कुछ खास जगहों पर ही ये बुल्डोजर चल रहा है। परिश में खाने पीने से लेकर पेट्रोल डीजल और बिजली तक की किलत से लोग जूज रहे हैं। प्रधार मंत्री महिंदा राजबक्षे पहले ही अपने पत से स्तीफा दे चुके हैं। श्रिलंका के बिगडे हलाद देखते ही गोली मारने का आदेश। लंका में बवाल, चीन पर उठा सवाल। श्रिलंका अपने इतिहस के सबसे बुरे दोर से गुजर रहा है। देश में आपात का लागू है। श्रिलंका के प्रधान मंत्री महिंदा राजबक्षे ने स्तीफा देखकर खुद ही परिवार के साथ शेहर छोड़ दिया। और खुफिया ठिकाने में चले गए। राजबक्षे के स्तीफे के बाद भी लोगों का घुस्सक कम होने का नाम नहीं ले रहा है। शेहर शेहर आगज़नी की तस्वीरे सामने आ रही हैं। सडकों पर लोग हिंसक हो रहे हैं। कहीं खाने पर लड़ाई तो कहीं पिट्रोल डीजल पर बवाल हो रहा है। शेहर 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 रहे हैं। इतिहास के सबसे बुरे दोर में पहुचा। अच्वाना कैसे श्रीलंका को आर्थिक संकत का सामना करना पड़ा। क्या इसके पीछे चीन का भी बड़ा हाथ है। यह सवाल लगातार उठ रहे हैं। सबसे पहले आपको बताते हैं कि कैसे श्रीलंका कर्ज में डूप चुका है। श्रीलंका पर करीब 51 अरब डॉलर यानि 3.88 लाख करोड रुपे का विदेशी कर्ज है। इस पूरे विदेशी कर्ज में चीन का करीब 10 फीजदी हिस्सा है। चीन ने सल 2010 में 1.26 डॉलर का कर्ज दिया था। ज्यान बापी मस्जिद की दिवाद पर क्या दिखा। मोहाली धमाके का रूस करेक्शन। अब श्रीलंका क्या करेगा। देखे जाते रहो मेरे साथ राद 10 बच कर 57 मिनट पर। मैं किसी सप्ता या सरकार या किसी सिस्टेम के खिलाफ नहीं हूँ, मैं उन लोगों के खिलाफ हूँ, जो इंसाफ की आवाज दबाना चाहते हैं, मैं उन लोगों के खिलाफ फार हूँ और रहूंगा। देश में एक बहस चड़ गए, कि आपको एक पक्षे वो कहता है, कि भाई आपको जूट परोसा जा रहा है, कोई आज या कल से नहीं, सदियों से, सदियों से भी पहले से, सिकंदर और पोरस की रडाई याद है आपको दर्शु, मैं आपसे पूछता हूँ आज, सिकंदर और पोरस की रडाई याद है कि नहीं पूछता है भाई, हम सब को पढ़ाया गया, कि सिकंदर जीता और पोरस हारा, क्या पढ़ाया गया अगर गलत बोल रहा हूं तो बताई, क्या ये नहीं पढ़ाया गया हमें सिकंदर और पोरस की रड़ाई में लेदे ग्रेट सिकंदर वन और भारती एसमराठ पोरस हार गए थे लेकिन फैक्स जब निकाले जाते हैं तो उनको काउंटर किया जाता है भाईया पोरस जीता था सिकंदर नहीं अलग अलग हिस्टोरियन अलग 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 फैक्स लेके आते तो आज ये डिबेट है मैं चाता हूँ मेरे एक गैस आ जाया है बिल्कुल बैट जाया है मैं अगले दो मिनट में चुलू कर रहा हूँ ये एक असलियत है तो एक पक्ष वो जो ये कहता है जूट परोसा जा रहा है एक के बाद एक और दूसरा ये कि आज दूसरा पक्ष ये कहता है कि आज ताज महल का नाम आप कुछ और रखना चाहते है कुत्व मिनार का नाम आप मतलब ताज महल को कुछ और रखना चाहते है कुत्व मिनार का नाम कुछ और रखना चाहते है ग्यान वापी मौश का चल रहा है महां मंदिर था तो ये सब जान बूच के हो रहा है और उनका ये कहना है कि बेसिक मुद्दे से ध्यान हटाने के लिए हो रहा है लेकि जो दूसरा पक्ष है दोनों पक्ष होंगे आज डिबेट होनी चाहिए फैक्स पे वो ये कहता है कि भाई सिकंदर और पोरस की लड़ाई से लेके ताज महल तक कुत्व मिनार तक फैक्स को और्ट रखिया रहा है ग्यान वापी मौश को क्या हो वो कहते हैं जब वहां से अगर स्वास्तिक आया वहां पे स्वास्तिक बना हुआ है वो कितना पुराना है वो कहते हमसे मत पूछो आप अपना फाइंडिंग करा लो कुत्व मिनार के वहां से वो कहते हैं भाई ब्रह्मा विश्णू महेश की मूर्तिया निकल रही है अपने आप चेक करा लिजे कितने साल कितने दशक नहीं कितनी सदियों पुरानी है तो दूसरा पक्ष कहता है देखो तुम यह सब कर रहे हो भड़का निकल का तुम यह सब जानबूच के कर रहे हो इसलिए कर रहे हो क्योंकि तुम्हारे पास कोई और में दूर ने लेकिन फिर काउंटर आता है वो कहता है अगर मैं गलत हूँ तो तुम भागते क्यों अगर मैं गलत हूँ तो तुम जाच से क्यों भागते हो जो जूट वो कहते है एक पक्ष कि भई जो जूट परत दर परत लगाते रहे ये क्या है अगर नीचे बहुत मतलब मैं कहना चाहता हूं कि अगर आपके पास एक कोई चीज खराब हो गई हो कोई सब्सक्राइब उसके उपर आप कुछ लगाते रहे लगाते रहे लगाते रहे वो ये कहता है कि जूट इदर की हो ना उदर की, एक से ना करानी हो, दो से करानी हो, दो से करानी हो, तीन से करानी हो, तीन से करानी हो, तीन से करानी हो, लेकिन जाच से परहेश की, चाहें वो ग्यानदापी की बात हो, चाहें वो कुत्ब मिनार की बात हो, ताज महल की बात हो. मुझे पूछिए अर्नप तुम्हारे निये पहले क्या आता है तुम्हारा धर्म या राश्ट धर्म और मैं कहूंगा और मैं कहूंगा मेरे निये भारत पहले आता है राश्ट धर्म पहले आता है कि या इस देश से एक बार फिर वादा करता हूं कि सच के लिए रिपब्लिक की लडाई कभी कभी जोर महीं है क्योंकि हमारे लिए राष्ट सब्वपरी है रिपब्लिक के खिलाफ साजी श्रस्वेवाले हमेशा हर्द रहेंगे मैं एक बर जड़ा तस्वीरे दिखाना चाहती हूं क्योंकि यह तस्वीरे हमारे पास आई है और हमारी सयोगी अनुपमा ने वहां ग्यान वापी से भेजी हैं यह तस्वीरे और मैं उनको देखायूंगी क्योंकि अब श्रिंगार गौरी की मांग की जा रहे अब मैं ये बताई किस तरह से ये जो तस्वीर है ये तहखाने के अंदर की तस्वीर है जो इतिहासकार ने हमें दिखाई अनुपमा को दिखाई और वो तस्वीर देखिए वहाँ पर हिंदू देवी देवताओं की मूर्तियां के रिए तहखाना है जिसको खोलने की मांगो तोड़ा गया उसके बाद उसके अफशेश तहकाने में भर दिये गए और तहकाने में मंदिर वाली ही कलाकृती है मंदिर वाली ही कलाकृती हैं। तो आप इधर खड़े हो जाई अब मुझे बताईए सरवर साब ये भगवान की मूर्तियां हैं अंदर तो इस नहीं कहा जा रहा कि तैखाना हमें दे दो ये भी नहीं बोल रहे हैं कि मुझे धटा दो वो कह रहे हैं बस शिंगार गौरी की पूजा का दिकार दे दो ये तस् सब्सक्राइब खड़ता है अब मैं सिर्व ये रही हूँ जहां फूजा होती रही नियामे तरूप से होती रही अब दूससरी पे तस्वीर दिखा दीजे जड़ा महिश क्योंकि ये तस्वीर हमारे पास है और ये है शिंगार गौरी देवी की पूजा का दिकार मागा जा यदि गवरी शिंगार के पूजा को किसी ने रोका और आप करें 1991 तक चल रहा था तो निर्बाद चल रहा था कोई बाधा नहीं तो ये बंद किसे ने कराया ये तो अजीज खान साब बताएंगे वराइं सक्कार की दौरान बंद हुआ क्यों बंद हुआ जो चीज है जो अगर कहीं भी पूजा हो रहा था तो उसे रोकने वारा